Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार आज आपके सामने लेकर आया हूं एक बहुत ही सिंपल चैप्टर, बहुत ही सिंपल, नाम भी ऐसे ही है। देखो simple equations chapter का नाम भी वही है और चैप्टर भी बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। चैप्टर है एनसीईआरटी बुक का चैप्टर नंबर फोर। इतना इजी, इतना आसान, लगे रहिएगा शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को वॉच करो। इतना सिंपल चैप्टर है कि फटाक से क्लिक होगा और इससे आगे आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो ये चैप्टर बेस है। चलिए, तो क्या करना है इस चैप्टर में, इसको मैं बार बार सिंपल क्यों बोल रहा हूं, मैं स्टार्ट करता हूं एक वर्ड से और वो वर्ड है वेरिएबल। बात को समझिएगा, वर्ड वेरिएबल यहां पे दिख रहा है, थोड़ा सा मैंने हाईलाइटेड किया हुआ है वर्ड को, वर्ड वेरिएबल। देखो जब मैं बार बार वर्ड बोलता हूं वेरिएबल, वेरिएबल का मतलब होता है वेरी करना, जो चीज वेरी करती है। क्या वेरी करती है कि जो मुझे नहीं पता, मैथमेटिक्स के अंदर वेरिएबल का मतलब क्या, इस वर्ड का, जो वैल्यू मुझे नहीं पता उसको जब मैं एज्यूम करता हूं in the form of A to Z alphabets, मतलब किसी एक भी अल्फाबेट अगर मैं लेटर से उठा लूं, देखिए लेटर्स हैं, अल्फाबेट्स हैं ए से लेके जेड तक, ठीक है, तो इन लेटर्स में से, इन अल्फाबेट्स में से स्मॉल अल्फाबेट कोई भी मैं पिक कर लूं और मैं बोलूं एज्यूम करिए कि ये कोई नंबर है, ठीक है, तो हम मैथ्स में उसको कहेंगे वेरिएबल। और वेरिएबल का एक्चुअल इंग्लिश मीनिंग है जो चीज वेरी करे, ठीक है, वो वन हो सकती है, वो टू हो सकता है, वो फाइव हो सकता है, वो हंड्रेड हो सकता है, वो थाउजेंड हो सकता है। एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा कि मेरे पास पांच टॉफी हैं, आपके पास कुछ टॉफी हैं, ठीक है, अब वो कुछ टॉफी मुझे नहीं पता, लेकिन अगर मुझे मैथ्स के टर्म में बताना है कि आपके पास कितनी टॉफी है, तो मैं कहूंगा let it be X, X number of toffees. हम लोग बार बार एज्यूम करते हैं ना, लेट समथिंग, हर चीज को हम सपोजिशन या कोई नंबर मुझे नहीं पता, हम सपोज करते हैं, हम लेट कर लेते हैं। तो यहीं से मैं अपने चैप्टर को चालू कर रहा हूं। देखना, the word variable means something that can vary, जो चीज वेरी करती हो, ठीक है, जो चीज फिक्स ना हो, उस वर्ड को हम कहते हैं वेरिएबल। इसको हम कह सकते हैं जो चेंज हो जाए, ठीक है। अब variable takes on different numerical values, बात को समझना, कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू, ठीक है, हम उसको वेरिएबल बोलते हैं जब वो हमें नोन नहीं है। और हमें मैथ्स में जब उस चीज को बताना होता है तो हम कहते हैं जो नंबर मुझे नोन नहीं है, जो नंबर मुझे नहीं पता और मैथ्स के टर्म्स में बताना है, तो मैं कहूंगा एक वेरिएबल ले लो।
तो वर्ड को अच्छे से समझना, क्योंकि पूरे चैप्टर के अंदर मैं ये वर्ड को बार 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 यूज करने वाला हूं। क्लियर है? आगे, its value is not fixed, इसकी कोई वैल्यू फिक्स नहीं होती, किसी भी वेरिएबल की कोई वैल्यू फिक्स नहीं होती, ये स्टेटमेंट याद रखना। Variables are denoted usually by letters. अब वेरिएबल्स को आप मैथमेटिक्स के अंदर कैसे डिनोट करते हो, मैंने अभी बताया, ए से लेके जेड तक आप कोई भी लेटर को एज अ वेरिएबल मान के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ए से लेके जेड तक। बस याद ये रखना कि वो हमेशा स्मॉल लेटर्स होने चाहिए। देखो वो एक्स भी हो सकता है, वाई भी हो सकता है, एल भी हो सकता है, एन भी हो सकता है, पी भी हो सकता है, एक्सेट्रा कुछ भी हो सकता है, ए भी हो सकता है। तो ए से लेके जेड तक जो लेटर्स होते हैं, A B C D E F G H I J, इनमें से आप कोई भी एक लेटर को पिक कर सकते हो और सपोज कर सकते हो, वेरी करवा सकते हो, वेरिएबल एज्यूम कर सकते हो। क्लियर है? तो जब भी अब मैं इस चैप्टर के अंदर वर्ड वेरिएबल बोलूंगा तो आपको कोई एक वेरिएबल पिक करना है, आप कुछ भी ले लेना, एक्स ले लेना, पी ले लेना, क्यू ले लेना, ए ले लेना, एम ले लेना, एल ले लेना, जो आपका मन आए। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट देखना, from variables we form expressions. यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड पे मैं आया हूं। ये वर्ड एक्सप्रेशन क्या है? एक्सप्रेशन का मतलब इंग्लिश में, इंग्लिश की डायरेक्शन डिक्शनरी में जब आप एक्सप्रेशन को देखेंगे तो एक्सप्रेशन का मतलब होता है something is to be expressed. मतलब हमारे फेस, फेस के थ्रू जब मैं किसी चीज को एक्सप्रेस करता हूं उसको कहते हैं फेशियल एक्सप्रेशन। Maths के अंदर जब मुझे किसी चीज को एक्सप्रेस करना है in the terms of number, variables या कोई ना कोई मैथमेटिकल सिंबल, तो मैं कहता हूं वो एक एक्सप्रेशन है। एक्सप्रेस करने के तरीके को, वर्ड एक्सप्रेशन को अच्छे से पकड़ना, ठीक है। एक्सप्रेशन Maths के अंदर एक्सप्रेशन का मतलब कि मुझे किसी चीज को, किसी भावना को व्यक्त करना है, किसी चीज को व्यक्त करना है in the terms of mathematics, तो मैं कहूंगा कि ये एक एक्सप्रेशन लेके सॉल्व होगा। तो वेरिएबल्स का जो खास यूज है वो है एक्सप्रेशंस के अंदर। क्लियर है? आगे देखना, the expressions are formed by performing operations. अब किसी भी एक्सप्रेशन को आप कैसे फॉर्म करते हो, उसको फॉर्म करने के लिए आपको मैथमेटिकल ऑपरेशंस की जरूरत होती है, like addition, subtraction, multiplication and division on variables. That means ये लास्ट स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है जब भी आप कोई वेरिएबल लोगे, मैं कहता हूं एक्स, ठीक है, आपने लिया एक्स, ठीक है, क्लियर है। अब इस x के साथ मैंने बोला कि ये कुछ टॉफीज हैं जो आपके पास हैं, मुझे नहीं पता आपके पास कितनी टॉफीज हैं, तो मैं कह रहा हूं आपके पास x number of toffees हैं, ठीक है, और मेरे पास दो टॉफीज हैं, इन दोनों को ऐड कर दो तो देखना एक वेरिएबल है, एक एडिशन का साइन है, कोई सिंबल है, एडिशन का साइन ले लिया मैंने, और एक नंबर है। तो जब नंबर, सिंबल और कोई एक वेरिएबल का मैं यूज करता हूं किसी चीज को एक्सप्रेस करने के लिए, तो हम कहते हैं वो एक एक्सप्रेशन है। क्लियर है? यही चीज लास्ट स्टेटमेंट में बोली है। तो यहां तक मुझे लगता है आपको मेरी ये पहली चीज जो जहां से मैंने इंट्रोडक्शन चालू किया इस चैप्टर का, ये चीज समझ आ गई होगी। हम लोग नेक्स्ट चीज देखते हैं। नेक्स्ट में in an equation there is always an equality sign. अब यहां पे आपको दो चीजें समझनी है, एक है वर्ड एक्सप्रेशन, एक है वर्ड इक्वेशन। एक्सप्रेशन क्या होता है, इक्वेशन क्या होता है, समझना इस चीज को। जब मैं बोलता हूं एक्सप्रेशन, तो एक्सप्रेशन का मतलब होता है कि आप यूज कर रहे हो नंबर्स को, ठीक है, आप यूज कर रहे हो वेरिएबल्स को, आप यूज कर रहे हो मैथमेटिकल रिलेशंस को। अब मैथमेटिकल रिलेशंस जब मैं वर्ड बोलता हूं तो मैथमेटिकल रिलेशंस बोलने का मतलब है प्लस माइनस इनटू डिवाइड, ठीक है। इन जब सिंबल्स का आप यूज करते हो, इसका कॉम्बिनेशन करते हो कि नंबर भी हो, वेरिएबल भी हो या मैथमेटिकल रिलेशन भी हो, या सिर्फ वेरिएबल वेरिएबल हो और उनके बीच में मैथमेटिकल रिलेशन हो, या कोई नंबर और नंबर हो उनके बीच में मैथमेटिकल रिलेशन हो, तो हम कहते हैं वो एक एक्सप्रेशन है। क्लियर है? जब हमें वर्ड इक्वेशन बोलता हूं तो इक्वेशन का मतलब होता है कि दो एक्सप्रेशंस के बीच में, दो एक्सप्रेशंस के बीच में इक्वालिटी का साइन, मतलब इक्वल टू का साइन, ये चीज एक एक्सप्रेशन को जब मैं इक्वलाइज करता हूं दूसरी एक्सप्रेशन के बराबर, ठीक है, तो मैं कहता हूं ये एक इक्वेशन है। तो कब कोई चीज एक्सप्रेशन है और कब कोई चीज इक्वेशन है, ये आपको समझना पड़ेगा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगर ये बेसिक चीज समझ आ गई कि भाई वेरिएबल क्या होता है, भाई एक्सप्रेशन क्या होता है, भाई इक्वेशन क्या होता है, अगर ये तीन चीजें समझ आ गई तो आपको यहाँ पे बहुत मैक्सिमम चैप्टर्स इजी लगने लग जाएंगे। क्लियर है? इसके नेक्स्ट पॉइंट को देखिएगा, the equality sign shows that the value of the expression to the left of the sign, मतलब एलएचएस की बात कर रहा हूं, is equal to the value of the expression on the right, मतलब मैं यहां पे आरएचएस की बात कर रहा हूं। जो मैंने इक्वलिटी का साइन लगाया है, इक्वल टू का साइन लगाया है, ये क्या समझा रहा है? ये ये समझा रहा है कि जो एलएचएस साइड है, ठीक है, जो लेफ्ट हैंड साइड है वो इक्वल है राइट हैंड साइड के, यही बता रहा है। इक्वल टू साइन का मतलब यही होता है, जब एलएचएस इक्वल होता है आरएचएस के, जब इक्वलिटी साइन का यूज होता है तो हम कहते हैं ये एक इक्वेशन है, और इक्वेशन के अंदर इक्वालिटी साइन का मतलब ये सेकंड स्टेटमेंट आपको समझा रहा है कि LHS is equals to RHS.
ये स्टेटमेंट इतने दो छोटे वर्ड्स में पूरा मैंने बड़ा एक्सप्लोर करके आपके सामने दिया है, एक्सपेंड करके दिया है, ठीक है। L H S is equals to R H S. आगे समझना, note that all, note that at least one of the two expressions, इन दोनों में से कोई एक एक्सप्रेशन में वेरिएबल होना चाहिए। आपको ये ध्यान रखना है, ये नोट है, इस नोट को नोट कर लो अपनी कॉपी में, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एस्ट्रिक साइन मार्क कर लो। क्या कि जब आप कोई इक्वेशन लिखेंगे उस इक्वेशन में किसी भी एक साइड पे, या तो एल एच एस साइड पे या आर एच एस साइड पे, दोनों साइड पे हो अच्छी बात है, किसी भी एक साइड पे एक वेरिएबल होना चाहिए, एक वेरिएबल होना चाहिए तो ही वो इक्वेशन होगी। क्लियर है, ये चीज समझ आ रही है? ये बोला है आपको इस थर्ड पॉइंट के अंदर। हम नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या, अब यहां पे एक वर्ड से मैं आपको इंट्रोड्यूस करा रहा हूं, ये वर्ड भी आपको बहुत सुनने को मिलेगा। मैंने अभी आपको समझाया वेरिएबल क्या होता है, एक्सप्रेशन क्या होता है, इक्वेशन क्या होता है। अब मैं आपको वर्ड समझा रहा हूं ट्रांसपोजिंग। ट्रांसपोजिंग का मतलब, ट्रांसपोजिंग का मतलब किसी चीज को ट्रांसफर करना, किसी चीज को ट्रांसपोर्ट करना, ट्रांसपोर्ट करना, ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स, ट्रांसपोर्ट जब मैं वर्ड बोलता हूं, इंग्लिश का वर्ड है ट्रांसपोर्ट, तो आपके दिमाग में वो ट्रक, गाड़ियां, ऑटो, ये सब कुछ आने लगता है, ट्रांसपोर्ट के साधन दिखने लगते हैं। बस ट्रांसपोर्ट वर्ड से ही ट्रांसपोजिंग आया, ऐसे समझ लो। Maths के अंदर ट्रांसपोजिंग का मतलब क्या, कोई चीज कहीं पे रखी है उसको मैं दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट कर रहा हूं, यह है ट्रांसपोजिंग। समझना, transposing means moving to the other side, moving to the other side. यहां पे दो ही साइड है। जब मैं एक इक्वेशन की बात करता हूं, पीछे हमने क्या समझा था कि भाई इक्वेशन क्या होती है, तो इक्वेशन वो होती है जिसमें दो साइड होती है, एक एलएचएस साइड होती है, एक आरएचएस साइड होती है। तो एलएचएस साइड और आरएचएस साइड जो दो साइड है, जब यहां से मैं किसी चीज को मूव करूं किसी भी दूसरी साइड पे, एलएचएस साइड से आरएचएस की तरफ जाऊं या आरएचएस से एलएचएस की तरफ जाऊं, इसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं ट्रांसपोजिंग। यहां पे क्लियर है ये चीज। Second point, transposition of a number has the same effect as adding same number to both sides of the equation. देखो यहाँ पे ये बोलना क्या चाह रहा है, देखो यहाँ पे ये बुकिश लैंग्वेज लिखी है, मैं अपनी लैंग्वेज में आपको बहुत इजी तरीके से समझाता हूँ। ट्रांसपोजिंग का मतलब क्या, सेकंड पॉइंट में वो क्या बोल रहा है, वो ये बोल रहा है कि ये ऐसा ही है कि मान लो यहाँ पे लिखा है मैंने two plus x is equals to three, ठीक है, अब समझना, टू को एक ये नंबर है टू, टू को जब मैं थ्री के पास ट्रांसपोज करूंगा, ये टू अपने लोगों के पास जाएगा, ये इसके लोग हैं भाई, ये वेरिएबल है, टू के साथ कोई वेरिएबल नहीं है, तो ये टू जब थ्री के पास जाएगा मतलब ट्रांसपोज हो रहा है, ठीक है। ट्रांसपोजिंग का मतलब सेकंड स्टेटमेंट में क्या बोला है कि ये ऐसे ही अगर मुझे यहां से टू हटाना है, मुझे किसी एक साइड से टू हटाना है, तो यहां से टू हटाने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं यहां पे टू को माइनस कर दूंगा। भाई अगर मैंने माइनस कर दिया, मान लो मुझे टू हटाना है, जो चीज हटानी है उसको आप वहां से हटाने के लिए उसके डिफरेंट साइन का यूज करते हैं। मतलब अगर यहाँ पे प्लस टू दिया है तो आप माइनस टू का यूज करेंगे। जब आप यहाँ पे किसी चीज को माइनस करोगे, यहां से आपने हटाया तो वो चीज यहाँ पे ऐड होगी। तो ये उन लोगों ने बोला है। मैं आप लोगों को एक सिंपल लैंग्वेज में ये समझा दूं कि यहाँ पे ट्रांसपोजिंग का मतलब ये है कि two plus x equals to three, अगर मान लो ये कोई एक इक्वेशन है, आपको कुछ नहीं करना, आपको इस टू को यहाँ पे मूव करना है, और जैसे ही ये टू यहाँ मूव होगा, क्योंकि ये टू पॉजिटिव साइन है, ठीक है, क्योंकि ये टू पॉजिटिव साइन में है, जब ये इधर मूव होगा तो ये हो जाएगा माइनस टू। जब भी कोई चीज ट्रांसपोज होगी वो अपना साइन चेंज करेगी। आपको ये देखना है कि जिस भी चीज को आप ट्रांसपोज कर रहे हो वो जहां पे थी उसका साथ वालों के साथ क्या रिलेशन था। यहां पे टू के साथ एक्स का जो रिलेशन है वो एडिशन है, एडिशन में है टू, ठीक है, और इस टू के आगे साइन है पॉजिटिव, तो ये टू जब इधर ट्रांसपोज होगा तो ये इस इसके साथ किस रिलेशन में आएगा, सब्ट्रैक्ट रिलेशन में आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एडिशन रिलेशन में था, ये इधर आ गया तो इसका साइन चेंज हो जाएगा। बस ये चीजें हैं जो मैंने सेकंड पॉइंट में बोली हैं। आगे क्या बोला है, when you transpose a number from one side to the equation of the equation to the other side you change its sign. वही तो अभी मैंने बताया। थर्ड पॉइंट आपके काम का है, इसको कॉपी में आप लिखिए। क्या, जब भी आप कोई चीज को ट्रांसपोज करते हो, प्लस की चीज उधर जाएगी माइनस हो जाएगी, माइनस की चीज उधर जाएगी प्लस हो जाएगी, इंटू की चीज उधर जाएगी डिवाइड हो जाएगी, डिवाइड की चीज दूसरे साइड पे जाएगी मल्टीप्लाई हो जाएगी। यहां पे मैं बना भी देता हूं कि अगर नेगेटिव उधर ले गए तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, पॉजिटिव अगर उधर ले गए तो ये हो जाएगा नेगेटिव, अगर आप मल्टीप्लिकेशन का साइन उधर ले गए तो ये हो जाएगा डिवीजन, और अगर आप डिवीजन के साइन को दूसरे साइड ले गए तो वो हो जाएगा मल्टीप्लाई, ठीक है। अच्छा, हमेशा याद रखना सिर्फ एलएचएस से आरएचएस मूवमेंट नहीं होता, आरएचएस से एलएचएस भी होता है। ट्रांसपोजिंग मतलब किसी भी एक साइड से आप ट्रांसपोज करोगे, माइनस उधर जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, पॉजिटिव इधर आएगा माइनस हो जाएगा, पॉजिटिव उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, माइनस इधर आएगा पॉजिटिव हो जाएगा, इनटू वहां जाएगा डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड की चीज यहां आएगी मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो ये वाइस वर्सा भी है, सिर्फ एलएचएस से आरएचएस का मूवमेंट नहीं है, आरएचएस से एलएचएस साइड का भी मूवमेंट होता है।
ये बता रहा है आपको third point. When you transpose a number from one side of the equation to the other side, you change its sign. आप उसके साइन को चेंज कर देते हो। For example, transposing plus three from the LHS to the RHS in the equation. अब आपको यहाँ पे एक इक्वेशन दी है, ध्यान देना क्या है वो इक्वेशन, वो दी है x plus three equals to eight, x plus three equals to eight. आपको क्या करना है, इस प्लस थ्री को एट के पास लाना है, क्योंकि नंबर नंबर एक ही फैमिली के है ना, नंबर नंबर एक साथ लिखें तो अच्छी बात है, सॉल्व जल्दी हो जाएगा। वेरिएबल के साथ नंबर का कोई रिलेशन नहीं है, मुझे वही वेरिएबल की तो वैल्यू फाइंड करनी है। तो जब भी कोई वेरिएबल दिया होता है, ये वेरिएबल है, x क्या है, एक वेरिएबल है, इसी की तो वैल्यू मुझे निकालनी है। ये x है क्या, थ्री में ऐसा क्या ऐड किया कि वो एट बन गया, यही तो क्वेश्चन है कि भाई x में आपने थ्री ऐड किया है तो वो x क्या है जो एट बन गया, तो वो x क्या है वो फाइंड करने के लिए मैं प्लस थ्री जब इस साइड लाऊँगा तो ये क्या होगा, x वही रहेगा और यहां पे क्योंकि ऑलरेडी एट था, ये प्लस थ्री इधर आया तो ये हो गया माइनस थ्री। तो एट माइनस थ्री का मतलब होता है फाइव। ये चीज समझ आ रही है। तो x की वैल्यू क्या, x की वैल्यू फाइव। आप कहोगे सर जब मैं फाइव में थ्री का एडिशन करूंगा तो वो एट बन जाएगा। क्लियर है बच्चों? आगे ध्यान दीजिएगा, लास्ट पॉइंट क्या है, we can carry out the transposition of an expression in the same way as the transposition of a number. क्या बोल रहा है भाई वो, लास्ट लाइन में वो बोल रहा है कि we can carry out the transposition of an expression to the same way as the transposition of a number. देखो इसमें ये, ये बोलना चाह रहा है कि एक एक्सप्रेशन के अंदर भी अगर देखो कोई भी एक एलएचएस साइड एक आरएचएस साइड होती है, तो पूरे एलएचएस साइड को मैं एक एक्सप्रेशन बोलूंगा, पूरे आरएचएस साइड को एक एक्सप्रेशन बोलूंगा, पूरी की पूरी एक एक्सप्रेशन भी अगर इधर आई तो सबके साइन चेंज हो जाएंगे, ट्रांसपोजिशन वहां पे भी लगेगा। तो आपको वर्ड ट्रांसपोजिंग पता होना चाहिए, ठीक है, वर्ड ट्रांसपोजिंग। तो अभी तक हमने क्या-क्या कवर कर लिया, एक बार रिवाइज करिए। हमने सबसे पहले देखा वर्ड वेरिएबल क्या होता है, हमने उसके बाद समझा वर्ड एक्सप्रेशन क्या होता है, फिर हमने समझा उसके बाद वर्ड एक्सप्रेशन क्या होता है, फिर हम अब आए हैं एक्सप्रेशन के बाद इक्वेशन क्या होता है। तो तीन चीजें, इक्वेशन के बाद हमने समझा ट्रांसपोजिंग क्या होती है, तो ट्रांसपोजिंग मैंने समझाया। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं, वहां पे हमें क्या बताया गया है। यहां पे वर्ड स्टेटमेंट से मैं आपको इंट्रोड्यूस करा रहा हूं। वर्ड स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है? स्टेटमेंट इंग्लिश में जब मैं कोई लाइन बोल देता हूं, मैं बोलता हूं मैं वहां जा रहा हूं, ये मैंने एक स्टेटमेंट बोला, मैं कहीं जा रहा हूं, I am visiting over there, ठीक है, my name is Abhishek, this is a statement. ये एक स्टेटमेंट है कि भाई मेरा नाम अभिषेक है, ये एक स्टेटमेंट है, ठीक है। तो वर्ड स्टेटमेंट Maths में समझना क्या है, मतलब स्टेटमेंट का मतलब, जैसे मैंने यहां पे भी एक एग्जांपल लिए हैं कुछ, द काउ इज व्हाइट एक स्टेटमेंट है, भाई गाय सफेद है, the cow is white, a statement, simple statement, ठीक है।
दूसरा स्टेटमेंट मैंने दिया है three plus five equals to five. ये भी एक स्टेटमेंट है कि भाई जब पांच में तीन का ऐड किया तो पांच आया। देखना अभी मैं आने वाला हूं, ये मैं क्या कर, क्या लिखा हुआ है, कहीं पे गलतियां गलतियां भी है, ध्यान देना। Doctor Rajendra Prasad was the first president of India. एक स्टेटमेंट इंग्लिश में मैंने एक स्टेटमेंट बोला, क्या है? Doctor Rajendra Prasad was the first president of India, ये एक स्टेटमेंट है, ठीक है। दूसरा, Lucknow is the capital of Uttar Pradesh, जो लखनऊ है वो उत्तर प्रदेश का कैपिटल है, ये एक स्टेटमेंट है जो मैंने बोला। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो मैंने यहाँ पे बताया है एक ऑर्डिनरी स्टेटमेंट। जब आप इंग्लिश में कोई स्टेटमेंट बोल देते हो, आप किसी चीज को एक्सप्लेन करते हो इंग्लिश के वर्ड्स में, तो वो कहलाता है एक ऑर्डिनरी वर्बल स्टेटमेंट, ठीक है। ऑर्डिनरी और वर्बल स्टेटमेंट, ये इंग्लिश का पार्ट आ गया, ठीक है। ये सारे के सारे एक वर्बल स्टेटमेंट है, एक सिंपल एक ऑर्डिनरी स्टेटमेंट है, मैंने कुछ भी बोल दिया, ठीक है। तो ये एक वर्बल स्टेटमेंट है इंग्लिश के अंदर, इसको हम कहेंगे कि फर्स्ट, थर्ड एंड सिक्स्थ। देखो first, third and sixth are the verbal statements. यहां पे मैंने इस चीज को बॉक्स में लिख के आपके सामने बताया है। और अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पे नंबर्स हैं, यहां पे नंबर्स हैं, ये भी नंबर्स हैं, ये भी नंबर्स हैं, तो इसको मैं कहूंगा ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स हैं। क्या? Second, fourth, fifth and seventh. तो second, fourth, fifth and seventh, they are the mathematical statement. अब इसी के अंदर अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं गलती भी है, ठीक है। आप बता सकते हो क्या क्या फॉल्स है, क्या ट्रू है, कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। यहां पे इंग्लिश में भी जो मैंने वर्बल स्टेटमेंट बोले, यहां पे भी आप इन स्टेटमेंट को सुनने के बाद बोल सकते हो कि सर ये फॉल्स स्टेटमेंट है, सर ये वाला जो है ये ट्रू स्टेटमेंट है, ठीक है। तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि स्टेटमेंट्स का मतलब क्या होता है, किनको मैथमेटिकल स्टेटमेंट कहते हैं और किनको वर्बल स्टेटमेंट कहते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जो आपको ये समझा रहे हैं कि मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्या है और वर्बल स्टेटमेंट क्या है। क्लियर है ये चीज? आगे आगे समझना, जो चीज मैंने यहाँ पे गलती से लिखी हुई है, जैसे यहाँ पे three plus five equals to five, ये गलत है, ठीक है। आगे मैं इसके बारे में भी समझा रहा हूं ये ऐसा क्यों लिखा है मैंने यहाँ पे। Five minus seven minus two ये सही लिखा है, three divided by three one ये सही लिखा है। आगे समझना, मैं बता रहा हूं आपको क्या चीज है वो। नेक्स्ट, नेक्स्ट में जो मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स होते हैं ये आगे दो तरह के होते हैं। जब भी अभी क्योंकि हमें वर्बल स्टेटमेंट नहीं पढ़ना, हम लोग यहाँ पे वोकैब, टेंसेस के बारे में, इंग्लिश के बारे में कोई वीडियो नहीं है, मैथ्स के बारे में वीडियो है। तो मैथमेटिक्स के अंदर हमने पीछे देखा कि मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्या होता है। मैथमेटिकल स्टेटमेंट फिर फर्दर दो तरह से होते हैं, ठीक है। एक होता है न्यूमेरिकल स्टेटमेंट और एक होता है एल्जेब्रिक स्टेटमेंट। तो ये दो वर्ड समझना। What do mean by the word numerical statement? Numerical statement का मतलब होता है जहां पे सिर्फ नंबर्स हों, ठीक है। और algebraic statement, word algebraic, maths से एकदम रिलेटेड है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें आपको चैप्टर्स भी up to twelfth class, algebraic equations, algebraic expressions, अभी सेवेंथ क्लास में भी आपको एल्जेब्रा पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है। तो एल्जेब्रिक स्टेटमेंट कब बोलते हैं इसको हम आगे समझते हैं, कब वर्ड हम न्यूमेरिकल स्टेटमेंट बोलेंगे, कब हम वर्ड एल्जेब्रिक स्टेटमेंट बोलेंगे। नेक्स्ट स्लाइड में देखिए, देखिएगा यहां पे न्यूमेरिकल स्टेटमेंट आपके सामने है, ये सब सिर्फ नंबर्स ही नंबर्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है। तो जब एलएचएस आरएचएस में सिर्फ नंबर ही नंबर होते हैं तब मैं कहता हूं वो एक न्यूमेरिकल स्टेटमेंट है। जैसे यहां पे ध्यान देना, four plus five equals to nine, ये एक न्यूमेरिकल स्टेटमेंट है कि नंबर्स ही नंबर्स का आपस में मैंने कंपैरिजन किया, इसमें एक एलएचएस साइड है, एक आरएचएस साइड है, ठीक है। तो यहां पे मैंने क्या बोला है, can you tell which of the statements are true and false. इसमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है, मैं मैथ्स में कैसे बोलूंगा, ये बोलूंगा ना, ये एक स्टेटमेंट भी है साथ में, कौन सा स्टेटमेंट है, ये न्यूमेरिकल स्टेटमेंट है। और मैं आपसे सवाल कर रहा हूं मैथमेटिक्स के अंदर कि ये इन स्टेटमेंट में से जो मैंने न्यूमेरिकल स्टेटमेंट्स लिखे हैं, इन स्टेटमेंट में से कौन सा फॉल्स है और कौन सा ट्रू है, ठीक है। ध्यान देना, thus each numerical statement either true और फॉल्स। इसके अंदर कुछ स्टेटमेंट्स ऐसे होंगे जो ट्रू होंगे, कुछ स्टेटमेंट ऐसे होंगे जो फॉल्स होंगे। तो मैथमेटिक्स में हम बेसिकली समझ रहे हैं कि स्टेटमेंट्स का मतलब होता क्या है। स्टेटमेंट्स में दो तरह आते हैं, ठीक है, verbal statement and numerical mathematical statement. फिर मैथमेटिकल स्टेटमेंट के अंदर दो तरह के होते हैं, एक न्यूमेरिकल स्टेटमेंट और एक एल्जेब्रिक स्टेटमेंट। इसके बाद है, ध्यान देना, इसमें से ट्रू एंड फॉल्स कौन कौन से हैं। फोर प्लस फाइव नाइन होता है, यस ट्रू। ध्यान देना, four plus seven greater than twenty, क्या सात से जब मैं चार ऐड करूंगा तो वो ट्वेंटी से बड़ा आएगा? नो सर, ये गलत स्टेटमेंट है, यही आपका जवाब होगा। Next, four into two is eight, yes sir, ये स्टेटमेंट सही है। मेरे वर्ड्स को पकड़ना मैं जो बोल रहा हूं, yes this statement is true. Six minus two is four, yes this statement is true. Six divided by two is four, no this statement is wrong. Six को जब मैं डिवाइड करूंगा टू से तो it will give you an answer three, ठीक है। Three plus two is five, five plus minus one is four, तो ये दे रहा है तुम्हें two, no this statement is wrong. मेरी बात समझ आ रही है? तो स्टेटमेंट सही है या गलत है ये चीज भी हम बोल सकते हैं, yes this numerical statement is true और फॉल्स। क्लियर है? तो वर्ड स्टेटमेंट समझ आया, ठीक है। नेक्स्ट ध्यान दीजिएगा, यहां पे एल्जेब्रिक स्टेटमेंट बताया, तो अब वर्ड एल्जेब्रिक को पकड़ना, आपको कुछ अंतर दिख रहा है क्या?
इसमें और इसमें कुछ अंतर दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है। यहाँ पे सिर्फ नंबर्स नंबर्स हैं, लेकिन जब मैं बात करता हूँ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के बारे में, एल्जेब्रिक स्टेटमेंट के बारे में, तो यहाँ पे सर मुझे नंबर्स भी दिख रहे हैं, मुझे वेरिएबल्स भी दिख रहे हैं और मुझे मैथमेटिकल रिलेशंस भी दिख रहे हैं। तो बात को समझना, एल्जेब्रा का मतलब क्या? The combination in mathematics, the combination of numbers, variables and mathematical relations is known as algebraic statement, algebra. ठीक है, ये है वर्ड एल्जेब्रा। एल्जेब्रा Maths में, मतलब जब भी आप Maths में एल्जेब्रा पढ़ेंगे, एल्जेब्रा वर्ड सुनते ही आपके दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए, the combination of numbers, variables and mathematical relations. देखो सारी चीज, x plus three equals to seven, ये एक एल्जेब्रिक स्टेटमेंट है, इसमें x है क्योंकि वेरिएबल, प्लस का साइन भी है, नंबर्स भी है। Three x minus nine equal to twenty one, यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे वेरिएबल भी है, ठीक है, नंबर्स भी है, मैथमेटिकल रिलेशंस भी है। Nine x divided by three is less than four, ये एक स्टेटमेंट है कि जब मैं नाइन एक्स को डिवाइड करूंगा थ्री से तो जो वैल्यू आएगी वो फोर से कम है। ठीक है, यहां पे भी आप ट्रू एंड फॉल्स चेक कर सकते हैं, वो ही हमें इस चैप्टर में सीखना है कि कैसे, यही हमारा एम है इस चैप्टर को पढ़ने का। Simple equations जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं, यहां पे मैं आपको सिर्फ अभी इंट्रो करवा रहा हूं, आपको वर्ड्स का डेफिनेशन बता रहा हूं, वर्ड्स के बारे में समझा रहा हूं कि क्या-क्या वर्ड्स अब आपको सुनने वाले हो आप लोग सेवेंथ क्लास एंड ऑनवर्ड्स। जब हायर क्लासेस में यहां से मूवमेंट करोगे तो आपके सामने सारे वर्ड्स आएंगे, वेरिएबल, एक्सप्रेशन, इक्वेशन, transposing, फिर इसके बाद, अ, Statements, Statements के अंदर न्यूमेरिकल Statements, फिर उसके अंदर एल्जेब्रिक Statements. तो ये सारी चीजों से अभी हमारा इंट्रोडक्शन चल रहा है। ठीक है, अभी तक हम मुद्दे पे नहीं आए हैं, आगे समझना आगे क्या और क्या क्या इस चैप्टर में है। ठीक है, no it is not possible to tell that x plus three equals to seven. अब एक ऐसे ही आपको बताया, यहाँ पे एक सिंपल सा स्टेटमेंट मैंने आपसे पूछा कि यार यहाँ पे जो मैंने ये एल्जेब्रिक Statements लिखे हैं, क्या यहाँ से आप ट्रू एंड फॉल्स बता सकते हो? तो यहां से ट्रू एंड फॉल्स बता सकते हो। हमेशा याद रखना, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से, एल्जेब्रिक स्टेटमेंट से ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि मैं ट्रू एंड फॉल्स बता पाऊं, इसलिए मुझे क्या, thus each algebraic statement is an open statement, इसलिए मैं हर एल्जेब्रिक स्टेटमेंट को ओपन स्टेटमेंट बोलता हूं, क्योंकि मैं वहां से क्लियर व्यू नहीं दे पाता ये ट्रू है या फॉल्स है। ये ट्रू भी हो सकता है, ये फॉल्स भी हो सकता है, मैं क्लियर एक बार में देख के नहीं बता सकता। क्लियर है? नेक्स्ट आगे देखते हैं आगे क्या है।
कंसीडर एन इक्वालिटी। अब यहां से वो मुद्दे पे की बात चालू हो जाती है, यहां से चैप्टर का व्यू चालू हो रहा है कि हमने इस चैप्टर को सिंपल इक्वेशंस क्यों बोला है। Maths का ये जो टॉपिक है सिंपल इक्वेशंस, हम इसको सिंपल क्यों बोल रहे हैं, यहां से हमारी कहानी चालू हो रही है। ध्यान देना, जब आप वर्ड्स को समझ गए हो तो कंसीडर एन इक्वालिटी साइन, आप एक कंसीडर करो कि किसी दो चीजों के बीच में इक्वालिटी का साइन लगा है, और वो दो चीजें मैंने एग्जांपल लेके यहां पे समझाई है। Three x plus five is equals to eleven, ऐसा आप सपोज करो। क्या the value of the variable for which left hand side मतलब L H S of the equation is equal to its right hand side मतलब आर एच एस। भाई आप जब इस तरह की कोई इक्वेशन देखोगे, आपके दिमाग में सबसे पहली चीज ये आनी चाहिए कि ये बोलना चाह रहे हैं कि एल एच एस इक्वल है आर एच एस के, ठीक है, इक्वलिटी का साइन लगा है इसलिए, ठीक है। और इसी चीज को जब ऐसा ऐसी चीज आपके मन में आ जाती है, जब किसी इक्वेशन को देखने के बाद, ये एक इक्वेशन है, एक एल एच एस साइड एक आर एच एस साइड है, इक्वल टू साइन का मतलब है कि L H S is equal to R H S. जब ऐसी कोई चीज मेरे दिमाग में आ जाती है तो मैं बोलता हूं सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन को कैलकुलेट करना है। इसका सॉल्यूशन क्या है, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या है, यहां पे वैल्यू एक्स मुझे फाइंड करनी है। ध्यान देना, मैं वही बताने जा रहा हूं कि कैसे। तो how to solve an unknown side equation, ये है हमारे सामने मेन मुद्दा, मेन सवाल, इस चैप्टर का मेन एम, ठीक है, कि भाई अगर मुझे कोई अननोन वैल्यू दी है, एक इक्वेशन दी है, उसके अंदर अगर कोई अननोन वैल्यू है तो कैसे फाइंड करेंगे। तो सॉल्यूशन देखो, सबसे पहले चीज क्या करना है, सबसे पहले चीज कि भाई रीड करो इक्वेशन को। आप इक्वेशन को रीड करो, क्या इक्वेशन दी है, five x plus four equals to nineteen, कर लिया रीड। अब क्या करना है, अब क्या करना है, इसका इनवर्स कर दो, डू द इनवर्स. क्या इनवर्स करना है, देखो आपको क्या करना है कि यहां पे फाइव एक्स के साथ प्लस फोर लिखा है, आपको क्या करना है, इस प्लस फोर में इस साइड में क्या लिखा है, यहां पे लिखा है फाइव एक्स प्लस फोर, तो आप देखो यहां पे आपको एक साइड पे माइनस फोर कर देना है, ठीक है, प्लस फोर है माइनस फोर कर दो। जो चीज आप यहां पे डाल रहे हो वो ही दूसरे साइड पे आपको करनी है, नाइनटीन माइनस फोर, ठीक है। तो अभी आपको करना क्या है, आपको इनवर्स करना है, मतलब आपको फोर को दूसरे साइड पे लेके जाना है, माइनस फोर माइनस फोर जो मैंने यहां पे लिखा ये समझाने के लिए लिखा है। आपको क्या करना है, आपको इस प्लस फोर को यहां लेकर जाना है। जैसे ही आप प्लस फोर को इधर लेके जाओगे तो यहां पे ध्यान देना ये हो जाएगा nineteen minus four. Now five x equals to nineteen minus four होता है फिफ्टीन, क्लियर है? तो मेरे सामने इक्वेशन क्या आई कि भाई 5x equals to fifteen. अब मुझे निकालनी है x की वैल्यू और x के साथ 5 का क्या रिलेशन है, तो ये चीज समझना। जब भी किसी वेरिएबल के साथ कोई नंबर लिखा होता है, जब भी किसी वेरिएबल के साथ कोई नंबर लिखा होता है और उस नंबर और वेरिएबल के बीच में कोई साइन ना दिखे, नहीं दिख रहा भाई 5 और x के बीच में ना प्लस दिख रहा है, ना माइनस दिख रहा है, ना इंटू दिख रहा है, ना डिवाइड दिख रहा है, तब वहां पे हम ऐसा मान लेते हैं, ये बोला जाता है कि इनटू का साइन है, वहां पे मल्टीप्लिकेशन का साइन है, जिसको लिख के दिखाने की जरूरत नहीं है। तो जब भी किसी वेरिएबल के साथ कोई नंबर लिखा हुआ है और कोई साइन नहीं लगा, तो वहां पे मतलब इन दोनों का जो रिलेशन है आपस में वो है 5 मल्टीप्लाइड विथ x, multiply है दोनों चीजें आपस में, ठीक है। तो यहां पे x के साथ 5 क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में था, तो ये 5 जब x को छोड़ के उस साइड जाएगा तो ये 15 के साथ किस रिलेशन में चला जाएगा, डिवाइड के रिलेशन में, और 15 डिवाइडेड बाय 5 हो जाएगा, 15 डिवाइडेड बाय 5 इक्वल्स टू होता है 3, तो यहां पे फाइनली x की वैल्यू आ जाएगी 3। ठीक है, करना क्या है, सबसे पहले इक्वेशन को रीड करो, फिर देखो जो आपको वैल्यू निकालनी है, आपको x निकालना है, x के साथ जो जो एक्स्ट्रा लिखा हुआ है उसको वहां पे लेके जाना है, ठीक है, उसको वहां पे लेके जाना है, दूसरे साइड पे लेके जाना है। चलो और देखें क्या है इसके अंदर, एक एग्जांपल और लिया होगा, ये देखो क्या है, एक इक्वेशन आई है मानो, अब यहाँ पे एलएचएस साइड में भी x है, आरएचएस साइड में भी x है, ठीक है। अगर दोनों तरफ टू अननोन साइड इक्वेशंस अगर तुम्हें दी है, पीछे हमने क्या समझा था, हमने समझा था वन अननोन साइड इक्वेशन, अगर किसी एक ही साइड पे अननोन वैल्यू है, लेकिन अब तुम्हारे सामने है कि दोनों साइड पे एलएचएस साइड में भी और आरएचएस साइड में भी अननोन वैल्यू है जो तुम्हें नहीं पता, वो दोनों सिमिलर हैं। तो यहां पे तुम्हें क्या करना है कि सारे वेरिएबल वाले टर्म्स को एक साइड पे लेके जाना है। सबसे पहला स्टेप वही है कि इक्वेशन को रीड करो, रीड कर लिया, उसके बाद देखना क्या दिया है, three x plus four and five x minus ten. तो सारे x वाले टर्म्स मतलब सारे वेरिएबल वाले टर्म्स एक साइड पे फेंक दो और सारे बिना वेरिएबल वाले टर्म्स, ऐसे टर्म जिनके साथ वेरिएबल नहीं है उनको दूसरे साइड पे फेंक दो, ठीक है। देखो यहां पे भी वही किया है, क्या किया है कि भाई फोर से प्लस थ्री को, प्लस थ्री को जब मैं इस साइड लेकर गया तो फाइव एक्स माइनस टेन के बाद आया माइनस थ्री एक्स। जो पहली चीज तो ये भी समझना कि जो चीज अपनी प्लेस पे है उसको वहीं रहने देना, जिसको सिर्फ मूव कर रहे हो, ट्रांसपोज कर रहे हो, वो हमेशा बाद में लगती है। यहां पे देखो बाद में लगी है, जब थ्री एक्स इस साइड गया तो वो माइनस टेन के बाद लगा है, माइनस थ्री एक्स हो गया।
ठीक है, अब यहाँ पे तो ऑलरेडी फोर था, तो टू एक्स कैसे आया, ये टू एक्स कैसे आया? देखो five x minus three x, five x में से जब तुम माइनस थ्री एक्स कर दोगे तो टू एक्स बचेगा, तो टू एक्स माइनस टेन। या ऐसा भी बोल सकते हो कि भाई two x minus ten equals to four, तो आप दोनों चीजें बोल सकते हो, ठीक है, कोई फर्क नहीं है। आप एल एच एस को आर एच एस पे लिख दो या आर एच एस को एल एच एस पे लिख दो, कोई इश्यू नहीं है, लेकिन बीच में इक्वल टू साइन वैसे का वैसे ही रहना चाहिए। आगे हमें निकालना है टू एक्स, तो सबसे पहले टू एक्स के साथ एक्स्ट्रा चीज क्या लिखी थी, वो लिखा था माइनस टेन। तो इस माइनस टेन को जब मैं फोर के पास लेके जाऊंगा तो ये फोर के बाद लगेगा और ये हो जाएगा प्लस टेन। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो समझनी है इस चैप्टर के अंदर, नहीं तो बहुत गलतियां होने वाली हैं, ठीक है। टू एक्स की वैल्यू आ गई फोर्टीन, देखो फोर प्लस टेन होता है फोर्टीन, तो टू एक्स की वैल्यू आ गई फोर्टीन, और x की वैल्यू क्या आएगी, मुझे फाइनली तो x ही निकालना था ना, x के साथ टू का रिलेशन क्या था, मल्टीप्लीकेशन, तो मैं मल्टीप्लाई वाली चीज लास्ट में लेकर आऊंगा और वो हो जाएगा x equals to fourteen divided by two, ठीक है। तो फोर्टीन डिवाइडेड बाई टू होता है seven. This is my answer, this is the solution of what I need, what I need the value of x. Clear है? तो आ गया, ये था एक एग्जाम्पल। अगर टू अननोन साइड इक्वेशन दी है तो क्या करना है। आगे देखते हैं हमें और क्या बात की है इस चैप्टर में। तो यहां पे ये बोल रहे हैं कि हमारी डेली लाइफ में हम कहां कहां इक्वेशंस का यूज करते हैं। तुम्हें सेवेंथ क्लास में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सीखना पड़ेगा। आपको एक नॉर्मल स्टेटमेंट बोल देंगे, एक वर्बल स्टेटमेंट बोलेंगे, वो इंग्लिश में एक वर्बल स्टेटमेंट वो बोलेंगे आई हैव टू एप्पल्स, ठीक है, please give it to me. अब मान लो दो एप्पल हैं, दे दो मुझे, तो वो कॉमन सी बात है तुम्हारे पास तो अब जीरो बचा ना, कितना रिमेनिंग बचा। तो इस तरह के वर्बल स्टेटमेंट बोलेंगे, आपको वर्बल स्टेटमेंट को चेंज करना है। किसमें चेंज करना है? न्यूमेरिकल स्टेटमेंट में नहीं, एल्जेब्रिक स्टेटमेंट में, ठीक है। समझना इस चीज को। Some simple day to day problems which can be solve with the help of linear equations. हमारे डेली लाइफ में भी हम लीनियर इक्वेशंस को यूज करते हैं। अब वर्ड लीनियर मैंने यहाँ पे यूज किया है, लीनियर का मतलब क्या होता है? ऐसी इक्वेशन जिसके अंदर एक वेरिएबल हो और उस वेरिएबल की हाईएस्ट पावर वन हो। मतलब जैसे टू एक्स प्लस फाइव मैंने बोला इज इक्वल्स टू सेवन, ये एक इक्वेशन है। क्यों बोल रहा हूं एक इक्वेशन है? क्योंकि इसमें एक एल एच एस साइड, एक आर एच एस साइड है। अब इसके अंदर एक ही वेरिएबल है और ये वेरिएबल एक ही है, ठीक है। इस वेरिएबल की जो पावर है वो वन है, मतलब ये एक ही वेरिएबल है, ये दो वेरिएबल भी नहीं है। ये ऐसा नहीं है कि मैंने तुम्हें बोल दिया two x square plus five equals to seven, इसका मतलब x में टू, मतलब x दो बार मल्टीप्लाई हुआ है। तो इस तरह की इक्वेशंस अभी तुम्हें नहीं पढ़ना, ये भी तुम पढ़ोगे। कब पढ़ोगे? नाइन्थ क्लास में, अभी हो आप लोग सेवेंथ में, तो अभी हमें सिर्फ देखनी है लीनियर इक्वेशंस। तो वर्ड लीनियर इक्वेशंस पता होना चाहिए क्या होता है। वर्ड लीनियर का मतलब होता है ऐसी इक्वेशन जिसके अंदर एक ही वेरिएबल होगा और वो एक ही होगा, वो दो नहीं हो सकते, एक्स दो बार नहीं हो सकता, ठीक है, एक्स दो बार नहीं हो सकता, मतलब दो बार मल्टीप्लाई नहीं हो सकता, ठीक है। Using of operations of addition, कैसे हम अपने डे टू डे लाइफ में इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं? लीनियर इक्वेशंस के थ्रू। जब हम operations of addition and subtraction बीच में लगा देंगे, following steps should be taken to solve a word problem. अब आगे मैंने एक स्लाइड बताई है जिसमें मैं वर्ड प्रॉब्लम्स, मतलब अगर आपको वर्बल स्टेटमेंट्स बोल दिए गए, वर्ड प्रॉब्लम्स दे दी गई, तो उनको कैसे आप एल्जेब्रिक स्टेटमेंट में चेंज करेंगे उसके बारे में बात की है। चलो उसको देखते हैं क्या है वो चीज। वो है सबसे पहला क्या करना है, सबसे पहले आप रीड करिए पूरी प्रॉब्लम को अच्छे से, ठीक है, carefully, and find what is given and what is required. क्या तुम्हें दिया हुआ है, सबसे पहले डाटा को फाइंड करो, गिवन क्या क्या है, ठीक है, और तुम्हें पता क्या करना है, टू फाइंड, क्या रिक्वायरमेंट है उन लोगों की, क्या पता करना है, ये पहली बार में तुम्हें समझ आ जानी चाहिए। दूसरी चीज, denote the unknown quantity by any one of the letters. अब मतलब जो तुम्हें पूछा है, ठीक है, जिसके बारे में टू फाइंड करना है, उसको तुम एक अननोन लेटर के साथ डिनोट कर दो, मतलब let us assume बोलोगे तुम, ठीक है। तो तुम्हारा पहले तो पूरा गिवन डाटा आएगा, टू फाइंड आएगा, टू फाइंड के बाद वो बोल रहा है कि आप let us assume वाला स्टेटमेंट यूज करना, एज्यूम करना, जो चीज फाइंड करनी है उसको कुछ भी X Y Z A B C D T P Q कुछ भी मान लो, ठीक है। ट्रांसलेट द स्टेटमेंट, उस स्टेटमेंट को ट्रांसलेट करो, ठीक है, of the problem into a mathematical sentence. अभी हमने पीछे समझा कि मैथमेटिकल सेंटेंस क्या होता है। मैथमेटिकल सेंटेंस दो तरह का होता है, एक होता है न्यूमेरिकल और एक होता है अर्थमेटिक। तो हमें अर्थमेटिक स्टेटमेंट में चेंज करना है, इक्वेशन के फॉर्म में चेंज करना है, ठीक है। अब सॉल्व द इक्वेशन, अब इक्वेशन को सॉल्व करो for the value of the unknown. आपने यहाँ पे जो वैल्यूज, अननोन वैल्यूज ली थी उनके लिए आपको इक्वेशंस को सॉल्व करना है, और इक्वेशन को पीछे मैंने बताया कि कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। दो चीजें आ सकती हैं तुम्हारे सामने, या तो किसी एक साइड पे कोई एक वेरिएबल होगा या दोनों साइड पे आपको वेरिएबल दिखने वाले हैं। ऐसे हम बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, एनसीईआरटी पूरी और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैं लेकर आया हूं, ध्यान देना। Check whether the solution obtained in step four. अब आपको ये चेक करना है कि स्टेप फोर में जो आपको सॉल्यूशन मिला है वो क्या तुम्हारी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। मतलब तुमने जो इक्वेशन बनाई थी, ठीक है, तुमने जो एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट बनाया था, एल्जेब्रिक इक्वेशन बनाई थी, तो तुम्हारा जो आंसर आया उसको वहां पे डाल के वेरीफाई भी करना है। तो ये है पूरा इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं उसके बारे में। क्लियर है बच्चों? आगे ध्यान देना, यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल लिया है और वो एग्जाम्पल क्या, मैं एक सिंपल से एक वर्बल स्टेटमेंट बोल रहा हूं और स्टेटमेंट है the sum of two consecutive numbers. Word consecutive, अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस वॉच किए हैं तो उन वीडियोस में मैंने वर्ड कॉन्जिक्यूटिव को समझाया हुआ है। कॉन्जिक्यूटिव फिर से बता रहा हूं, कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है लगातार, ठीक है, एक के बाद एक, ठीक है। One two three are consecutive numbers, seven eight nine are consecutive numbers. तो कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है एक के बाद दूसरा, लगातार नंबर, कॉन्जिक्यूटिव, ठीक है। The sum of two consecutive numbers is thirteen. क्या बोल रहा है वो? कोई दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं, कोई दो नंबर्स हैं, वो लगातार नंबर्स हैं, उनका जो एडिशन है, सम, वर्ड क्या बोला, सम, वो कितना है, थर्टीन। वर्ड समझना यहाँ पे, तुम्हें कुछ शब्द मिलेंगे यहाँ पे, ऑफ, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, is, इसका मतलब होता है इक्वल टू, बाय, बाय के यहाँ पे दो मतलब हो सकते हैं, या तो वो इनटू बोल रहा है या वो डिवाइड बोल रहा है, तो इनको पकड़ना है। वर्ड मिलेगा सम, सम का मतलब होता है ऐड, ठीक है, या वर्ड मिलेगा इंक्रीज, इंक्रीज्ड का मतलब होता है प्लस, डिक्रीज, लोअर, लेस, ऐसे वर्ड्स का जब यूज होता है तो वो सब सिंबल्स को डिनोट करते हैं। आपको यही स्टेटमेंट से भी पकड़ना है। तो यहां पे जैसे वर्ड बोला है the sum of two consecutive numbers, sum, sum का मतलब दो नंबर्स का सम, ये बना दिया मैंने, एक इक्वेशन बन गई है। आगे समझना, फाइंड द नंबर्स, आप उन नंबर्स को पता करो। अब ये दोनों नंबर्स मुझे अननोन है, देखना इसको कैसे सॉल्व करूंगा तुम्हारे सामने, बहुत इजी है, इसलिए इस चैप्टर का नाम सिंपल है, ठीक है। देखना वो कह रहा है let one number be x, अगर मैं एक नंबर, देखो दो क्वेश्चन मार्क लगे, तो अगर किसी एक नंबर को मैं मान लूं यहां पे x और मैं बोलूं जब इस x को मैं ऐड करूंगा क्वेश्चन मार्क से तो यहां पे आएगा थर्टीन, क्लियर है। तो अब आप बताओ ये क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या होगी? अभी अगर एक नंबर x है तो दूसरा नंबर क्या, दो नंबरों का ऐड हुआ है ना, तो दूसरा नंबर क्या मैं बोल सकता हूं, अगर ये x इक्वल टू साइन के इधर चला गया तो ये हो जाएगा थर्टीन माइनस एक्स। किसकी वैल्यू, इधर क्वेश्चन मार्क था, इधर क्वेश्चन मार्क था, तो दूसरी वैल्यू खुद ब खुद थर्टीन माइनस एक्स हो जाएगी। वो यही बोल रहा है let one number be x then the next. अच्छा यहां पे जो इन्होंने तरीका बोला है इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का वो ये है, ध्यान दीजिएगा, क्या अगर एक नंबर को मैंने x मान लिया, क्योंकि वर्ड कॉन्जिक्यूटिव था, दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर मतलब लगातार, अगर एक नंबर वन है तो दूसरा नंबर टू होगा, अगर एक नंबर थ्री है तो दूसरा नंबर फोर होगा, अगर एक नंबर सेवन है तो दूसरा नंबर एट होगा। तो बात को समझना, कोई भी एक नंबर ले रहा हूं, अगर मैं नंबर एक x ले रहा हूं तो उसमें नेक्स्ट नंबर क्या हो रहा है, प्लस वन, कोई चीज ऐड हो रही है, क्या ऐड हो रही है, वन ऐड हो रहा है बार बार हर नंबर में। देखो थ्री लिया, थ्री में प्लस वन किया फोर, सेवन लिया, सेवन में प्लस वन किया एट, नाइन लेता, नाइन में प्लस वन करता टेन, वन लिया, वन में प्लस वन किया टू, एक्स लिया, एक्स में प्लस वन किया। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं वो दो नंबर हैं x and x plus one. वो बोल रहा है कोई दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर हैं, तो देखो सॉल्यूशन कैसे सॉल्व करेंगे अकॉर्डिंग टू द प्रॉब्लम, हम कैसे सॉल्व करेंगे, हम बोलेंगे let one number be x, therefore the other number will be x plus one. इन दोनों का सम क्या है, इन दोनों का सम क्या है थर्टीन। तो मैं क्या यहां पे बोल सकता हूं कि इन दोनों का सम है थर्टीन। ये बन गई इक्वेशन। और यही तो हमें बोला था क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ो, पढ़ने के बाद क्या पूछा है वो लिखो। तो हमने लिखा यहाँ पे गिवन, हमें एक नंबर दिया है x, तो टू फाइंड पता क्या करना है, वो अननोन नंबर पता करना है। सबसे पहले गिवन टू फाइंड, फिर इक्वेशन फॉर्म करो, बन गई इक्वेशन। अब कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये क्या है, ये है एक्चुअल में x plus x plus one equals to thirteen. दो x आपस में जब ऐड होते हैं, अभी मैंने बताया था कि जब एक वेरिएबल लिखा होता है उसके साथ कुछ नहीं लिखा तो वहां पे वन है। तो बात को समझना, one x plus one x होगा टू एक्स, और ये प्लस वन एक्स्ट्रा लिखा हुआ एक्स के साथ, तो इस प्लस वन को इसकी फैमिली के साथ ले जाओ। ये अकेला नंबर इसका वेरिएबल नहीं है, यहाँ पे भी वेरिएबल नहीं है, ये वन थर्टीन के पास जाएगा तो ये हो जाएगा थर्टीन माइनस वन, और टू एक्स की वैल्यू आएगी ट्वेल्व। अब तुम्हें x निकालना है तो x तुम्हारा निकल के आ गया। X की वैल्यू कितनी आएगी, x की वैल्यू आएगी ट्वेल्व बाई टू। क्यों ट्वेल्व बाई टू क्यों आएगी, क्योंकि टू के साथ x किस रिलेशन में, मल्टीप्लाई के रिलेशन में। अभी पीछे मैंने बताया, ये टू जब ट्वेल्व के पास जाएगा तो ये हो जाएगा सिक्स, तो x की वैल्यू आएगी सिक्स। ये मैं समझाना चाह रहा हूं इस चैप्टर के अंदर। तो ये मैंने एक एग्जाम्पल लिया, एक और एग्जाम्पल लेते हैं अपन, चलिए देखिएगा एग्जाम्पल नंबर टू। मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल और लिया, मिलता जुलता पिछले वाले से ही है। क्या है, एक स्टेटमेंट बोला है मैंने, एक सिंपल सा वर्बल स्टेटमेंट बोला है, और वो स्टेटमेंट ये है कि the sum of the three consecutive even numbers. बात को समझना, वर्ड कॉन्सिक्यूटिव का मतलब क्या, लगातार। कितने लगातार नंबर है, तीन लगातार नंबर। लेकिन शर्त ये है कि वो जो तीनों लगातार नंबर हैं वो तीनों लगातार नंबर इवन है, ठीक है। और इन तीनों का जो सम है बात को समझना, सम कितना है वो है 60। तो फाइंड द नंबर्स, आप नंबर्स पता करिए। अब बात को समझो, यहाँ पे अपन एक एग्जांपल लेते हैं, मान लो इवन नंबर्स क्या क्या आपको पता है, तो पहले इवन नंबर्स लीजिए। तो इवन नंबर्स पहले अगर आप तीन इवन नंबर लोगे तो वो आएगा आपका टू, फिर आप बोलोगे फोर, फिर आप बोलोगे सिक्स। ये फर्स्ट थ्री इवन नंबर्स हैं। अगर मैं बोलूं कि वन इवन नंबर, जो पहला इवन नंबर है वो एक्स है, अगर मैं इस टू को एक्स मान लूं, बात को समझना, तो टू को अगर मैंने x मान लिया और टू को अगर मुझे फोर बनाना पड़ता है, मतलब टू के बाद अगर फोर आना है तो टू में प्लस टू हो रहा होगा। इसका मतलब अगर x के बाद मैं नेक्स्ट नंबर लूंगा तो मैं क्या ऐसा बोलूंगा, नेक्स्ट नंबर होगा x प्लस टू, पहले नंबर में प्लस टू फोर बनेगा, और जो ये नंबर आया इसमें फिर से प्लस टू होगा, तो इस फोर में फिर से प्लस टू हुआ। इसका मतलब कि तुमने जो पहला नंबर लिया था x, दूसरा नंबर हुआ x प्लस टू, इसमें फिर से एक तीसरे नंबर में, इस नंबर में फिर से एक प्लस टू हुआ। तो क्या ये वो तीन नंबर हैं? बात को समझना, मैं ये नहीं बोल रहा कि टू फोर सिक्स वो तीनों इवन नंबर हैं जिनका सम सिक्सटी है। मैं तुम्हें एक एग्जाम्पल लेके बता रहा हूं कि कैसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। पहले शांति से क्वेश्चन को पढ़ो, समझो, समझने के बाद उसमें क्या तुम पूछा है उसको अननोन क्वांटिटी x मान लो, मान लिया x, ठीक है। अब तीन कॉन्सेक्यूटिव नंबर बोले तो पहले नंबर को अगर मैंने x मान लिया तो दूसरा नंबर होगा x प्लस टू, तीसरा नंबर होगा x plus two plus two, इसका मतलब तीसरा नंबर हो जाएगा x प्लस फोर, ये नंबर है x प्लस टू और ये नंबर है x, मिल गए तीनों नंबर। अब हम यहां पे लिखेंगे गिवन, हमें क्या क्या गिवन था क्वेश्चन में, हमें क्या पता करना है टू फाइंड, और उसके बाद हमें एक इक्वेशन फॉर्म करनी है। तो इस केस में इक्वेशन क्या बन रही है, इस केस में अभिषेक सर इक्वेशन बन रही है कि x को आप ऐड करिए क्योंकि सम बोला है, तो x ऐड होगा दूसरे नंबर के साथ, दूसरे इवन नंबर के साथ, फिर ये ऐड होगा तीसरे इवन नंबर के साथ और वो है x प्लस फोर। समझ आ रहा है ये चीज? इनका जो सम है वो है सिक्सटी, लिख सकता हूं मैं ऐसे, ये बन गई इक्वेशन। इसको हमें सॉल्व करना है। तो हम ऐसे कई क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं कि कैसे इक्वेशन फॉर्म होगी, कैसे हम उनको सॉल्व करेंगे, और बड़ी सिंपल सी इक्वेशंस हम फॉर्म करेंगे, या हमें ऑलरेडी इक्वेशन गिवन होगी उसमें से हमें एक्स फाइंड करना है, ठीक है। इसकी वैल्यू अगर किसी के दिमाग में आ रहा है सर मेरा आंसर आ गया आ गया, अगर आपको देखना है क्या आया तो चलो मैं इसको सॉल्व कर देता हूं, बताना आपका आंसर यही आया है क्या। 60 is equals to x plus x plus two plus x plus four, और टू प्लस फोर होता है सिक्स, और यहां पे होगा three x plus six is equals to sixty. Sixty minus six होता है फिफ्टी फोर, तो थ्री एक्स की वैल्यू तुम्हारी आई होगी फिफ्टी फोर।
अब x की वैल्यू क्या आई होगी, मैं बता देता हूं। X की वैल्यू आप लोगों की आई होगी 54 बाय थ्री और इसका मतलब है three one times is three, three eight times is twenty four. तो x की वैल्यू आप लोगों की आई होगी क्या, अगर मैं यहां पे रब कर दूं, सॉरी, अगर मैं रब कर दूं इस चीज को तो आप लोगों का यहाँ पे x कैलकुलेट हुआ होगा 18। अगर x 18 है तो क्या आप आगे के नंबर बता सकते हैं और दो नंबर्स क्या हैं? हाँ सर बता सकते हैं, x प्लस टू मतलब 18 प्लस टू, ये नेक्स्ट नंबर होगा, और तीसरा नंबर होगा सर 18 प्लस फोर, और 18 प्लस टू होता है सर 20, और 18 प्लस फोर होता है कितना, 18 प्लस फोर होता है 22। तो एक नंबर है 18, 20 और 22, ये तीनों इवन नंबर्स हैं। इन तीनों इवन नंबर्स का सम 60 होगा। ऐड करके देख लो, 18 प्लस 20 प्लस 22 60 आएगा। तो इस तरीके से आपको ये चैप्टर इतना आसान मैं बनाने वाला हूं। NCERT Video को वॉच करिए। यहां तक हमने क्या-क्या समझ लिया, वो बेसिक पॉइंट क्या-क्या थे जो हमने समझे। हमने ये समझा कि जो एक ओपन स्टेटमेंट होता है, इसमें जिसमें सिंबल इक्वल टू लगा होता है उसी को हम इक्वेशन कहते हैं। अभी हमने थ्योरी पार्ट में समझा। हमने और क्या समझा, हमने ये समझा कि एक इक्वेशन के दो साइड्स होते हैं, एक एलएचएस साइड होता है, एक आरएचएस साइड होता है, ठीक है। और ये दोनों साइड्स को हम इंटरचेंज करके भी लिख सकते हैं, ये भी मैंने इस थ्योरी में कवर अप किया। हमने इस थ्योरी में और क्या कवर अप किया, हमने कवर अप किया है द वैल्यू ऑफ एक्स, जो अननोन नंबर है occurring in equation is called its solution. जब मैं x की वैल्यू फाइंड कर लूंगा एक इक्वेशन के अंदर, जब मैं x की वैल्यू फाइंड कर लूंगा उसी को मैं बोलूंगा मैंने सॉल्यूशन फाइंड कर लिया है। फोर्थ, एक और हमने इसमें बेसिक चीज जो सीखी वो ये था, a simple equation involving one unknown has only one solution. अगर किसी इक्वेशन में कोई एक अननोन है, मतलब अगर तुमने कोई एक एक्स लिया है तो उसका सॉल्यूशन भी कोई सिंगल वैल्यू निकलेगी। अभी हमने पीछे दो एग्जाम्पल में देखा कि हमने एक्स लिया था और एक्स की एक ही सिंगल वैल्यू आ रही थी। क्लियर है? तो वही चीज यहां पे बोला है कि एक इक्वेशन के अंदर अगर कोई एक अननोन है तो एक सॉल्यूशन आएगा, दो अननोन है, दो अननोन वाला आप लोग पढ़ेंगे एट्थ क्लास में या नाइन्थ क्लास में है वो चीज। जब दो अननोन फाइंड करने होते हैं तो आप एक्स एंड वाई लेते हैं, ठीक है, तो वहां पे दो सॉल्यूशन निकल के आते हैं। तो ये चीज है। तो फाइनली हमने जो अभी पीछे देखा कि एक वर्बल स्टेटमेंट से हम अपनी डेली लाइफ में क्या-क्या कर सकते हैं, एक large number of practical problems, हमारी लाइफ में जो डेली प्रॉब्लम्स आती हैं उसको हम बहुत ज्यादा ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनको हम मैथ्स के सिंपल इक्वेशंस का यूज करके हम सॉल्व कर सकते हैं और आंसर को निकाल सकते हैं। तो ये टेक्निक हम उसमें लगाने वाले हैं। तो बच्चों यहां पे मैं मैंने आपको कंप्लीट थ्योरी दी है इस चैप्टर सिंपल इक्वेशन की। ध्यान देना, जैसा कि चैप्टर का नाम था, मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि simple equations, simple equations एकदम सिंपल, देखो एकदम x plus three equals to zero दिया है तो x plus three equals to zero. और यहां पे इन्होंने क्वेश्चन में क्या बोला है कि आपको इस लास्ट कॉलम में यह बताना है कि ये सही है या गलत है अगर मैं ये बोलता हूं कि x की वैल्यू थ्री होनी चाहिए। बात को समझना, इन्होंने क्या बोला है कि आपको एक इक्वेशन दी है, उस इक्वेशन में जो वेरिएबल दिया है उस वेरिएबल की वैल्यू भी दी है। इन्होंने ये बोला कि इस वैल्यू को अगर मैं इस इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करूं, मतलब डालूं, ठीक है, x की वैल्यू दी, उस x की वैल्यू को उठा के इक्वेशन में डालो, तो जो इक्वल्स टू जीरो इन्होंने बोला, मतलब क्या L H S R H S equal है, ठीक है। अगर इस थ्री की वैल्यू को मैं यहां डालता हूं, ध्यान देना, अगर मैं यहां पे बात करूं सिर्फ एल एच एस साइड की, ये एल एच एस साइड है, ठीक है, x plus three की अगर मैं बात करूं तो x plus three में अगर x की जगह मैं थ्री डाल दूं तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री प्लस थ्री, और थ्री प्लस थ्री तो एक्चुअल में सिक्स होता है, यही होता है ना। बट यहां पे आर एच एस की वैल्यू क्या दी है इन्होंने, जीरो। इन्होंने ये पूछा है whether the equation is satisfied, अगर मैं x की वैल्यू थ्री डालता हूं तो क्या ये सेटिस्फाई हो रहा है? नहीं, ये सेटिस्फाई नहीं हो रहा। हम देख रहे हैं कि एल एच एस जो कि सिक्स आ रहा है और आर एच एस क्योंकि हमें जीरो दिया है, इस कारण हम कहेंगे नो। तो यहां पे सिर्फ आपको फिल करना है यस और नो से। करना क्या है, हर इक्वेशन में x की जो यहां पे वैल्यू दी है उसको उठाओ और वहां पे सब्स्टिट्यूट करो। x plus three, again उन्होंने बोला x plus three equals to zero और x की वैल्यू अब दी है जीरो, तो चलिए डाल के देखो x की वैल्यू अगर मैं यहां पे जीरो डाल दूं बच्चों, ध्यान देना, तो क्या होगा, जीरो प्लस थ्री का मतलब क्या, थ्री आना चाहिए ना, बट क्या आ रहा है उनके आरएचएस में, जीरो, मतलब ये भी गलत है। No, it is also not satisfying that x equals to zero is also not satisfying this equation. Clear है? ऐसे ही थर्ड वन में देखो क्या दिया है, अगेन सेम इक्वेशन दी है x plus three equals to zero. अब यहां पे वो बोल रहा है कि आप x की वैल्यू माइनस थ्री डालो। ध्यान देना, अगर मैं x की वैल्यू माइनस थ्री डाल देता हूं, ठीक है, और यहां पे ऑलरेडी प्लस थ्री था, तो हमने इंटीजर्स चैप्टर, पहले चैप्टर में ये पढ़ा है कि एक सिमिलर वैल्यूज अगर डिफरेंट साइन के साथ आई है, मतलब ये नेगेटिव इंटीजर है, पॉजिटिव इंटीजर है, तो इसका मतलब थ्री माइनस थ्री हो जाएगा, थ्री से थ्री कम होगा, ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा जीरो। अब ध्यान देना, अगर मैं x की जगह माइनस थ्री डाल रहा हूं तो ये सेटिस्फाई कर रही है इस इक्वेशन को, तो हम कहेंगे yes, this value is satisfying. Statement नहीं बोलना, बट यहां पे सिर्फ नो नो यस यस भरना है बस।
फोर्थ वाला आप लोग मेरे साथ करिए, क्या है, x minus seven equals to one एक इक्वेशन दी है और उन्होंने बोला है x की जगह पे सेवन सब्सटीट्यूट करिए। चलिए x की जगह पे सेवन भी सब्सटीट्यूट करके देख लीजिए। अगर मैं यहाँ पे x की जगह पे सेवन सब्सटीट्यूट करता हूं तो ये हो जाएगा सेवन माइनस सेवन, और सेवन माइनस सेवन तो एक्चुअल में जीरो आना चाहिए, बट इनका वन आ रहा है, तो हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पे भी, यहाँ पे भी हम लोग लिखेंगे नो। आपको कुल मिला के आपको एलएचएस को इक्वल आरएचएस बताना है जो उन लोगों ने यहां पे आपको दिया है। इन वैल्यूज को यहां सब्सटीट्यूट करके देखना है, देखना है क्या एलएचएस आरएचएस के इक्वल आ रही है, क्योंकि इक्वालिटी का साइन लगा है, ठीक है। तो ये चीज यहां पे परफॉर्म करना है, ध्यान देना। अगर x minus seven equal to one एक इक्वेशन है हमारे सामने और x की वैल्यू अगर एट दी जाती है और इस एट को अगर मैं यहां सब्सटीट्यूट करता हूं तो एट माइनस सेवन तो वन आएगा। यस, ये तो सही आ रहा है। देखो एट माइनस सेवन, x की जगह अगर मैं एट सब्सटीट्यूट कर दूं तो एट माइनस सेवन, यस वन आ रहा है। दैट मीन्स इन्होंने सही वैल्यू दी है, ये इक्वेशन यहां सेटिस्फाई हो रही है। जब मैं x की वैल्यू यहां सब्सटीट्यूट करूंगा तो मैं यहां पे क्या लिखूंगा, यस, और यही तो हमसे पूछा था, no no yes no yes, बस यही करना है यहाँ पे। लास्ट वाला मेरे साथ करो, क्या है, five x equals to twenty five. वो बोल रहा है अगर x की वैल्यू मैं यहाँ जीरो डाल दूं, ये x है, ठीक है, अगर x की वैल्यू मैं जीरो डाल दूं तो फाइव और x आपस में लिखा है, दोनों के बीच में कोई साइन नहीं है, ध्यान देना, फाइव और x आपस में लिखा है, बीच में कोई साइन नहीं है। मैंने थ्योरी में बताया है कि जब नंबर ऑफ वेरिएबल साथ में होता है, उनके बीच में कोई साइन नहीं होता, तो हम ये मान के चलते हैं, हम क्या मैथ्स ऐसा बोलती है कि ये फाइव इंटू एक्स लिखा है, तो इसका मतलब है फाइव इंटू एक्स है, और x की वैल्यू अगर जीरो डाल दूं तो any number when multiplied with zero will always give you zero. That means यहां पे जीरो आना चाहिए था बट ट्वेंटी फाइव है, तो इसका मतलब ये गलत कंडीशन है, ये वैल्यू गलत है, ठीक है। तो हम यहां पे कहेंगे नो। कब नो बोलना है कब यस बोलना है ये पता है होना चाहिए आप लोगों को, क्लियर है। हम लोग इसमें और आगे देखते हैं, सेवेंथ पार्ट भी है इसका, चलिए इसके सेवेंथ पार्ट में क्या है वो भी देखते हैं। क्या है, five x equals to twenty five, अगर x की वैल्यू फाइव डालो तो क्या ये आंसर आ रहा है? अगर मैं यहाँ फाइव की वैल्यू, x की वैल्यू फाइव डाल देता हूं तो ध्यान देना फाइव मल्टीप्लाइड विद फाइव, यस ये ट्वेंटी फाइव देगा, और ट्वेंटी फाइव इन लोगों ने भी बोला है, मतलब एलएचएस की वैल्यू आरएचएस के बराबर आ गई, तो यस x की वैल्यू फाइव सब्सटीट्यूट करने में इस इक्वेशन में हमारा आंसर आ रहा है बच्चों, तो मैं कहूंगा यस।
क्लियर है? ध्यान ध्यान दे रहे हो सब लोग? चलो आगे ध्यान देना। 5x equals to twenty five, ठीक है, इक्वेशन अगेन दी है और इन्होंने बोला x की वैल्यू जरा माइनस फाइव सब्सटीट्यूट करो। तो आप ध्यान देना, अगर x की जगह मतलब फाइव इंटू एक्स बोला है, x की जगह अगर मैं माइनस फाइव डाल दूं तो क्या जवाब आएगा भाई? प्लस मल्टीप्लाइड विथ माइनस। पहले साइन का मल्टीप्लीकेशन करना है, थ्योरी में सिखाया है मैंने, प्लस को माइनस के साथ मल्टीप्लाई करो, सबसे पहले sign multiplication then number multiplication. तो x multiply sorry plus addition का साइन जब मल्टीप्लाई होगा नेगेटिव साइन के साथ तो ये आंसर हमारा नेगेटिव आएगा, और 5 इंटू फाइव आएगा 25, बट यहां पे तो आरएचएस की वैल्यू हमें क्या दी है 25, नेगेटिव 25 आना चाहिए, तो इसका मतलब ये वैल्यू भी गलत है, तो मैं कहूंगा नो, ये कंडीशन भी सेटिस्फाई नहीं हो रही। ध्यान दे रहे हो आप लोग, क्लियर है? एक नेक्स्ट और दिया है m divided by three, m oblique three का मतलब है m divided by three, इसका मतलब जब m divided by three करूंगा तो इन्होंने बोला एक इक्वेशन है 2, मतलब आरएचएस आनी चाहिए, वैल्यू आनी चाहिए 2। तो ध्यान देना, अगर m की वैल्यू में माइनस सिक्स डाल देता हूं, m की वैल्यू माइनस सिक्स डाल देता हूं और माइनस सिक्स को जब थ्री से डिवाइड करूंगा तो क्या आ रहा है, थ्री टू टाइम्स सिक्स आ रहा है, ठीक है। लेकिन आप जब आंसर निकालेंगे तो ये आएगा नेगेटिव टू, ठीक है, नेगेटिव इंटीजर आएगा, बट उन लोगों ने तो पॉजिटिव इंटीजर बोला है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही, यहां पे भी ये नो आएगा। क्लियर है? अगर मैं m divided by three equals to two similar equation में m की वैल्यू जीरो डाल देता हूं तो क्या होगा, ध्यान देना, अगर m की वैल्यू मैं जीरो डाल देता हूं तो एक फ्रैक्शन मिलेगा मुझे जीरो बाय थ्री, और मैंने बताया था जब मैं चैप्टर फ्रैक्शन पढ़ा रहा था कि न्यूमरेटर में कभी भी जीरो आए और डिनोमिनेटर में कोई भी दुनिया की वैल्यू हो तो आंसर हमेशा जीरो होता है। तो हमारे एलएचएस की वैल्यू, हमारे एलएचएस की वैल्यू जीरो डालने पे जीरो आ रही है, बट इनकी आरएचएस की वैल्यू टू आनी चाहिए थी। इसका मतलब ये कंडीशन भी गलत दी है, मतलब ये वैल्यू भी गलत दी है, तो मैं कहूंगा no, this is also not satisfying, क्योंकि यही तो बताना है क्या वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है, नहीं, वैल्यू सेटिस्फाई नहीं कर रही। आगे ध्यान देना, m divided by three equals to two, अगर मैं m की वैल्यू सिक्स डाल देता हूं, ध्यान देना, अगर मैं m की वैल्यू सिक्स डाल दूंगा तो हमारा जवाब आ रहा है क्या, देखिए सिक्स डिवाइडेड बाय थ्री, तो सिक्स डिवाइडेड बाय थ्री आंसर आएगा टू, तो हमारे एलएचएस क्या आया, हमारा एलएचएस आया है टू, इनका आरएचएस क्या है two, LHS equals to RHS होना चाहिए था, yes, m equals to six satisfy करवा रहा है। अगर मैं m की वैल्यू सिक्स यहां पे सब्सटीट्यूट कर देता हूं तो ये सेटिस्फाई करा रहा है, तो मैं कहूंगा यस।
बस ये करना था आपको पहले क्वेश्चन में। यस नो यस नो, आपको वैल्यूज को वहां पे इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करना था। ये क्वेश्चन आपको ये सिखा रहा था कि कैसे वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट किया जाता है और कैसे L H S equals to R H S को कैलकुलेट किया जाता है। क्लियर है बच्चों? क्वेश्चन नंबर टू पे देखिएगा क्या है। क्वेश्चन नंबर टू आपको दिया है check, check whether the value given in the brackets, ये जो ब्रैकेट्स के अंदर वैल्यू दी है n equal to one, n equal to two, n equals to minus two, p equals to one, तो ये कह रहा है जो ब्रैकेट्स में हमने वैल्यू दी है क्या ये सॉल्यूशन है टू द गिवन इक्वेशन। जो इक्वेशन आगे हमने दी है, ये जो इक्वेशन है, आपको कुल मिला के यहाँ पे n की वैल्यू फाइंड करनी है। आपकी जो n की वैल्यू आएगी वो क्या ये आ रही है, ये चेक करना है, चेक करना है। तो मैं पहला क्वेश्चन उठा रहा हूं। पहला क्वेश्चन क्या दिया है, n plus five equals to nineteen. ये एक इक्वेशन दी है हमें। N की वैल्यू कैसे निकालते हैं, मैंने बताया था जब भी कोई सी वेरिएबल की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, मतलब एक इक्वेशन में अगर सिंगल वेरिएबल है किसी एक साइड पे है तो उस वेरिएबल को वहीं छोड़ दो, n को यहीं छोड़ दो, फाइव को आप यहां पे मूव कर लो, तो क्या होगा, n equals to nineteen minus five हो जाएगा। क्लियर है? और 19 माइनस फाइव कितना होता है, n की वैल्यू क्या आएगी, n की वैल्यू 19 माइनस फाइव करूंगा तो 14 आएगी। क्लियर है? बट यहां पे n की वैल्यू वन दी है तो इसका मतलब ये वैल्यू गलत दी है, n इक्वल्स टू वन नहीं आ सकता। यही तो हमसे कहा था check whether the value given in the brackets is a solution to the given equation. तो पहले में आएगा no, no the value given in the bracket is not the solution of this. Clear है? आगे देखें, चलिए नेक्स्ट देखिएगा क्या दिया है क्वेश्चन। क्वेश्चन दिया है सेवन एन प्लस फाइव, तो seven n plus five equals to nineteen. ध्यान देना इस टर्म के साथ वेरिएबल जुड़ा हुआ है, सेवन के साथ एन है, ठीक है, इसको यहीं छोड़ दो, जहां पे वेरिएबल है उसको छोड़ दो वहीं पे, उस जिसके साथ वेरिएबल नहीं है उसको मूव कर दो। देखो 15 के साथ कोई वेरिएबल नहीं है, सॉरी 5 के साथ, तो 5 को मैं एलएचएस में मूव कर दूंगा, ठीक है, आरएचएस साइड मूव कर दूंगा, तो ये आएगा seven n is equals to nineteen minus five, और सेवन एन की वैल्यू हमारी आएगी नाइनटीन माइनस फाइव करने पे 14। अब n की वैल्यू फाइंड करनी है तो 7 के साथ n का क्या रिलेशन है सर, मल्टीप्लिकेशन है, क्योंकि जब भी कोई नंबर किसी वेरिएबल के साथ होता है और उन दोनों के बीच में कोई साइन नहीं होता, प्लस नेगेटिव डिवाइड का साइन नहीं होता, तो वहां इनटू का साइन होता है। तो इसका मतलब 7 के साथ n मल्टीप्लिकेशन में है, मैं 7 को यहां से हटाऊंगा और इसको जब दूसरे साइड पे लेके जाऊंगा तो ये हो जाएगा 14 डिवाइडेड बाय 7, और 14 डिवाइडेड बाय 7 का मतलब होता है 2। दैट मींस सर n की वैल्यू आई है 2। अब देखो ब्रैकेट में क्या दी है, n की वैल्यू यहां पे दी है माइनस टू।
N की वैल्यू दी है माइनस टू, हमारा कितना आ रहा है टू, इसका मतलब यहां पे भी नो आएगा। क्लियर है? No, the value given in the brackets is not satisfying this. ठीक है, वो सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा, चेक करना था तो चेक नहीं हो पा रहा है, गलत वैल्यू दी है, ब्रैकेट वाली वैल्यू गलत है। समझ आ रहा है? थर्ड पार्ट देखते हैं इसमें। थर्ड में क्या दिया है, seven n plus five equals to nineteen, similar equation दी है, बट यहां पे n की वैल्यू इन्होंने टू दे दी। मैं इसको लिखे रहने देता हूं। अब यहां पे n की वैल्यू टू में अगर लेके चलूं, ध्यान देना, अगर n की वैल्यू में टू डाल दूं, अभी मैंने n की वैल्यू टू मत डालो, आप सॉल्व करो, चलो ध्यान देना, n की वैल्यू टू यहां पे आ रही है ना, n की वैल्यू टू, अगर इस इक्वेशन को सॉल्व कर रहा था, फिर से करके दिखाऊं, चलो देखना, seven n plus five equals to nineteen, क्या करना था, फाइव को उधर ले जाओ तो क्या होगा, seven n equals to nineteen minus five, और नाइनटीन माइनस फाइव होता है फोर्टीन, सेवन एन की वैल्यू आई फोर्टीन, एन की वैल्यू आ रही है टू। अब ब्रैकेट में भी दिया है एन की वैल्यू टू, इसका मतलब यस, यहां पे जो ब्रैकेट में दी है वैल्यू ये सेटिस्फाई कर रही है इस इक्वेशन को। ठीक है, यहां पे दोनों केस में नो नो था, यहां पे यस है। समझ आ रहा है? आगे ध्यान देना, थर्ड में four p minus three equals to thirteen, four p minus three equals to thirteen, चलो सॉल्व करके देखते हैं इसको, पूरा बोर्ड ही क्लियर करके इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जहां पे अभिषेक सर आपने बताया जिसके साथ भी p है उसको वहीं छोड़ दो, इसके साथ p है छोड़ दिया, माइनस थ्री के साथ कोई वेरिएबल नहीं है, माइनस थ्री को थर्टीन के पास ले जाओ, तो क्योंकि माइनस थ्री उधर मूव कर रहा है तो ये हो जाएगा प्लस थ्री, क्लियर है? और ये आ जाएगा four p is equals to sixteen. अब मुझे p की वैल्यू निकालनी है तो p की वैल्यू क्या आएगी, सिक्सटीन बाय फोर, और सिक्सटीन बाय फोर का मतलब होता है फोर, दैट मीन्स p की वैल्यू फोर आ गई। और यहां पे हमें ब्रैकेट में क्या दिया था, p इक्वल्स टू वन, इसका मतलब ये ब्रैकेट में दी हुई वैल्यू गलत है, ये ये नहीं आना चाहिए था बट ये आना चाहिए था। समझ आ रहा है कैसे सॉल्व करना है, कैसे बताना है? ठीक है, तो आपसे कहा था check whether the value given in the brackets is a solution to the given equation. आप कहेंगे the value given in the bracket is not a solution of a equation, of a given equation. एक स्टेटमेंट लिखना है, उन्होंने आपसे एक स्टेटमेंट पूछा, आपको एक स्टेटमेंट में जवाब देना है। यह था क्वेश्चन नंबर टू, एक्सरसाइज 4.1 इस चैप्टर में, ठीक है, एनसीईआरटी का। आगे ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोला है, solve the following equations by trial and error method. अब समझ नहीं, कुछ नहीं है trial and error method. Sir आपने थ्योरी में तो कहीं पढ़ाया नहीं ट्रायल एंड एरर मेथड, तो ट्रायल एंड एरर मेथड कुछ नहीं, जो अभी तक आप दो क्वेश्चंस में करते हुए आ रहे हो, ये जो आपने क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर वन में किया, ये ये है trial and error method. Try करो, और एरर आ रहा है तो नेक्स्ट ट्राई करो, फिर से ट्राई करो, फिर एरर आ रहा है तो फिर से ट्राई करो। यही है ट्रायल एंड एरर मेथड। मैं बताता हूं कैसे करना है, इस पे ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में उन्होंने कहा इस मेथड का यूज करके आप p की वैल्यू बताओ, ठीक है। अब p की वैल्यू नहीं, उन्होंने बोला है कि ट्रायल एंड एरर मेथड से जो p की वैल्यू निकलेगी वो कैसे, ट्रायल एंड एरर मेथड को यूज कैसे करना है वो ध्यान देना। इसमें क्या करना है, हम लेंगे if p equals to one, हम ऐसे ट्राई करेंगे, बार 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 ट्राई करेंगे, हम p की कुछ वैल्यूज डाल के देखेंगे। देखो यहां पे अगर मैं p की वैल्यू वन डाल दूं तो LHS क्या हो जाएगा, LHS हो जाएगा, LHS क्या दिया है, LHS दिया है सर फाइव पी प्लस टू। तो अगर सर p की वैल्यू हम वन डाल देंगे तो फाइव इंटू वन होता है फाइव, और फाइव प्लस टू की वैल्यू आती है सेवन। और RHS हमें क्योंकि सेवनटीन दिया है, तो RHS क्योंकि हमें सेवनटीन दिया है तो इसका मतलब जो LHS है ये RHS को सेटिस्फाई नहीं करा रहा, नॉट इक्वल टू का साइन है ये। जब आप इक्वलिटी का साइन लगा के बीच में से काट देते हैं, इसको ध्यान देना, जब मैं इक्वलिटी का साइन लगा के बीच में से काट दूंगा तो मैं इसको कहूंगा नॉट इक्वल टू। यहां पे ध्यान देना LHS is not equals to RHS। तो पहला एरर हुआ हमारा, ठीक है, हमने ट्राई किया एरर हुआ। अब फिर से मैं एक वैल्यू डालूंगा, ये यही करना है बस इसमें, ये एक्चुअल में तुम्हें सिखा रहा है। इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में नहीं देखने को मिलेंगे। ट्रायल एंड एरर मेथड आपको पता होना चाहिए क्या होता है। ट्राई करो, गलती हो तो फिर से ट्राई करो, जितनी बार आप ट्राई करोगे गलती सुधरती हुई जाएगी, ठीक है। ध्यान देना, यहाँ पे p इक्वल्स टू वन लिया, अगर अब मैं बोलता हूं p की वैल्यू टू ले लो, p की वैल्यू टू ले लो, तो यहां पे डाल के देखो LHS क्या है, LHS है हमारा फाइव पी प्लस टू। अब p की वैल्यू टू डालो तो फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा टेन, टेन प्लस टू कितना आया ट्वेल्व। RHS कितना दिया था, RHS तो दिया था सेवनटीन। इसका मतलब again LHS is not equals to RHS। एक और हमारा ट्राई एरर में आ गया, ठीक है, हमारा जो ट्रायल था ये एक एरर हो गया। अब ध्यान देना, फिर से हम ट्राई करेंगे। If p is equals to three, अगर p की वैल्यू थ्री होगी, डालो फिर से, LHS क्या हो जाएगा, इस केस में तुम्हारा LHS हो जाएगा फाइव पी प्लस टू जो दिया हुआ है, five P, five P plus two, P की जगह पे थ्री डाला तो ये हो जाएगा फिफ्टीन प्लस टू मतलब सेवनटीन, और RHS भी क्योंकि हमें सेवनटीन दिया है, इसका मतलब LHS is equals to RHS, और मैं कहूंगा P is equals to, P is equals to three।
तो ट्रायल एंड एरर से मेरा आंसर आ गया जिसने एलएचएस और आरएचएस को सेटिस्फाई करवाया। इसको आप कॉपी कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट वाला भी मैं ऐसे करके दिखाता हूं, यही है ट्रायल एंड एरर मेथड, और कुछ नहीं है। ट्राई करो, एरर आए नेक्स्ट ट्राई करो, ट्राई करो, एरर आए फिर नेक्स्ट ट्राई करो। तो हमें बार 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 ऐसे वैल्यूज को डाल के देखना है। थोड़ी मेहनत लगेगी इस मेथड में, लेकिन तुम्हें समझ आ जाएगा कि कैसे वैल्यूज को सब्सटीट्यूट करते हैं, कैसे एलएचएस और कैसे आरएचएस को सॉल्व करते हैं। आगे बहुत हेल्प होने वाली है, जब हमारे सामने बड़ी इक्वेशन आएगी उसको कैसे सॉल्व करना है, यही उसका बेस है। तो अभी हमारी नींव बनती जा रही है, हमारे बेस बन रहा है, ध्यान देना, ठीक है। क्लियर कर दूं? चलिए नेक्स्ट क्या दिया है, थ्री एम माइनस फोर्टीन। तो देखना हमारा एलएचएस क्या दिया है, हमारा एलएचएस दिया है three m minus fourteen. If m is equals to one, अगर मैं एम वन ले लूं तो ये वैल्यू हो जाएगी three into one minus fourteen, और थ्री इंटू वन होता है थ्री, थ्री माइनस फोर्टीन होता है माइनस इलेवन, ठीक है ना, नेगेटिव में आएगी value, three minus fourteen is minus eleven. लेकिन हमारा आरएचएस क्या दिया हुआ है, इस केस में हमारा आरएचएस उन लोगों ने दिया है four, that means LHS is not equals to RHS. हो गया, ट्राई किया, एरर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट ट्राई करते हैं, ध्यान देना, अगर मैं m की वैल्यू टू ले लूं तो इस केस में एलएचएस क्या हो जाएगा, इस केस इस केस में होगा three into two minus fourteen, तो ये हो जाएगा सिक्स माइनस फोर्टीन। अब सिक्स माइनस फोर्टीन कितना होता है, अगेन आंसर नेगेटिव में आएगा, ये आएगा माइनस एट, माइनस एट ही होगा ना। और आरएचएस क्या होगा, आरएचएस होगा नहीं, आरएचएस दिया हुआ है, आरएचएस कितना दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है। That means again LHS is not equals to RHS. Clear है? फिर से एक ट्राई करेंगे, चलो यहां पे कर लेते हैं, ये जगह मेरे पास खाली है, ध्यान देना। अगर m की वैल्यू मैं थ्री डाल दूं, m की वैल्यू थ्री डाल दो, क्या होगा, एलएचएस हमारा हो जाएगा थ्री इंटू थ्री माइनस फोर्टीन, तो नाइन माइनस फोर्टीन आएगा। अब नाइन माइनस फोर्टीन का मतलब क्या, माइनस फाइव, बट आरएचएस तो हमारा क्या दिया है, फोर। अगेन यहां पे मैंने जो ट्राई किया वो फेल हो गया, मैं लिखूंगा LHS is not equals to RHS. Sir कब तक करोगे? तब तक करूंगा जब तक m की वैल्यू मेरे ये सेटिस्फाई ना करवा दे कि LHS equals to RHS, तब तक ट्राई करूंगा मैं। तो बार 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 ट्राई करना है। चलो ये जगह भी खाली है, इसको भी देख लेते हैं। अगर m की वैल्यू अभी मैंने थ्री ली थी, एक डिजिट ऊपर बढ़ा दो, m की वैल्यू अगर मैं फोर ले लेता हूं तो एलएचएस मेरा क्या हो जाएगा, ध्यान देना, एलएचएस की वैल्यू हो जाएगी three into four, three into four minus fourteen, ये होगा twelve minus fourteen. Twelve minus fourteen का मतलब क्या सर, इसका मतलब है माइनस टू। अगेन यहां पे आरएचएस हमें दिया था सर फोर, तो फिर से सर एलएचएस आरएचएस के बराबर नहीं आया।
अब क्या करेंगे सर, एक और ट्राई करूंगा, एक और ट्राई करते हैं, यहां पे कर लेते हैं, इसके नीचे लाइन खींच लेते हैं, m इक्वल्स टू फाइव ले लीजिए, वन ले लिया, वन ले लिया, टू ले लिया, थ्री ले लिया, फोर ले लिया। अब m इक्वल्स टू फाइव लेके करो, देखो क्या है, एल एच एस क्या हो जाएगा, इस केस में थ्री इंटू फाइव आएगा और माइनस आगे क्या दिया था, three into five minus fourteen दिया था, ये लो, तो ये आ जाएगा fifteen minus fourteen. Fifteen minus fourteen कितना होता है, ये होता है सर वन, बट आर एच एस तो सर यहां पे भी फोर नहीं आ रहा, तो फिर से मैं लिखूंगा क्या कि L H S is not equals to R H S. अब क्या करेंगे सर, फिर से एक वैल्यू ऊपर लूंगा, m इक्वल्स टू सिक्स डाल लेता हूं। हारना नहीं है, थकना नहीं है, यही मेथड है, यही है ट्रायल एंड एरर मेथड, और कुछ नहीं है, ठीक है। अब m इक्वल्स टू सिक्स लेके देखो एल एच एस क्या हो जाएगा, एल एच एस हो जाएगा थ्री इंटू सिक्स, तो थ्री इंटू सिक्स माइनस फोर्टीन, और थ्री इंटू सिक्स कितना होता है, ये होता है सर एटीन माइनस फोर्टीन, और एटीन माइनस फोर्टीन आप देखना फोर आ गया। आर एच एस भी तुम्हें कितना दिया था, आर एच एस भी तो तुम्हें फोर ही दिया है। इसका मतलब क्या इस केस में मैं बोल सकता हूं L H S is equals to R H S? Yes. इसका मतलब मेरा आंसर क्या है, आंसर है m इक्वल्स टू सिक्स। सर आगे के सारे क्वेश्चंस में ऐसा ही करना है? नहीं करना, ट्रायल एंड एरर मेथड से नहीं करना, ठीक है। हमें बार बार ट्राई करके एरर नहीं निकालते हुए आगे सॉल्व करना, ये सिर्फ आपको सिखाने के लिए मेथड दिया है, क्लियर है। तो इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर थ्री में मैंने दो पार्ट आपको करके दिए, इसके आगे और दो पार्ट हैं, ठीक है, वो आप लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। आगे ध्यान देना, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में सॉल्व करवा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या है, ये दिया है कि इक्वेशंस बनाइए, आपको स्टेटमेंट दी हुई है। थ्योरी में हमने पढ़ा कि कोई अगर मुझे वर्बल स्टेटमेंट दी जाती है तो मैं कैसे उसको एल्जेब्रिक इक्वेशन में चेंज करता हूं, या मुझे जब एल्जेब्रिक इक्वेशन दी जाती है उसको कैसे मैं वर्बल स्टेटमेंट में चेंज करता हूं। तो यहां पे ध्यान देना, तुम्हें सिंपली एक वर्बल स्टेटमेंट दी है, हमें सिंपल इक्वेशन में उसको कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो क्या है, the sum of numbers x and four is nine. Simple सी बात है, एकदम इजी है, इसलिए तो चैप्टर का नाम ही सिंपल इक्वेशन है। क्या है, इंग्लिश टू हिंदी कन्वर्ट करो, क्या होगा, सम, सम का मतलब होता है प्लस, ठीक है, ऑफ नंबर्स, नंबर्स तुम्हें दिए एक्स और चार, मतलब एक्स और फोर का जो सम है, इसका मतलब ध्यान रखना हमेशा Maths में, इसका मतलब होता है इक्वल्स टू का साइन। तो वो कह रहा है जब मैं एक्स को प्लस करूंगा फोर के साथ तो वो होगा नाइन, बन गई इक्वेशन।
यही था बस, एक स्टेटमेंट को मैंने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में चेंज कर दिया। आगे ध्यान देना, टू सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम वाई, मतलब फ्रॉम मतलब इस चीज पे ध्यान देना, कई बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं सब्ट्रैक्शन की इक्वेशन बनाते समय। फ्रॉम का मतलब होता है उसमें से, किसमें से, y में से। इसकी हिंदी देखना, जब मैं टू को सब्ट्रैक्ट करूंगा y में से, तो y में से मतलब y आगे आएगा और y में से जो सब्ट्रैक्ट करना है वहां आएगा y minus two, तो ये आ जाएगा y minus two, इसका मतलब इक्वल टू का साइन एट, ये बन गई इसकी इक्वेशन। आगे ध्यान देना, ten times a is ten, ten times maths में टाइम्स का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। नोट कर लीजिए कहीं पे ये सारी चीजें, छोटी छोटी चीजें हैं जो आप लोग भूल मत जाना। ऐसे टाइम्स का मतलब होता है मल्टीप्लाई का साइन, यहाँ पे साइन मत बनाना, यहाँ पे तुम लिख लो टाइम्स का मतलब मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लाई का साइन लगाना है। तो इन्होंने क्या बोला, टेन टाइम्स, टेन टाइम्स का मतलब टेन टाइम्स का मतलब मल्टीप्लिकेशन, टेन टाइम्स ए, ए को जब मैं दस बार मल्टीप्लाई करूंगा तो आंसर आएगा सेवेंटी। ये इक्वेशन है, ठीक है, ये मैंने फॉर्म कर दी, बस हमें एक वर्बल स्टेटमेंट दिया था, हमने उसको एल्जेब्रिक स्टेटमेंट में चेंज किया और कुछ नहीं किया। आगे ध्यान देना, द नंबर बी, एक नंबर है बी डिवाइडेड बाय फाइव, जब उसको फाइव से डिवाइड करूंगा, बाय का मतलब से, यहां पे जब डिवाइडेड के केस में बात करता हूं तो बाय का मतलब से, मतलब जब x को डिवाइड करूंगा पांच से, फाइव से, तो x divided by five gives is और गिव्स, ये इज और गिव्स ये लिख लीजिए, दोनों का मतलब इक्वल टू का साइन है सिक्स। क्लियर है? आगे ध्यान देना लास्ट वाला, थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ लास्ट में क्या है, टी एच है। हमने एक्सपेंशन फॉर्म देखा था जब हम डेसिमल पढ़ रहे थे, ठीक है, उसमें एक्सपेंशन फॉर्म थो कब लगता है, टी एच, तो वो जब अपॉन में चीज आती है, प्लेसेस याद है ना, unit place, tens place, hundreds place, और जब डेसिमल के इस साइड मूव करते हैं तो टेंथ प्लेस, हंड्रेड्थ प्लेस, तो उसमें जो टेंथ प्लेस और हंड्रेड्थ प्लेस होती है वहां डिवीजन में चीज चली जाती है, यहां पे भी वही है। थ्री फोर्थ का मतलब three by four, three fourth of का मतलब मल्टीप्लिकेशन, किसका, टी का। जब टी का मैं थ्री बाय फोर्थ करूंगा तो ये मुझे देगा फिफ्टीन, ये है। तो ये मैंने आपके सामने चार पांच इक्वेशन बना के दी हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच इक्वेशन बना के दी हैं। फोर्थ क्वेश्चन का मैंने जवाब दिया। ऐसे और भी आप क्वेश्चंस को ट्राई करिए, ठीक है। आगे ध्यान देते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है।
अच्छा अभी और स्टेटमेंट्स हैं हमारे पास, चलिए अब आप मेरे साथ बताइए क्या होगा। सेवन टाइम्स एम, टाइम्स का मतलब अभी बताया, तो क्या मैं ऐसा लिख दूं seven times m plus, directly word plus बोला है, plus seven gets you, gets you gives is, हमने तीन वर्ड देख लिए, गेट्स यू 77 हो गया। इतना आसान है, बहुत सिंपल है, इसलिए चैप्टर का नाम ही सिंपल दिया है, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग बताइए, वन फोर्थ, अगेन अभी पीछे हमने देखा थ्री फोर्थ, वन फोर्थ, तो मतलब ये हो गया वन फोर्थ, ऑफ का मतलब मल्टीप्लीकेशन, अ नंबर एक्स, कोई एक नंबर है एक्स, ठीक है, उस एक्स का जब मैं वन बाय फोर्थ करूंगा, minus four, minus four gives four. ये इक्वेशन समझ आ रही है, क्लियर है? मैं और क्लियर लिखूं, देखिए और क्लियर लिख देता हूं। ये कह रहा है one by fourth of a number x minus four gives four, ये है इक्वेशन। ध्यान देना। Next, if you take away six, अगर आप सिक्स को ले लें, टेक अवे हटा दें, अवे मतलब किसी को दिया है उससे वापस ले लें, तो मैंने अगर आपको दस टॉफी दी और आपसे दो ले ली, तो इसका मतलब आपके पास आठ बचेंगी, सब्ट्रैक्ट करोगे ना टेन माइनस टू, तो वही है ये चीज। If you take away six from six times y, देखना यहां पे दो स्टेटमेंट का कॉम्बिनेशन है, फिर कॉमा है, ठीक है, तो दो चीजें बोली है एक ही स्टेटमेंट के अंदर। वो कह रहा है फ्रॉम सिक्स टाइम्स वाई, मतलब सिक्स टाइम्स वाई में से अगर मैं सिक्स ले लूं, ध्यान देना, सिक्स वाई में से अगर मैं सिक्स ले लूं, ठीक है, if you take away six from six minus y you get sixty. इतना इजी, ध्यान दो। इफ यू ऐड थ्री, अगर आप तीन को ऐड कर दें to one third of z, देखना वन थर्ड ऑफ जेड, तो यहां पे वन बाय थ्री इंटू हो रहा है जेड के साथ, क्योंकि वर्ड ऑफ यूज किया है और ऑफ का मतलब मैंने अभी बताया मल्टीप्लीकेशन, ठीक है, तो one by three of z, of मतलब मल्टीप्लीकेशन, इसमें से इसको अगर इस चीज को टू, टू लिखा है यहाँ पे वर्ड टू, इससे टू का मतलब से, ठीक है, तो वन बाय थ्री जेड को अगर मैं थ्री से ऐड करूं तो हमें थर्टी मिलेगा। क्लियर है बच्चों? तो यहां तक मुझे लगता है आपको ये समझ आ गया होगा कि कैसे स्टेटमेंट को एल्जेब्रिक स्टेटमेंट में चेंज करना है, ठीक है। हम अब इसका उल्टा देखते हैं, अब इनवर्स देखते हैं। अब हमारे सामने इक्वेशन होगी, हम उसको स्टेटमेंट में चेंज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखना, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव, अच्छा वो नेक्स्ट है ना, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वो तब अपन करते हैं।
इसको देखना, इक्वेशन दी है और इसको चेंज करना है। क्या करना है, P, P plus four equals to fifteen लिखा है। आपको क्या करना है, इस इक्वेशन को स्टेटमेंट फॉर्म में बताना है। तो क्या मैं ऐसा बोल दूं, P plus four का मतलब क्या, P एक नंबर है, ठीक है, उसमें मैंने फोर ऐड किया तो फिफ्टीन आया। क्या मैं इसको इंग्लिश में ऐसा बोल सकता हूं कि a number, a number P added to four is fifteen. A number P added to four is fifteen. आप अपने वर्ड्स में भी कुछ और भी बोल सकते हैं अगर आपको समझ आ रही है तो। तो हमें स्टेटमेंट में बोलना आना चाहिए कि क्या हुआ है। एक नंबर है P, उसको जब मैं एडेड करूंगा फोर के साथ वो हमें फिफ्टीन देगा। ठीक है, आप इसको दूसरे तरीके से भी बोल के देख लो कि when four is added to a number it gives fifteen. ठीक है, ऐसा भी बोल सकते हो। तो ये एक इंग्लिश है, सिंपल एक स्टेटमेंट में बोलना है। ऐसे यहाँ पे m minus seven equals to three, इस केस में मैं क्या बोलूंगा, सेकंड वाले केस में क्या मैं ऐसा बोल दूं कि a number seven subtracted from m, a number seven subtracted from m gives three, note कर लीजिए। ठीक है, ऐसे यहां पे दिए two m multiply, two m equals to seven, two m equals to seven का मतलब क्या होता है, m के साथ टू मल्टीप्लाई हुआ है तो m कितनी बार है, तो मतलब m इंटू m हुआ टू एम है, m प्लस m भी बोल सकते हो। तो क्या मैं ऐसा बोल दूं इसको टू टाइम्स टू, टू एक नंबर हो गया टाइम्स m, तो ऐसा देखिए ऐसा भी इसको बोल सकते हैं टू टाइम्स m गिव्स सेवन। ये स्टेटमेंट समझ आया आप लोगों को? आगे देखना, ये एक स्टेटमेंट दिया m divided by five equals to three, divided by five है तो क्या मैं ऐसे बोल दूं one by fifth, one by fifth या वन फिफ्थ ऑफ m। ध्यान देना इस स्टेटमेंट के लिए मैं यहां पे लिख देता हूं वन फिफ्थ और वन फिफ्थ, ये लिखने का तरीका one fifth, one by five, one by five, m by five में से मैंने वन बाय फाइव एक नंबर को अलग कर दिया, तो one fifth, one fifth of multiplication m is three.
क्लियर है बच्चों? तो ये चार स्टेटमेंट मैंने लिख के दिए हैं आप लोगों को। ये एक वर्बल स्टेटमेंट्स मैंने बना दिया, मैंने एल्जेब्रिक स्टेटमेंट को वर्बल स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना आप लोगों को बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में set up an equation in the following cases. अब देखो आपको फिर से स्टेटमेंट दिए हैं, बड़े बड़े स्टेटमेंट दिए हैं, इससे आपको इक्वेशन फॉर्म करनी है। कैसे करोगे ध्यान देना। क्या बोला है, इरफान, किसी का नाम दिया है, Irfan says that he has seven marbles. Irfan ने बताया कि मेरे पास सेवन मार्बल्स हैं, मोर देन फाइव टाइम्स ज्यादा है, ठीक है, मेरे पास सात मार्बल। इरफान क्या कह रहा है, मेरे पास जो सात मार्बल हैं वो ज्यादा है five times of the marbles Parmeet has. अगर परमीत के पास जितने मार्बल हैं, उसने कहा परमीत के पास जितने मार्बल हैं उन मार्बल से अगर उन मार्बल का भी मैं फाइव टाइम्स कर दूं, ठीक है, वो जो फिगर आएगा उससे भी मेरे पास सात ज्यादा है, सेवन ज्यादा है, ठीक है। इरफान हैज 37 मार्बल्स, और इरफान ने एक फिगर भी बता दिया इस क्वेश्चन में कि इरफान के पास 37 इन ऑल मार्बल्स है। टोटल कितने मार्बल्स हैं? 37। एक हमें हिंट दी है इस क्वेश्चन के अंदर, आप अपने एनसीईआरटी बुक में देखना, ब्रैकेट के अंदर हिंट दी हुई है। क्या बोला उन्होंने? Take M to be the number of Parmeet's marble. आपको जो भी इक्वेशन बनानी है उस इक्वेशन में ये ध्यान रखना है कि जो वेरिएबल है वो m है, और वो m क्या डिनोट कर रहा है, वो ये डिनोट कर रहा है कि परमीत के पास जो मार्बल्स हैं वो m नंबर है, ठीक है। तो क्या इसमें मैं बोल दूं कि परमीत के पास अगर m नंबर ऑफ मार्बल्स हैं, अगर m नंबर, m नंबर मतलब कोई नंबर है, मुझे नहीं पता वो कितना है, ठीक है, m लिया मैंने, उसको कोई वेरिएबल लिया है, तो परमीत के पास अगर m है तो इन्होंने क्या बोला है कि इरफान कह रहा है that he has seven marbles, Irfan के पास इन ऑल टोटल 37 मार्बल्स हैं। तो देखना इरफान के पास अगर इन ऑल 37 मार्बल्स हैं तो इरफान की इक्वेशन फॉर्म करनी है यहाँ पे। इरफान का टोटल नंबर ऑफ फिगर दिया हुआ है, टोटल, टोटल कितने मार्बल है इरफान के पास? 37। कैसे आए होंगे 37? जब उसने स्टेटमेंट बोला होगा। क्या है वो statement? 7 marbles more than, more का मतलब होता है यहाँ पे प्लस, तो एक प्लस का साइन भी आएगा और सात प्लस होगा यहाँ पे, सेवन मोर किसमें? Then five times the marble Parmeet has. Parmeet के पास जो मार्बल है वो एम है, एम का जब मैं सेवन टाइम्स कर दूंगा, ये स्टेटमेंट इरफान ने बोला है, ये पूरा स्टेटमेंट इरफान ने बोला है, जब मैं परमीत के मार्बल्स का भी सात गुना कर दूं, सेवन टाइम्स कर दूं, ठीक है, और उसमें जब सात ऐड करूं तो मेरे पास टोटल नंबर ऑफ जो मार्बल्स हैं वो थर्टी सेवन आएंगे। ये है इसकी इक्वेशन। सॉल्व नहीं करना अभी, सिर्फ एक इक्वेशन फॉर्म करनी है। उन्होंने कहा है सिर्फ एक इक्वेशन फॉर्म करो, तो हमने एक इक्वेशन बना के बता दी। क्लियर है? ऐसे ही इसमें सेकंड वाले में क्या बोला, लक्ष्मी's फादर इज 49 इयर्स, यही दिया है इसमें। अब देखना लक्ष्मी's फादर इज 49 इयर्स ओल्ड का मतलब कि लक्ष्मी के जो पिताजी हैं वो 49 इयर्स ऊपर है, ओल्ड है मतलब ज्यादा है, ठीक है, सॉरी 49 इयर्स के हैं, ये क्लियर स्टेटमेंट है, फुल स्टॉप लगा हुआ है, ठीक है, ये क्लियर स्टेटमेंट है। यहां समझना लक्ष्मी के पिताजी 49 इयर्स के हैं, तो मैं कहूंगा कि लक्ष्मी के पिताजी 49 इयर्स के हैं। जिसका क्लियर व्यू दिया है, क्लियर स्टेटमेंट दिया है, उसको इक्वल टू लिख दो। जैसे यहां मैंने बताया था इरफान हैज 37 मार्बल्स, तो हमने क्लियरली 37 लिख दिया था। यहां पे क्लियरली बोला है लक्ष्मी के पिताजी की एज 49 लिख दिया। आगे ध्यान देना, he is 4 years older than, वो 4 साल बड़े हैं, ओल्डर का मतलब बड़े, तो वो 4 साल बड़े हैं किससे, 3 टाइम्स। 3 टाइम्स का मतलब होता है 3 मल्टीप्लाइड विथ लक्ष्मीज एज, और यहां पे हमें बोला है लक्ष्मीज की एज को y मानो, तो क्या मैं 3 इंटू वाई बोल दूं, ऐसे लिख देते हैं अपन कि भाई 3y ये लक्ष्मी की एज है, और लक्ष्मी की एज से जो स्टेटमेंट के उल्टे साइड चलूं तो 3 times of Lakshmi age, 3 times of Lakshmi age, ठीक है, वो ज्यादा है उससे भी 4 साल, तो प्लस 4, मतलब लक्ष्मी का अगर मैं 3 गुना कर दूं, लक्ष्मी की एज का 3 गुना कर दूं, उसमें भी 4 ऐड कर दूं, तो वो बना रहा है 49। ये बन गई इक्वेशन। ये काम करना है इसमें, और इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, इनको हम कहते हैं वर्ड प्रॉब्लम्स। हमें इक्वेशन फॉर्म करनी है, फिर वहां से वेरिएबल की वैल्यू ढूंढनी है, ठीक है। इसमें और आगे दो पार्ट है, उनको भी देख लेते हैं वो क्या है। चलिए वो क्या दिया है, ये थर्ड वाला देखना। The teacher tells the class that the highest marks obtained by a student in her class is. एक टीचर ने बच्चों को बताया कि मेरी क्लास में जिसके हाईएस्ट मार्क्स आए हैं, ठीक है, वो twice the lowest marks plus 7, जिसके सबसे कम मार्क्स हैं उसका अगर मैं 2 गुना कर दूं, जिसके सबसे कम है, एक टीचर बच्चों से बोल रही है, क्या बोल रही है, एक हिंट दे रही है कि जिसके ज्यादा मार्क्स हैं, ठीक है, वो ज्यादा मार्क्स किसके बराबर हैं, तो देखना हाईएस्ट मार्क्स क्लियरली बोला, एक स्टेटमेंट दिया है, हाईएस्ट मार्क्स कितने, 87, तो मैं यहां पे लिख लेता हूं 87। अब उन्होंने बोला ये जो हाईएस्ट मार्क्स आए हैं ये इक्वल्स हैं, किसके इक्वल्स हैं, जिसके सबसे कम मार्क्स हैं उसके मार्क्स को अगर मैं 2 टाइम्स कर दूं, ट्वाइस, 2 टाइम्स कर दूं, ट्वाइस का मतलब होता है 2 टाइम्स, अगर मैं सबसे लोएस्ट मार्क में ट्वाइस कर दूं और उस ट्वाइस करने के बाद भी उसमें अगर प्लस 7 कर दूं, ठीक है, तो ये 87 आएगा। और इन्होंने एक हिंट दी है, मतलब एक स्टेटमेंट और बोला नीचे ब्रैकेट में, take the lowest score be L, तो मैं लोएस्ट स्कोर एल ले लेता हूं, जिसका भी लोएस्ट स्कोर है, अगर मैं उसको ट्वाइस कर दूं तो ये हो जाएगा 2L, ठीक है, और इसमें भी अगर मैं ऐड कर दूं 7 को तो ये हाईएस्ट मार्क्स आएंगे। इतना इजी है इसको करना, क्लियर है बच्चों। नेक्स्ट देखिएगा, इन एन आइसोसेलेस ट्रायंगल। अब आप लोग आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, ट्रायंगल्स के चैप्टर्स में आप देखिएगा, थ्योरी है उसमें, थ्योरी में मैंने बताया आइसोसेलेस ट्रायंगल उसको बोलते हैं ऐसा ट्रायंगल जिसके दो साइड इक्वल है, ये आइसोसेलेस है, ठीक है, जिसके कोई भी दो साइड आपस में इक्वल होते हैं वो आइसोसेलेस ट्रायंगल। तो in an isosceles triangle the vertex angle, ठीक है, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल में जो वर्टेक्स एंगल है, ठीक है, is twice either base angle, ठीक है, किसी एक भी बेस एंगल, ये दोनों बेस एंगल कहलाते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल के अंदर, और जब ये दोनों बेस एंगल होंगे तो ये वर्टेक्स एंगल कहलाएगा। तो उसने बोला है जो वर्टेक्स एंगल है वो ट्वाइस है ईदर बेस एंगल, किसी भी एक बेस एंगल, किसी भी एक बेस एंगल को उठा लो, तो कोई भी एक बेस एंगल को ये बोल रहे हैं, कुछ लेने को बोल रहे हैं क्या, हाँ बी डिग्रीज, तो मैं किसी भी एक बेस एंगल को बी डिग्री मान लेता हूं, ठीक है। वो कह रहे हैं कि जो वर्टेक्स एंगल है वो किसी भी एक बेस एंगल का दो गुना है, ठीक है, ट्वाइस है, तो ये इसका मतलब टू बी होगा, यही दिया है। आगे remember that the sum of angles of a triangle is 180 degrees. ये आप अगर मेरे थ्योरी वाले लेक्चर में जाएंगे जहां पे मैंने ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ाया है, वहां पे मैंने बताया है कि जो इंटीरियर एंगल्स होते हैं ट्रायंगल के अंदर वो 180 डिग्रीज के होते हैं, ठीक है। तो इंटीरियर एंगल जो है ट्रायंगल के, अगर उन तीनों एंगल्स का मैं सम कर दूं तो उन तीनों एंगल्स का जो सम है वो 180 डिग्रीज के बराबर होगा। तो अगर उन्होंने कहा है कोई एक बेस एंगल बी लेना है तो इसका मतलब ये दूसरा बेस एंगल भी बी होगा, ठीक है। हमेशा याद रखना आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड इक्वल होती हैं और बेस एंगल्स इक्वल होते हैं, तो ये दोनों बेस एंगल भी इक्वल है, तो ये बी, ये बी और ये टू बी हो जाएगा। क्लियर है? तो इसकी इक्वेशन कैसे फॉर्म करनी है, ये तो ड्राइंग से मैंने समझाया। इसकी इक्वेशन क्या होगी, इसकी इक्वेशन होगी बी प्लस बी, ये मैंने बी लिखा है, कर्सिव में लिख देता हूं, b plus b plus two b is equals to 180 degree, क्योंकि मुझे यहां पे इन्होंने एक स्टेटमेंट बोला है ब्रैकेट के अंदर, ठीक है, ये एक तरह का हिंट था कि आप जो भी इक्वेशन फॉर्म करेंगे इसको अपने ध्यान में रखना कि अगर मैं तीनों एंगल्स का सम करूंगा तो 180 डिग्री होगा। तो ये इक्वेशन फॉर्म हो गई है। बस इस तरीके से आपको कुछ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है आगे की एक्सरसाइज में। तो यहां पे हमने आज देखा एक्सरसाइज 4.1 को कैसे सॉल्व करना है। ये था लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का जो मैंने यहाँ पे अटेम्प्ट किया, आप लोगों को बताया कि चलिए पहले क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन क्या है, give first the step you will use to separate the variable and then solve the equation. वो कह रहा है कि हमें पहली वो स्टेप बताइए जिससे आप सेपरेशन, मतलब आप वेरिएबल को सेपरेट करेंगे, ठीक है। वो क्या बोल रहा है, पहली स्टेप बताइए जो आप यूज करेंगे सेपरेट करने के लिए वेरिएबल को, और फिर इक्वेशन को सॉल्व करके उसकी वैल्यू भी बताइए। तो बच्चों यहाँ पे चीज समझना तुम्हें करना क्या है। यहाँ पे तुम्हें जो इक्वेशन दी है वो दी है x minus one equals to zero.
मेरी बात समझना, जिस भी साइड में देखो दो साइड होती हैं, एक एलएचएस साइड होती है, एक आरएचएस साइड होती है। ये जो एलएचएस साइड है, इस एलएचएस साइड में वेरिएबल है एक्स और मुझे वही एक्स कैलकुलेट करना है। मेरा विजुअल मतलब हमें क्या देखना है क्वेश्चन में, ये मैंने थ्योरी में भी बताया, एक्सरसाइज 4.1 में भी बताया कि आपका जो विजुअल होना चाहिए क्वेश्चन को देखने का, आपको ये देखना है कि एक्स के साथ क्या एक्स्ट्रा लिखा हुआ है। अगर आप देखें तो x के साथ माइनस वन एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, x के साथ एक माइनस वन है, उस माइनस वन को मुझे रिमूव करना है और ये माइनस वन तभी रिमूव होगा जब मैं यहां पे x minus one के साथ प्लस वन कर दूंगा। ध्यान देना, या तो मैं माइनस वन को उधर ले जाऊं, ट्रांसपोजिशन मेथड को यूज करूं, ठीक है। यहां पे क्योंकि सेपरेट, उन्होंने बोला है वेरिएबल को सेपरेट करने के लिए, एक साइड पे वेरिएबल को सेपरेट करने के लिए आप पहला स्टेप कौन सा यूज करेंगे, क्योंकि वेरिएबल को सेपरेट करने के लिए बच्चों ध्यान दो, हम क्योंकि माइनस वन एक्स्ट्रा लिखा था, इस माइनस वन को हटाएंगे और ये माइनस वन तभी हट पाएगा जब इसके साथ प्लस वन लगा देंगे। सर ऐसा क्यों बोल रहे हो? ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि माइनस वन और प्लस वन जीरो हो जाता है, ठीक है। मतलब कोई अगर नेगेटिव इंटीजर है उसके साथ उसी का इनवर्स इंटीजर मतलब पॉजिटिव इंटीजर अगर मैं साथ में लगा दूं, ठीक है, सिमिलर वैल्यू का, ठीक है, अगर नेगेटिव इंटीजर है पॉजिटिव इंटीजर लगा दो, पॉजिटिव इंटीजर है तो उसके साथ नेगेटिव इंटीजर को लगा दो, तो आप जैसे ही लगाओगे वो वैल्यू वहीं पे न्यूट्रल हो जाएगी, वो जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब बात को समझना, मुझे माइनस वन को रिमूव करना था तो इस साइड पे मैंने प्लस वन लगाया, क्योंकि जब भी एलएचएस साइड में मैं किसी वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करूंगा, मतलब मैं कोई वैल्यू अपने से डालूंगा तो सेम वैल्यू मुझे आरएचएस में भी डालनी पड़ेगी। इस चीज को अपने दिमाग में याद रखना। आप ध्यान देना, यहां पे प्लस वन क्योंकि मैंने डाला, इस कारण यहां पे भी प्लस वन आएगा, ठीक है। अब दोनों जगह देखो एलएचएस आरएचएस इक्वल हो गया, क्योंकि इक्वेशन ऐसी दी थी ना हमें, हमें इक्वेशन ऐसी बोली थी कि x माइनस वन की वैल्यू जीरो है, दैट मींस उन्होंने बोला इक्वालिटी का साइन लगा के कि एलएचएस आरएचएस के बराबर है, तो मैं हमेशा एलएचएस आरएचएस के बराबर लेके चलूंगा। जितनी वैल्यू मैं एक साइड पे डालूंगा वही वैल्यू मुझे दूसरी साइड पे डालनी पड़ेगी। ये मैंने डाल दी। देखो माइनस वन प्लस वन ये हो गया न्यूट्रल, तो यहां पे बचेगा सिर्फ एक्स और यहां पे ये आ जाएगा जीरो प्लस वन मतलब प्लस वन, और ये हमारी चीज सॉल्व हो गई। हमें यही तो निकालना था, हमें x की वैल्यू तो फाइंड करनी थी, हमने x की वैल्यू फाइंड कर ली बच्चों। इतना आसान है सॉल्व करना। ध्यान देना, मैं इसका बी पार्ट भी करता हूं। बी पार्ट में क्या है, x plus one equals to zero. x plus one equals to zero का मतलब है कि यहां पे x के साथ एक प्लस वन है, ये x के साथ जो प्लस वन है इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए मुझे एक नेगेटिव इंटीजर डालना पड़ेगा। लो मैं माइनस वन डाल देता हूं, क्लियर है? जैसे मैं माइनस वन यहां डालूंगा तो जीरो के साथ भी माइनस वन आ जाएगा, और क्या होगा, x plus one minus one, तो plus one minus one neutralise हो गया, जीरो हो गया, यहां पे अकेला x बचा और जीरो माइनस वन की वैल्यू होती है माइनस वन, दैट मीन्स इस इक्वेशन में x की वैल्यू क्या आई, सॉल्व द इक्वेशन बोला था मुझे, तो x की वैल्यू यहां पे आई माइनस वन और पहले वाले में आई थी प्लस वन। तो बच्चों ये है करने का तरीका। आप लोग मेरे साथ नेक्स्ट सॉल्व करिए बोल बोल के, बताइए क्या करोगे। सर आपने बताया जब किसी साइड में x के साथ कुछ एक्स्ट्रा लिखा है तो x के साथ सर मैंने देखा कि एक्स्ट्रा माइनस वन लिखा है, क्योंकि माइनस वन को हटाना है तो हम यहाँ पे प्लस वन करेंगे। एकदम सही, अगर आप ये सोच रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा, x minus one plus one, मुझे माइनस वन को न्यूट्रलाइज करना था इसलिए मैंने प्लस वन डाला। अब दूसरे साइड पे फाइव लिखा है, उसको लिखे रहने दो जो लिखा है। तुमने एक साइड पे प्लस वन डाला था ना, तुम एक प्लस वन इस साइड पे भी डाल दो। अब ये तुम्हारी equation L H S R H S equal चल रही है, इक्वालिटी का साइन लगा हुआ है, तो ये चीज सेटिस्फाई होती हुई चल रही है। अब ध्यान देना, x minus one plus one, minus one plus one neutralise हो गए, यहां पे बचा x और फाइव प्लस वन होता है सिक्स, तो ये आ गया हमारा आंसर x इक्वल टू सिक्स। इतना आसान है। दूसरा देखिएगा, x प्लस सिक्स, x के साथ प्लस सिक्स एक्स्ट्रा है, प्लस सिक्स को न्यूट्रलाइज करना है तो जो वैल्यू लिखी है वो ही सेम वैल्यू डाल दो बट डिफरेंट साइन के साथ। x प्लस सिक्स लिखा है, आपको यहां पे क्या करना है, x प्लस सिक्स के साथ माइनस सिक्स कर दो। भाई प्लस सिक्स है, हम माइनस सिक्स लगा देंगे, न्यूट्रलाइज हो जाएगा। दूसरे साइड पे क्या होगा, टू माइनस सिक्स हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे माइनस सिक्स आप लोगों ने डाला है, हमने खुद से डाला एक साइड पे, माइनस सिक्स हमने डाला तो दूसरे साइड पे हमें माइनस सिक्स डालना पड़ेगा। यहां पे क्या होगा, ये न्यूट्रलाइज हो जाएगा, x की वैल्यू आएगी two minus six, two minus six मतलब छह बड़ा है टू छोटा है, तो डिफरेंट साइन है, टू के आगे कोई साइन नहीं है, तो यहाँ पे वो इंटीजर्स वाला कंसेप्ट लगेगा। क्या टू माइनस सिक्स का मतलब माइनस फोर, तो x की वैल्यू आ गई माइनस फोर। क्लियर है बच्चों? कॉपी कर लीजिए, हम लोग क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं वो क्या है। नेक्स्ट क्या है, give the first, give first the step you will use to separate the variable. Again similar question, but अगर आप इक्वेशन देखें तो यहां पे प्लस माइनस का साइन यूज नहीं हुआ है, किसी एक साइड पे जो रिलेशन दिया है वो या तो मल्टीप्लिकेशन दिया है या डिवीजन दिया है। क्लियर है बच्चों? यहाँ पे देखना, और फिर उन्होंने बोला इक्वेशन को सॉल्व करो। तो पहला जो हमने क्वेश्चन वन देखा, क्वेश्चन नंबर वन में प्लस और माइनस का साइन था, क्वेश्चन नंबर टू में मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का साइन है। ध्यान देना यहाँ पे थ्री के साथ एल लिखा हुआ है, थर्टी वन नहीं है, थ्री एल लिखा है एनसीईआरटी बुक के अंदर। तो थ्री एल की वो वैल्यू बोल रहा है फोर टू फोर्टी टू। तो बात को समझना, थ्री और एल का रिलेशन क्या है?
थ्री और एल का रिलेशन मल्टीप्लिकेशन है, क्योंकि किसी भी वेरिएबल के साथ अगर कोई नंबर लिखा है, किसी भी वेरिएबल के साथ अगर कोई नंबर लिखा है तो इन दोनों के बीच का रिलेशन मल्टीप्लाई होता है, अगर वहां पे प्लस माइनस डिवाइड का साइन नहीं है तब। तो थ्री और एल मतलब थ्री एल, अब इसमें एक्स्ट्रा क्या है, एल के साथ वेरिएबल के साथ एक्स्ट्रा क्या है, एक थ्री, किस रिलेशन में, इनटू के रिलेशन में, उसको न्यूट्रलाइज करना है तो तुम डिवीजन में एक थ्री डाल दोगे। जब भी मल्टीप्लाई में कोई चीज दी है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए डिवीजन डिवाइड करना पड़ेगा, ये मैंने कर दिया। अब बात को समझना, यहां पे भी मुझे 42 दिया था इस साइड पे, इस साइड पे 42 को डिवाइड करना पड़ेगा 3 से, क्योंकि यहां पे 3 मैंने डाला, यहां पे 3 मैंने डाला, तो यहां पे भी डिवाइड में मुझे 3 डालना पड़ेगा। ये है इसको करने का तरीका। अब क्या करोगे सर, 3 से 3 काट दो, क्योंकि ऊपर नीचे कॉमन वैल्यू है, न्यूट्रलाइज हो गया, 1 बचा, तो यहां पे आया एल, अकेला एल, अकेला वेरिएबल लिखा होता है तो उसके आगे 1 होता है, तो यहां पे एक्चुअली 1 एल था ये। 1 L is equals to forty two by three, three से कट रहा है 42, काट दीजिए, ये कटेगा 3 1 टाइम्स 3 और 3 4 टाइम्स 12, तो इसका मतलब एल की वैल्यू आ गई 14। ये है इसको करने का तरीका। ये था मल्टीप्लिकेशन वाला, एक हम ले रहे हैं डिवीजन वाला। B by two equals to six. देखो b के साथ डिवीजन में 2 है, एक साइड पे जो वेरिएबल है, वेरिएबल के साथ जो रिलेशन है 2 का, वो डिवीजन है। जब डिवीजन होता है तो आप मल्टीप्लाई करेंगे। बात को समझना, क्या करना है, b by two लिखा है, मुझे किसको हटाना है, मुझे b के नीचे से 2 हटाना है। b के नीचे से 2 तभी हटेगा जब इसके सामने मल्टीप्लिकेशन में 2 होगा। क्लियर है? और यहां पे क्योंकि इंटू टू मैंने डाल दिया, इस कारण यहां पे सिक्स के साथ भी इंटू टू मुझे डालना पड़ेगा। तो ये चीज क्या हो जाएगी, देखो टू से टू कट जाएगा, तो b की वैल्यू क्या आएगी, b की वैल्यू आएगी ट्वेल्व। तो ये आ गया b की वैल्यू। कॉपी कर लीजिए, हम और देखते हैं आगे और किस प्रकार के हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, वही क्वेश्चन नंबर टू का थर्ड पार्ट क्या है, p by seven equals to four. तो बोलो मेरे साथ, p by seven equals to four का मतलब क्या, p के साथ एक्स्ट्रा क्या लिखा है, डिवीजन में सेवन लिखा है, डिवीजन में सेवन लिखा है, इसका मतलब ये तभी कटेगा तभी हटेगा। मतलब अगर p के डिनोमिनेटर से मुझे सेवन हटाना है, ये तभी हटेगा जब इसके साथ मल्टीप्लिकेशन में सेवन होगा। और क्योंकि यह मल्टीप्लाई में सेवन मैंने डाल दिया हटाने के लिए, इसलिए मुझे फोर इंटू सेवन यहां लगाना पड़ेगा बच्चों। तो ये है करने का तरीका। देखो क्या हो जाएगा, सेवन से सेवन कट जाएगा, p की वैल्यू क्या आएगी, four into seven is twenty eight.
क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखें, और एक और है, यहां पे लिखा है four into x equals to twenty five. Four और x का रिलेशन आपस में मल्टीप्लाई है। जब दो चीजें आपस में मल्टीप्लाई में होती हैं, उसमें से मुझे कोई एक चीज हटानी है, मुझे फोर हटाना है, तो मुझे यहां डिवीजन में फोर लगाना पड़ेगा। और अगर मैं यहां डिवीजन में फोर लगाऊंगा तो मुझे ट्वेंटी फाइव के नीचे भी फोर डिवीजन में लगाना पड़ेगा। देखो फोर से फोर कट गया, ठीक है, और x की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव बाय फोर, ये आंसर है फ्रैक्शन में। क्लियर है? तो यहां पे हमने ये चार चीजें देखी क्वेश्चन नंबर टू में एक्सरसाइज 4.2 के अंदर। ये आपको क्या सिखा रहा है कि जब भी प्लस के क्वेश्चन मिलेंगे तो आप नेगेटिव की वैल्यू डालिए, जब भी नेगेटिव के क्वेश्चन मिलेंगे तो आप पॉजिटिव की वैल्यू डालिए, जब भी इनटू की चीज मिलेगी, जब भी मल्टीप्लिकेशन मिलेगा तो आप डिवीजन में वैल्यू डाल दीजिए, और जब भी डिवीजन में कोई चीज मिलेगी आप मल्टीप्लिकेशन में डाल दीजिए। क्लियर है? तो कैसे रिमूव करनी है वैल्यूज, वैल्यू को कैसे सेपरेट करना है वेरिएबल्स को, वेरिएबल्स को सेपरेशन के लिए हम लोग ये स्टेप यूज करते हैं। आप लोग ट्रांसपोजिशन मेथड भी यूज कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट और क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, give the steps you will use to separate the variable, similar question है, ठीक है, and then solve the equation. अब यहां पे चीज देखना, अभी तक हम सिंगल सिंगल टर्म्स देख रहे थे दोनों साइड पे, एलएचएस और आरएचएस साइड पे। अब यहां पे आपको देखने को मिलेगा कि एलएचएस साइड में दो टर्म्स हैं, थ्री एन माइनस टू और यहां पे है फोर्टी सिक्स। इन्होंने बोला बताइए मुझे वेरिएबल को सेपरेट करना है इन वैल्यूज से, तो मैं क्या करूं। यहां पे बच्चों मैं तुम्हें सिखाना चाहूंगा और सिखाया है मैंने थ्योरी के अंदर, क्वेश्चन में प्रैक्टिकल में मैं तुम्हें बता रहा हूं कि देखो थ्री एन, एन के साथ थ्री का क्या रिलेशन है, मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई अभी एन के साथ है ना, उसको छोड़ दो, ये छोड़ दिया। इसी साइड पे क्योंकि वेरिएबल था, मुझे माइनस टू हटाना है, पहले माइनस टू प्लस टू, मतलब माइनस और प्लस की वैल्यूज को पहले हटाना है, मल्टीप्लाई की वैल्यूज को बाद में हटाना है। इस चीज को आप याद रखना, कई बच्चे यहाँ पे गलती कर देते हैं, वो डायरेक्ट अपॉन में थ्री लगा देते हैं, वो गलत है, ठीक है। आगे वाला थ्री अभी रिमूव करना हमारा एम नहीं है, हमारा एम ये है कि इस थ्री एन के साथ जो नेगेटिव टू दिया है तो पॉजिटिव नेगेटिव जो वैल्यूज दी रहती है, यहाँ पे देखो प्लस सेवन दिया है, यहाँ पे माइनस टू दिया है, इनको सबसे पहले रिमूव करो। तो याद करो अभी हमने पीछे दो क्वेश्चंस में क्या किया कि अगर थ्री एन माइनस टू है और मुझे अगर माइनस टू रिमूव करना है तो मैं इसके साथ प्लस टू लगा दूंगा, ये न्यूट्रलाइज हो जाएगा। अब प्लस टू क्योंकि एक साइड पे मैंने लगाया, इस कारण 46 के साथ भी मुझे प्लस टू लगाना पड़ेगा। भाई यहाँ पे प्लस टू मैंने डाला ना, तो प्लस टू फोर्टी सिक्स के साथ भी डालना पड़ेगा। अब देखो ये दो चीजें न्यूट्रलाइज हो जाएंगी, ये जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे अकेला थ्री एन बचा और इसकी वैल्यू क्या आएगी, फोर्टी सिक्स प्लस टू मतलब फोर्टी एट अब क्या करोगे, अब तुम्हें क्या रिमूव करना है, अब तुम्हें n के साथ जो थ्री लिखा है उसको रिमूव करना है, ठीक है। ये मल्टीप्लाई वाली चीज बाद में होगी। तो थ्री के साथ n लिखा है, मुझे n को सेपरेट करना है थ्री से, तो ये तभी सेपरेट होगा जब three n divided by three करूंगा। अगर मैं यहां पे अपॉन में थ्री करूंगा तो 48 में भी मुझे अपॉन थ्री करना होगा। देखो ऊपर नीचे थ्री और थ्री एलिमिनेट हो गया। फाइनली n की वैल्यू क्या आई, n की वैल्यू आई 48 अपॉन थ्री, और 48 अपॉन थ्री अगर सिंप्लीफाइड फॉर्म में मैं सॉल्व करूंगा तो सॉल्व होगा, हाँ होगा। थ्री वन टाइम्स थ्री एटीन बचा, थ्री सिक्स टाइम्स एटीन, तो देखो n की वैल्यू आई 16। ये है तुम्हारा तरीका, जो स्टेप्स आपने यूज किए, कौन से steps, to separate the variable, variable को सेपरेट करने के लिए आप क्या करोगे, क्लियर है। एक क्वेश्चन और अपन करते हैं, बी वाला पार्ट, इसमें क्या दिया, तो 5m के साथ प्लस सेवन है। अब प्लस सेवन, तो मुझे प्लस सेवन को रिमूव करना है, इसको रिमूव करने के लिए मुझे नेगेटिव सेवन डालना पड़ेगा। तो क्या मैं ऐसा कर दूं, 5m plus seven minus seven, और यहां पे 17 के साथ माइनस सेवन हो जाएगा। भाई मैंने यहां माइनस सेवन मैंने किया ना, तो यहां पे भी माइनस सेवन हुआ। अब क्या होगा, ये हो जाएगा सर 5m बस प्लस सेवन माइनस सेवन आपस में न्यूट्रलाइज हो गया, तो is equals to 17 minus seven मतलब 10। क्लियर है। अब m की वैल्यू क्या है, m की वैल्यू होगी क्या, मतलब ये देखो 5m था ना, 5m, 5 को न्यूट्रलाइज करना है, 5 को हटाना है, मुझे एक एक सेपरेट बताना पड़ेगा चीजें, ठीक है, क्योंकि इन्होंने बोला है वेरिएबल से सेपरेट करने के लिए तुम क्या क्या करोगे। तो m से 5 को हटाने के लिए मैं डिवाइड बाय 5 करूंगा, is equals to 10 by 5 करूंगा। यहाँ पे फाइव, फाइव मैंने डाला डिनोमिनेटर में, तो यहाँ पे भी डालना पड़ेगा। देखो 5 से 5 कट गया, तो m की वैल्यू क्या आई, 10 डिवाइडेड बाय 5 का मतलब होता है 2, दैट मींस m की वैल्यू आई है 2। क्लियर है बच्चों? तो ये तरीका है इनको करने का। इससे रिलेटेड और अच्छे क्वेश्चंस हैं, हम नेक्स्ट वाला देखते हैं, इसका सी पार्ट क्या है। चलिए सी पार्ट में क्या है, ध्यान देना, 20p अपॉन थ्री। अब 20p एक न्यूमरेटर है, ये बात को समझो पहले तो, चीज को पहचानना सीखो। ये पूरा एक फ्रैक्शन दिया है, एक फ्रैक्शन दिया है, ये एक नंबर है फ्रैक्शन, ठीक है। 20p अपॉन थ्री, इसमें न्यूमरेटर भी है और नीचे डिनोमिनेटर भी है। तो न्यूमरेटर में क्या है 20p और डिनोमिनेटर में क्या है 3। मुझे सबसे पहले डिनोमिनेटर को रिमूव करना है, जो नीचे दिया है ना सबसे पहले उसको हटा दो। तो ध्यान देना क्या करोगे, क्या मैं ऐसा कर दूं 20p अपॉन थ्री जो दिया है इस 3 को हटाने के लिए मैं इंटू थ्री कर दूं, इज इक्वल्स टू यहां पे मैं 40 इंटू थ्री करना पड़ेगा, क्योंकि यहां पे इंटू थ्री मैं डाल रहा हूं तो यहां पे भी मुझे इंटू थ्री डालना पड़ेगा। अब ध्यान देना 3 से ये 3 कट गया और यहां पे ये 20p बचा बस, तो देखो मैंने क्या किया, वेरिएबल से डिनोमिनेटर को सेपरेट किया। डिनोमिनेटर को सेपरेट कैसे किया, उसके साथ में एक मल्टीप्लिकेशन में सिमिलर वैल्यू डाल दी, हो गया। अब देखो 40 इंटू थ्री कितना होता है, क्लियर है। अब p के साथ एक्स्ट्रा क्या लिखा है, 20, तो 20 कैसे हटेगा, जब डिनोमिनेटर में मैं 20 डालूंगा। तो ये देखो 20p upon 20 is equals to 120 upon 20, ऐसे ही करेंगे ना, क्योंकि मुझे ऊपर से रिमूव करना था तो मैं नीचे डाला, यहां नीचे डाला तो यहां पे भी नीचे वैल्यू एक सब्स्टिट्यूट कर दी। अब 20 से ये 20 कट गया और p की वैल्यू क्या आई, p की वैल्यू आई इस जीरो से ये जीरो कट गया, लास्ट क्लास दोनों जीरोस कट सकते हैं। 2 से 12 कटा तो 2 में 6 टाइम्स 12 आता है, तो क्या मैं बोलूंगा p की वैल्यू 6 आई है। ये है इसको करने का तरीका और बहुत इजी है, इसलिए इस चैप्टर का नाम ऐसा है सिंपल इक्वेशंस। मैं बार बार बोल रहा हूं ये बहुत सिंपल है और बहुत मतलब इसमें स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इसमें क्वेश्चंस पूछती हैं टीचर अच्छे अच्छे और हम आराम से स्कोर कर सकते हैं इसमें, ठीक है। ध्यान देना। नेक्स्ट वाला क्या है, थ्री पी के साथ डिनोमिनेटर में टेन लिखा है। सबसे पहले डिनोमिनेटर को भगाओ, कैसे भगाओगे, देखो three P upon ten denominator को हटाने के लिए सिमिलर वैल्यू मल्टीप्लाई में डाल दो। अब यहां पे क्योंकि मल्टीप्लाई डाला तो सिक्स के साथ भी मल्टीप्लिकेशन डालना पड़ेगा। ये टेन से ये टेन कट गया, क्या बचा तुम्हारे पास, बचा three P is equals to sixty. अब थ्री हटाना है, पी के साथ थ्री है, इसको एलिमिनेट करने के लिए मुझे अपॉन में थ्री डालना पड़ेगा और यहां पे सिक्सटी के साथ अपॉन में थ्री डालना पड़ेगा। थ्री से ये थ्री कट गया तो p की वैल्यू कितनी आई, p की वैल्यू आई सिक्सटी बाय थ्री मतलब ट्वेंटी। क्लियर है कैसे ट्वेंटी आई, थ्री से सिक्सटी कटा तो थ्री इंटू टू होता है सिक्स और जीरो ट्वेंटी। इतना इजी है, p equals to six and p equals to twenty. और क्वेश्चंस देखते हैं इससे मिलते जुलते और क्वेश्चन है इसी एक्सरसाइज के अंदर। चलिए वो है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए अपनी एनसीईआरटी में, सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस। क्या है, टेन पी की वैल्यू दी है हंड्रेड, टेन पी की वैल्यू दी है हंड्रेड, पी के साथ एक्स्ट्रा क्या लिखा है, टेन लिखा है। अब आप लोग समझ आ गया होगा कैसे सॉल्व करना है। पी के साथ जो एक्स्ट्रा लिखा है उसको रिमूव करना है, तो पी के साथ टेन एक्स्ट्रा है, वही टेन किस रिलेशन में, मल्टीप्लाई के रिलेशन में। तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं ten P is equals to जो हंड्रेड दिया है यहां पे हम टेन पी अपॉन में टेन डाल दें। भाई जो हटाना है वो सिमिलर वैल्यू आप डिनोमिनेटर में डाल दो, तो ये आ जाएगा हंड्रेड अपॉन टेन।
ये देखो टेन से टेन कट गया, यहाँ पे जीरो से जीरो कट गया, P की वैल्यू क्या आई, P की वैल्यू आई है टेन, ये आंसर आ गया। इतना आसान है। देखो मैंने A वाला सॉल्व कर दिया है, बाकी आप लोग मेरे साथ जल्दी जल्दी अब सॉल्व करना चालू करो। देखिए हम नेक्स्ट वाला करते हैं, B वाला क्या है, B वाला हमें दिया है ten P plus ten is equals to hundred. सबसे पहले किस साइड पे वेरिएबल है, इस साइड पे वेरिएबल है, मतलब तुम्हारे एलएचएस साइड में वेरिएबल है, तो वहां पे P के साथ एक्स्ट्रा क्या लिखा है, तो टेन पी के साथ एक्स्ट्रा लिखा है प्लस टेन, प्लस टेन को रिमूव करना है, तो मैं क्या करूंगा ten P plus ten minus ten, जो चीज हटानी है उसका अपोजिट वैल्यू डाल दो, is equals to hundred minus ten. ये मत भूलना बस, क्योंकि माइनस टेन अगर तुम यहां डाल रहे हो तो यहां पे भी डालना पड़ेगा। ये हो जाएगा टेन पी प्लस टेन और माइनस टेन न्यूट्रलाइज हो गया, और यहां पे क्या आया हंड्रेड माइनस टेन मतलब नाइनटी। अब P के साथ एक्स्ट्रा क्या लिखा है टेन, और P के साथ इस टेन का क्या रिलेशन है, मल्टीप्लीकेशन, तो हम डिवाइड कर देंगे। देखो ten P upon ten is equals to ninety upon ten, और ये टेन से ये टेन कट गया, तो यहां पे जीरो से जीरो कट गया, क्या आया P की वैल्यू आ गई है नाइन। क्लियर है? तो मैंने ये दो आपके लिए सॉल्व किए, ए और बी। सी आप लोग सॉल्व करिए, मैं जब तक बोर्ड रब कर रहा हूं। नेक्स्ट क्या है, सी वाला, P upon four is equals to five. इसका मतलब डिवीजन में फोर है, आपने बताया P अपॉन फोर के साथ मल्टीप्लाई फोर कर दो, क्योंकि डिनोमिनेटर में फोर है, मतलब डिवीजन में फोर है, तो इंटू फोर करना पड़ेगा। और यहां पे आपने बताया कि क्योंकि वहां पे वैल्यू डाली है इंटू फोर, तो यहां पे भी हमें इंटू फोर करना है। फोर से फोर उड़ा दो, P की वैल्यू आ गई ट्वेंटी आ गया। अब बहुत जल्दी जल्दी आप लोग कर पा रहे होगे, पक्का है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, minus P upon three is equals to five दिया है। अब देखो P की वैल्यू निकालनी है, किसकी, पॉजिटिव वैल्यू निकालनी है तुम्हें। P मतलब न्यूमरेटर में एक नेगेटिव वैल्यू दी है। अब यहां पे ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, कुछ मैंने कुछ अलग नहीं किया, सब कुछ वैसे किया जैसा दिया है। ध्यान देना, अपॉन में थ्री, सबसे पहले तो नंबर को हटाते हैं, तो ये हो जाएगा minus P upon three into three is equals to fifteen into three. यहां तक तो आप लोगों ने किया होगा। थ्री से थ्री उड़ गया, तो माइनस पी की तुम्हारी वैल्यू आएगी कितनी, फिफ्टीन इंटू थ्री का मतलब क्या, three into five is fifteen and forty five.
अब ध्यान देना, मुझे पॉजिटिव पी बताना था, सर क्वेश्चन में तो कहीं नहीं बोला पॉजिटिव पी बताना है। बात को समझो, तुम्हें वेरिएबल की वैल्यू बतानी हो, वेरिएबल मतलब आप वो हमेशा पॉजिटिव वैल्यू बताना जब तक अनलेस एंड अनटिल उन्होंने नेगेटिव वैल्यू ना पूछी हो। अब ध्यान दो, हमने इंटीजर चैप्टर में पढ़ा था नंबर लाइन के ऊपर कि जीरो से वन की दूरी, अगर ये जीरो है, जीरो से पॉजिटिव वन की दूरी उतनी होती है जितनी जीरो से नेगेटिव वन की दूरी होती है। मतलब यहां से ये वाली दूरी और यहां से ये वाली दूरी सिमिलर है। अगर ये पॉजिटिव वन है तो इसका पॉजिटिव वन का अपोजिट क्या है, नेगेटिव वन। बात को समझो, माइनस पी की वैल्यू अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव पी की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी, तो ये होगी minus forty five. P is equals to minus forty five. क्यों सर, फिर से एक बार बता दीजिए, फिर से सुनो मेरी बात। अगर नेगेटिव पी कोई नेगेटिव वैल्यू है, उसकी वैल्यू फोर्टी फाइव है, ठीक है, तो पॉजिटिव की वैल्यू क्या होगी? मैं बोल रहा हूं अगर यहां पे वन लिखा है तो वन का अपोजिट क्या होगा नेगेटिव साइड का, तो तुम कहोगे माइनस वन। मैं यहां बोल रहा हूं, यहां माइनस पी लिखा है तो यहां पे पी लिखा होगा इतनी दूरी पे। अगर माइनस पी की वैल्यू 45 है तो दैट मीन्स पी की वैल्यू माइनस फोर्टी फाइव होगी। हमेशा अपोजिट वैल्यू आती है। यहाँ पे नेगेटिव इंटीजर की वैल्यू आई है, तुम्हें पॉजिटिव इंटीजर निकालना है, नेगेटिव इंटीजर की वैल्यू पॉजिटिव आई है। या तो ऐसे समझ लो या ऐसे समझो, कभी भी अगर वेरिएबल नेगेटिव में है किसी एक साइड पे, यहाँ पे माइनस पी नेगेटिव साइड का है, तो आप माइनस को इधर लगा दो, ऐसा समझ लो सीधा कि P तुम्हें निकालना था, तुम्हें माइनस पी नहीं निकालना था, बट गलती से माइनस पी निकला है क्वेश्चन में, जब सॉल्व किया तो माइनस पी की वैल्यू आई, तुम इस माइनस को 45 के साथ लगा दो, ऐसे समझ लो। क्लियर है? तो यहां तक आपको चीजें समझ आ रही हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशन। अब अच्छे से यहां पे समझना और प्यारे प्यारे क्वेश्चन है, क्या है वो, टू वाई प्लस का साइन है, two y plus five by two equals to thirty seven by two. अब यहां पे देखो, यहां तो प्लस फाइव बाई टू दिया, हम लोगों ने पिछले एक्सरसाइज में देखा कि जो एक्स्ट्रा लिखा है उसका अपोजिट डाल दो, वैसे सॉल्व कर लो। तो इस क्वेश्चन को करने के मैं आपको दो तरीके बता रहा हूं, ठीक है, आपको दोनों तरीके देखने, जो सा इजी लगे वो आप यूज कर सकते हैं। ध्यान देना, हमने पिछली एक्सरसाइज में ये चीज देखी कि हमें क्योंकि y की वैल्यू निकालनी है तो टू वाई दिया है, हम टू वाई को यहां पे लिख देते हैं। तो टू वाई के साथ में हमें दिया है पॉजिटिव साइन और फाइव बाई टू।
क्लियर है? अब प्लस फाइव बाई टू दिया है, अभिषेक सर आपने पिछले एक्सरसाइज में बताया था जो एक्स्ट्रा लिखा है उसका अपोजिट साइन के साथ वही सेम वैल्यू लिख दो, तो प्लस फाइव बाई टू मतलब सर हम यहाँ पे माइनस फाइव बाई टू लिख दें? हाँ लिख दो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पे माइनस फाइव बाई टू आप डालेंगे तो थर्टी सेवन बाई टू, इसको समझना, थर्टी सेवन बाई टू के साथ भी माइनस फाइव बाई टू आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या आएगी, plus five by two minus five by two neutralise हो जाएगा और इस साइड पे बचेगा अकेला टू वाई। और यहां पे आपको जो आपने अभी पीछे चैप्टर्स थ्योरीज पढ़ी हैं, chapter number two decimal and fractions, fractions का कंसेप्ट यहां पे लगाना पड़ेगा। देखो thirty seven by two minus five by two दोनों फ्रैक्शनल नंबर है और दोनों के बीच में नेगेटिव साइन है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, टू टू है, तो हम डायरेक्टली इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये आ जाएगा थर्टी सेवन माइनस फाइव, तो ये आ जाएगा थर्टी टू बाई टू। ये मैंने डायरेक्ट इसलिए लिखा क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर सिमिलर थे। अगर दोनों के डिनोमिनेटर सिमिलर नहीं होते तो इस साइड पे मुझे वो पूरा मेथड एलसीएम वाला करना पड़ता। यहां पे ये करने की जरूरत ही नहीं थी, दोनों के डिनोमिनेटर सेम थे, बीच में नेगेटिव का साइन था, तो मैंने डायरेक्टली नीचे डिनोमिनेटर में टू लिख दिया। आपको याद आ रहा होगा हमने ये चैप्टर में पढ़ा था, फ्रैक्शन चैप्टर में, कि कैसे सॉल्व करते हैं दो फ्रैक्शन नंबर्स जिनके बीच में प्लस एडिशन या सब्ट्रैक्शन का साइन होता है, ठीक है। जिन्होंने ये वीडियोस नहीं देखी हैं आप लोग वो वीडियोस को भी वॉच करिए, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट ध्यान देना, तो अब मेरी इक्वेशन ये दिख रही है मुझे सामने। अब यहां पे y के साथ टू एक्स्ट्रा है, तो y के साथ टू किस रिलेशन में, मल्टीप्लाई। आपने अभिषेक सर बताया था टू वाई अपॉन टू कर दो, क्योंकि मुझे टू रिमूव करना है, तो जिस वैल्यू को रिमूव करना है अगर वो मल्टीप्लीकेशन में है तो हम डिवीजन में सिमिलर वैल्यू डाल देते हैं, हमने पिछले एक्सरसाइज में देखा 4.2 में। अब यहां पे सर हम क्या करेंगे, यहां पे बच्चे फंस जाते हैं, यहां पे वो कहते हैं सर ये तो ऑलरेडी थर्टी टू बाई टू है, तो इसके भी नीचे क्या टू डाल दें? हाँ, अब इसके भी नीचे में अगर टू डालते हो इसका मतलब ये पूरा एक फ्रैक्शन, पूरा ये numerator upon denominator already fraction में था, वो फ्रैक्शन वाली वैल्यू डिवाइडेड बाय टू हो जाएगी। तो इतना लिखने से अच्छा क्या मैं ऐसा लिख दूं कि भाई डिवाइडेड बाय टू, अगर यहां पे डिवाइडेड बाय टू लिखा तो मैं यहां पे भी तो डिवाइडेड बाय टू लिख सकता हूं। यही किया है मैंने, यहां पे अपॉन में दिख रहा है, यहां पे साइन के साथ दिख रहा है, तो कोई अंतर नहीं है, ठीक है। अब ध्यान देना, टू से टू कट गया, y की वैल्यू क्या आएगी, y की वैल्यू आएगी थर्टी टू बाई टू अब ये एक फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन के साथ डिवाइड का साइन है, रिमूव करने के लिए इनटू हो जाएगा। उसके बाद जो टू दिया है ये टू रेसिप्रोकल हो जाता है, याद आ रहा है फ्रैक्शन चैप्टर में अपन ने पढ़ा है, तो ये हो जाएगा वन बाय टू। क्लियर है। अब थर्टी टू बाई टू इसको सिंप्लीफाई कर दो, ये ऊपर नीचे कट रहा है तो इसको हम काट देते हैं, तो यहां पे आएगा two one times two and two six times twelve. इसका मतलब y की वैल्यू क्या आ गई, y की वैल्यू आई है सिक्सटीन बाई टू, और सिक्सटीन बाई टू भी तो अभिषेक सर सॉल्व हो रहा है, हाँ कर दो, लो ये आ जाएगा एट। भाई टू से ये सिक्सटीन कटा एट टाइम्स, तो y की वैल्यू आई एट। ये था थोड़ा सा ऐसा प्रोसेस जो आपने एक्सरसाइज 4.2 में जो हमने देखा कैसे हम लोग रिमूव करते हैं वेरिएबल्स के साथ में जो चीज लिखी रहती है उनको कैसे सेपरेट करते हैं, ये उस तरीके से किया। इसी क्वेश्चन को करने का एक और तरीका है जिसमें ये सब नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। वो तरीका मैं इस एक्सरसाइज में सिखा रहा हूं, अच्छे से समझने की कोशिश करना। हम यहां पे करते हैं, ठीक है, ये पूरी साइड पे हम यही सिमिलर सॉल्व करेंगे और देखेंगे हमारा आंसर y इक्वल्स टू एट आएगा, लेकिन इतनी सारी स्टेप्स नहीं आएंगी। ध्यान देना, क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन दिया है two y plus five by two, तो ये plus five by two is equals to thirty seven by two लिखा था। अब मेरी बात समझने की कोशिश करना, पहला स्टेप क्या कि सर टू वाई, वाई निकालना है ना, तो टू वाई को ही छोड़ दो, प्लस फाइव बाई टू को आप ट्रांसपोजिशन मेथड से उधर ले जाओ। ट्रांसपोजिशन दिखा रहा हूं इसी क्वेश्चन में, देखना two y is equals to already यहां पे थर्टी सेवन बाई टू था, ट्रांसपोजिशन मेथड कहता है कि प्लस फाइव बाई टू जब उधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू। ये वाली स्टेप समझ आई, ये ट्रांसपोजिशन मेथड लगाया, सीधा plus by plus five by two एक वैल्यू को मैं उधर ले गया तो नेगेटिव में चली गई, ठीक है। अब ये आ जाएगा two y is equals to thirty seven by two minus five by two, आप देखेंगे ये आएगा थर्टी टू बाई टू, और थर्टी टू बाई टू का मतलब क्या होता है, ये होता है सिक्सटीन, तो टू वाई की वैल्यू आ गई सिक्सटीन। भाई सिक्सटीन समझ आ रहा है ना, टू वन टाइम्स टू ट्वेल्व बचा, टू सिक्स टाइम्स ट्वेल्व। अब y के साथ एक्स्ट्रा क्या लिखा है, टू लिखा है, मल्टीप्लीकेशन के रिलेशन में लिखा है। ट्रांसपोजिशन मेथड कहता है कि जो मल्टीप्लाई में है अगर उधर लेके जाना है वो डिवाइड में जाएगा, तो ये हो जाएगा y is equals to sixteen by two. मैंने क्या किया, मैंने यहां से टू को हटाया, सिक्सटीन के नीचे ले गया। अब टू से ये सिक्सटीन कटा, y की वैल्यू आ गई एट। इसमें नंबर ऑफ स्टेप्स कम हो जाती हैं ट्रांसपोजिशन मेथड के अंदर। तो ये था आपका ट्रांसपोजिशन मेथड और ये था सेपरेशन मेथड।
ये दोनों मेथड में से जिसको जो मेथड समझ आया है बच्चों, आप कुछ भी यूज कर सकते हैं। इसको कॉपी कर लीजिए। बस जो सेपरेशन मेथड है, ऐसे बड़े-बड़े सम्स में जब इक्वेशंस बढ़ती जाती हैं वहां पे ये सेपरेशन मेथड के नंबर ऑफ स्टेप्स बढ़ते जाते हैं, बस ये अंतर है। लेकिन अगर आप स्टेप्स को मैच करो तो यहाँ पे जितने स्टेप्स हैं वो सारे स्टेप्स यहाँ पे दिखेंगे आपको। क्लियर है? देख सकते हो आप, ये देखो two y is equal to thirty seven by two minus five by two, ये दिख रहा है thirty seven by two minus five by two, ठीक है। फिर two y equal to thirty two by two, तो यहाँ पे आपको दिख रहा था two y is equal to thirty two by two, y की वैल्यू सिक्सटीन, y की वैल्यू एट, y की वैल्यू सिक्सटीन बाई टू, तो y की value sixteen by two, y is equal to eight, y is equal to eight. तो बस होता कुछ नहीं है, होता बस अंतर इतना है कि दोनों में स्टेप्स सेम रहती हैं। सेपरेशन मेथड में तोड़ तोड़ के सेपरेट करना पड़ता है और ट्रांसपोजिशन में आप डायरेक्ट ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। एक और क्वेश्चन करते हैं, ये वाला बी पार्ट। बी पार्ट क्या है, five t plus twenty eight equals to ten. इसको मैं करूंगा ट्रांसपोजिशन मेथड से। अगर आपको सेपरेशन करना है आप सेपरेशन भी लगा सकते हो। चलिए बोर्ड क्लियर कर लेते हैं। देखिएगा क्वेश्चन क्या है, फाइव टी प्लस ट्वेंटी एट, यहाँ पे प्लस का साइन है, five t plus twenty eight equals to ten. तो मैं कर रहा हूं ट्रांसपोजिशन से। अब देखना फाइव टी वेरिएबल है, फाइव के साथ एक टी लिखा हुआ है, वेरिएबल यहां पर है, तो इसको यहीं छोड़ दो, प्लस ट्वेंटी एट उधर ले जाओ। तो मैं डायरेक्ट लिख दूं क्या, five t is equals to ten minus twenty eight. भाई प्लस ट्वेंटी एट उधर गया, माइनस ट्वेंटी एट हो गया। अब यहां पे क्या बन गया, फाइव टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, टेन माइनस ट्वेंटी एट मतलब माइनस एटीन हो जाएगा, तो ये हो गया माइनस एटीन, ठीक है। टी की वैल्यू क्या आएगी, टी के साथ में फाइव मल्टीप्लीकेशन में है, तो ये मल्टीप्लाई वाली चीज इधर जाएगी तो डिवीजन में चली जाएगी, ये हो जाएगा t is equal to minus eighteen by five. ये आ गया आंसर सिर्फ दो ही स्टेप्स में। इसी की जगह आप सेपरेशन मेथड से अगर करते, चलो सेपरेशन मेथड भी देख लेते हैं, उसको क्यों छोड़े, ठीक है। देखना फाइव टी प्लस ट्वेंटी एट, तो क्या मैं यहां लिख सकता था five t plus twenty eight minus twenty eight, और दूसरे साइड पे हो जाता टेन माइनस ट्वेंटी एट। क्लियर है बच्चों? अब ट्वेंटी एट माइनस ट्वेंटी एट नॉर्मलाइज हो जाता, मतलब न्यूट्रलाइज हो जाता, ये हो जाता फाइव टी की वैल्यू क्या, टेन माइनस ट्वेंटी एट मतलब माइनस फोर्टीन, और सॉरी माइनस एटीन, ठीक है। और t की वैल्यू मतलब फाइव एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, इसको डिवाइड कर दो फाइव से, और यहाँ पे माइनस एटीन में भी डिवाइड बाय फाइव लगा दो। यहाँ पे फाइव और फाइव की कटिंग होती, t की वैल्यू यहाँ पे आती कितनी, minus eighteen by five. Minus eighteen by five नहीं सॉल्व हो सकता, इसलिए ये मेरा आंसर है। देखो दोनों जगह पे सेम आंसर आया है। क्लियर है मेरे ख्याल से आप सबको।
नेक्स्ट आप लोग कर सकते हैं। चलिए बोर्ड क्लियर करते हैं, आगे का क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट इसी के दो और पार्ट हैं, सी और डी। उसमें क्या दिया है? A by five plus three by two. तो क्या सर आपने बताया था कि जहां पे वेरिएबल है उसको छोड़ दो, तो मैंने छोड़ दिया। प्लस थ्री ट्रांसपोजिशन मेथड के हिसाब से उधर जाएगा तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। हाँ हो जाएगा। ध्यान देना ए बाय फाइव की वैल्यू कितनी आएगी? ये आएगी माइनस वन। अब सर ए की वैल्यू फाइंड करनी है, ए के साथ डिवीजन में फाइव है, डिवीजन में फाइव है, ये फाइव जब इधर जाएगा तो क्या मैं इसको ऐसा लिख दूं माइनस वन इंटू फाइव? हाँ देखना डिवीजन में डिवाइड की चीज इधर जाएगी तो मल्टीप्लाई हो जाएगी, और ए की वैल्यू क्या आएगी? Minus five, minus one into five, तो ए की वैल्यू आ गई माइनस फाइव। ये था ट्रांसपोजिशन मेथड। अगर कोई इस क्वेश्चन को सेपरेशन से कर रहा है तो चलो सेपरेशन भी देख लो। A by five plus three minus three is equals to two minus three. ये सेपरेशन मेथड से आपने स्टेप किया होगा। Plus three minus three neutralise हो गया, यहां पे बचा a by five is equals to minus one. अब डिवाइड में फाइव है तो आपने नेक्स्ट स्टेप में लिखा होगा a by five multiplied with five is equals to minus one multiplied by five. Five से फाइव कट गया, न्यूट्रलाइज हुआ, वन आया और ए की वैल्यू आ गई माइनस फाइव। ये देखिए दोनों मेथड से आंसर सेम आया। ठीक है, इसका डी पार्ट भी अटेम्प्ट करके देखें। चलिए डी पार्ट भी अटेम्प्ट करते हैं। डी में क्या है? Q by four plus seven. Q by four plus seven का मतलब क्या कि Q by four is equals to five minus seven. Plus seven transposition से इक्वल टू साइन के इधर गया तो नेगेटिव सेवन हो गया, और ये नेक्स्ट स्टेप आएगा Q by four is equals to five minus seven मतलब माइनस टू, और Q की वैल्यू क्या आएगी? Q की वैल्यू आएगी minus two multiplied with four, क्योंकि डिवीजन में फोर था, ये फोर इधर गया इंटू हो गया, तो Q की वैल्यू आ गई minus eight. Minus two into four, negative into positive negative, two into four is eight. अगर कोई इसको सेपरेशन मेथड से कर रहा है तो चलो सेपरेशन मेथड भी देख लो आप लोग। ये क्या होगा? Q by four plus seven minus seven is equals to five minus seven. तो ये क्या हो जाएगा? Q by four is equals to five minus seven मतलब माइनस टू, डिवीजन में फोर था, इसका मतलब Q by four into four करेंगे हटाने के लिए, और दूसरे साइड पे भी इंटू फोर करेंगे।
क्लियर है? अब ये इंटू फोर कर दिया मैंने, तो यहाँ पे फोर से फोर कटा, क्यू की वैल्यू आई माइनस एट। देखो दोनों जगह सेम वैल्यू आ रही है, यहाँ पे भी माइनस एट है, यहाँ पे भी माइनस एट है। तो ये है इसको करने का तरीका। ये हमने देखा एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर वन। थोड़े से और अच्छे क्वेश्चन लेके देखें, ठीक है। आगे देखते हैं और क्या दिया है इसके अंदर। देखिएगा क्वेश्चन नंबर टू में, अब यहाँ पे आपको फर्स्ट चैप्टर, अब देखो सारे चैप्टर आपस में इंटरलिंक हैं, ठीक है। अगर सारे आप लोग शुरू से वीडियो देखते हुए आ रहे हैं तो सारे जो फंडे हैं Maths में वो एक चैप्टर के दूसरे चैप्टर में, दूसरे चैप्टर के तीसरे चैप्टर में, पहले चैप्टर के लास्ट चैप्टर में, फंडे Maths में इसलिए हम लोग पढ़ते हैं, रूल्स रेगुलेशंस फॉर्मूलाज इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि हर जगह उनका यूज है। यहाँ पे आपको फर्स्ट चैप्टर मैंने इंटीजर्स चैप्टर में एक डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ पढ़ाया था, तो यहाँ पे वो या तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का हम लोग यूज कर सकते हैं, तो मैं इसको भी करने के आपको दो तरीके बताऊंगा, ठीक है, और एक हम इसको सेपरेशन मेथड से कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा क्या दिया है, टू, टू के बाद में ब्रैकेट लगा है और ब्रैकेट के अंदर लिखा है x plus four equals to twelve. अब ध्यान देना इसको करने के दो तरीके, x plus फोर जो है, x plus फोर ब्रैकेट के अंदर है, उसके साथ टू का क्या रिलेशन है, जो ये टू बाहर लिखा है क्या रिलेशन है इसका, इसका रिलेशन है सर आपने बताया था Maths में ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लीकेशन, तो ब्रैकेट का मतलब है मल्टीप्लाई, इसका मतलब x plus फोर के साथ इस टू का जो रिलेशन है वो मल्टीप्लीकेशन है। जब ये मल्टीप्लाई वाली चीज ट्रांसपोजिशन के थ्रू उधर जाएगी तो डिवाइड में चली जाएगी, तो क्या मैं डायरेक्ट लिख दूं x plus four is equals to twelve by two? भाई टू यहां पे मल्टीप्लीकेशन में था, ये टू यहां आया ट्वेल्व के पास तो ये डिवीजन में आ गया, और कुछ नहीं किया मैंने। ध्यान देना नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, x plus फोर, ट्वेल्व से टू कटा तो यहां पे आया सिक्स, ट्वेल्व से टू नहीं टू से ट्वेल्व कटा, ठीक है, टू से ट्वेल्व कटा सिक्स आया। अब मेरे सामने इक्वेशन क्या है, x plus four equals to six, plus four जब सिक्स के पास जाएगा तो नेगेटिव फोर हो जाएगा, तो x की वैल्यू आ गई सिक्स माइनस फोर और x आया हमारा टू। ये हो गया इजी कर दिया। अगर किसी के बच्चे के दिमाग में ये ब्रैकेट देख के डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ याद आ रहा है तो इसको हम डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ से भी कर सकते हैं। ध्यान देना, इसको इसी क्वेश्चन को मैं फिर से सॉल्व कर रहा हूं दूसरे तरीके से। क्वेश्चन क्या है, two bracket x plus four is equals to twelve, ये क्वेश्चन था। देखो टू एक्स को मल्टीप्लाई होगा, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में क्या कहता है, जो ब्रैकेट के बाहर लिखा है वो ब्रैकेट के दिए हुए अंदर वाली वैल्यूज को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो टू मल्टीप्लाई होगा एक्स के साथ, तो ये हो जाएगा टू एक्स फिर प्लस का साइन और टू मल्टीप्लाई होगा फोर को, तो ये हो जाएगा eight is equals to twelve. Plus eight इधर गया तो ये हो जाएगा माइनस एट, ये हो जाएगा two x is equals to twelve minus eight, और ट्वेल्व माइनस एट होता है फोर, तो ये हो जाएगा two x is equals to four. और x के साथ टू मल्टीप्लीकेशन में है, ये मल्टीप्लाई वाली चीज यहां आएगी तो ये डिवाइड में हो जाएगी, तो ये हो जाएगा फोर बाई टू, और x की वैल्यू आप देखेंगे फोर बाई टू का मतलब टू आ रहा है। देखो दोनों जगह पे आंसर सिमिलर आ रहे हैं, क्लियर है। तो ये था तुम्हारा ट्रांसपोजिशन मेथड और ये था तुम्हारा क्या, ये था डिस्ट्रीब्यूटिव। अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा सर ये क्या सेपरेशन से नहीं हो सकता, ये सेपरेशन से भी हो सकता है। तो चलो इसी क्वेश्चन को अब हम सेपरेशन से करके देखते हैं। देखना अगर कोई इसको सेपरेशन से अटेम्प्ट कर रहा है तो वो कैसे करेगा। ये है टू ब्रैकेट में x plus four is equals to twelve. देखो x plus four के साथ टू मल्टीप्लीकेशन में है, अब मुझे टू को सबसे पहले रिमूव करना है, इस ब्रैकेट के सामने जो टू है इस टू को रिमूव करना है, तो वो मल्टीप्लीकेशन में रिमूव के लिए क्या मैं नेक्स्ट स्टेप में ऐसा कर दूं कि इसको अपॉन टू लिख दूं। अगर इस पूरे के अपॉन में टू लिखूंगा तो यहां ट्वेल्व के अपॉन में भी टू आएगा। क्लियर है बच्चों, यही है सेपरेशन मेथड, ठीक है। ये अब टू से ये टू कट गया और इस टू से ये ट्वेल्व कटा सिक्स टाइम्स। तो देखो क्या क्या बचा मेरे पास, बचा x plus four is equals to six, x के साथ प्लस फोर है तो यहां हो जाएगा x plus four minus four और यहां हो जाएगा six minus four. x plus four minus four neutralize हो गया, x की वैल्यू देखो सिक्स माइनस फोर कितनी होती है, ये होती है टू। तो ध्यान दो, मैंने एक ही क्वेश्चन को तीन तरीकों से किया है। इसको आप कॉपी कर लीजिए, जिसको नहीं समझ आया ठीक है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। वैसे मुझे लगता है कि जिसने मेरी शुरू से वीडियोस अभी तक वॉच की हैं उनको ये बहुत इजी लग रहा होगा, बहुत इजी है। ये फर्स्ट चैप्टर का कंसेप्ट यूज किया है और ये इसी चैप्टर का कंसेप्ट यूज किया है, सेपरेशन एंड ट्रांसपोजिशन। ठीक है, कॉपी कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखें, चलिए नेक्स्ट क्या है, ये वाला, ये तो हमने छोड़ ही दिया था, ये भी कर लेते हैं। तो अब मैं सिर्फ एक ही मेथड कर रहा हूं, आप लोग बाकी मेथड ट्राई करके देखना। देखो three n minus five equals to twenty one, bracket के साथ थ्री लिखा है, किसमें रिलेशन में, मल्टीप्लीकेशन के रिलेशन में, ट्रांसपोजिशन से उधर ले जाओ तो ये हो जाएगा n minus five is equals to twenty one upon three.
ठीक है, ट्वेंटी वन अपॉन थ्री मतलब n माइनस फाइव की वैल्यू आएगी सेवन, थ्री के टेबल में ट्वेंटी वन आता है सेवन टाइम्स सेवन, n के साथ माइनस फाइव है तो ये माइनस फाइव जब इधर सेवन के पास जाएगा तो ये प्लस फाइव हो जाएगा। N सेवन, n की वैल्यू आई है सेवन प्लस फाइव और सेवन प्लस फाइव कितना होता है ट्वेल्व, तो n आ गया ट्वेल्व। इतना आसान है, देखो कितना इजी है, ट्रांसपोजिशन मेथड लगाइए, आराम से चीजें सॉल्व हो जाती हैं, इसलिए ये सिंपल इक्वेशंस कहलाती हैं। क्लियर है बच्चों? इसमें और आगे के हम पार्ट्स देखते हैं, इसमें और पार्ट्स दिए हुए हैं और वो क्या दिया है वो देखिएगा। देखिए सी वाला, सी वाले में क्या दिया है, three n minus five equals to minus twenty one. आपको वैल्यू निकालनी है एन की और एन है ब्रैकेट के अंदर और बाहर ब्रैकेट के पहले लिखा है थ्री, वो है मल्टीप्लिकेशन के रिलेशन में। थ्री इस ब्रैकेट के साथ, यहां पे ब्रैकेट है, थ्री इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई में है, तो क्या मैं ऐसा लिख दूं n minus five is equals to twenty one upon three, और इस ट्वेंटी वन के आगे नेगेटिव साइन है तो ये नेगेटिव साइन आ गया। कई बच्चे नेगेटिव साइन छोड़ देते हैं, बेटा साइन का ध्यान अच्छे से रखना, अगर साइन छोड़ा ठीक है तो पूरा क्वेश्चन गलत, ठीक है, साइन को कभी मत छोड़ना, साइन ही मेन है, ठीक है। अब देखना n minus five equals to minus twenty one upon three, next step क्या आएगी, क्या मैं बोल सकता हूं n माइनस फाइव की वैल्यू आएगी माइनस सेवन, भाई थ्री से ये ट्वेंटी वन कटा तो माइनस सेवन आया। अब इसके बाद क्या स्टेप आएगी, n equals to minus seven already था, माइनस फाइव ट्रांसपोजिशन से उधर गया तो ये प्लस फाइव हो गया, और n equals to minus seven plus five का मतलब माइनस टू आएगा, n is equals to minus two. Sir कैसे आया? मैं आप लोगों से कहूंगा कि मेरी सबसे पहली वीडियो वॉच करो, इंटीजर्स में बताया मैंने ये minus seven plus five minus two कैसे हुआ। क्लियर है? आगे ध्यान दीजिएगा, तो इसको रब कर दे, ठीक है, हम नेक्स्ट नेक्स्ट अटेम्प्ट करते हैं, इसको रब कर देते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, टू माइनस एक्स के साथ फोर का क्या रिलेशन, मल्टीप्लाई। बार बार वैसे ही क्वेश्चन है तो आप रट लो, इसको दिमाग में बिठा लो कि ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, आ गया होगा इतना तो समझ। टू माइनस एक्स के साथ है फोर, फोर है मल्टीप्लिकेशन के अंदर, तो ये हो जाएगा two minus x is equals to eight by four, क्योंकि मल्टीप्लाई में था ये फोर ट्रांसपोजिशन से इधर आया तो एट के नीचे आया, फोर से ये एट कटा टू टाइम्स, तो ये आ गया two minus x is equals to two.
ठीक है। अब यहां पे ध्यान देना, माइनस एक्स को यहीं छोड़ दो और ये टू जब इस टू के पास आएगा तो हो जाएगा टू माइनस टू, तो माइनस एक्स की वैल्यू आ जाएगी जीरो, ये आ गई जीरो। अगर माइनस एक्स की वैल्यू जीरो है, बात को समझना, माइनस एक्स की वैल्यू अगर जीरो है तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, वो भी जीरो होगी, क्योंकि मुझे पॉजिटिव देना था तो x की वैल्यू जीरो आई है। कई बच्चे यहाँ पे क्या करते हैं, सर आपने बताया था कि अगर माइनस एक्स की वैल्यू थ्री आ रही है तो x की वैल्यू माइनस थ्री आएगी। सर यहाँ पे माइनस एक्स की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब x की वैल्यू माइनस जीरो होगी। ये गलत है। मैंने जब नंबर लाइन पढ़ाई थी इंटीजर्स चैप्टर के अंदर, तो नंबर लाइन में मैंने बताया था zero is never negative nor positive, मतलब ये एक न्यूट्रल नंबर है, पॉजिटिव नेगेटिव हो ही नहीं सकता। आप जीरो के साथ कोई साइन नहीं लगा सकते, कभी मत लगाना भूल के, ठीक है। तो x की वैल्यू सिंपल जीरो आएगी इसमें। अच्छा क्वेश्चन था, टीचर का मनपसंद है, एग्जाम में दे सकती हैं। नोट कर लिया सबने? नोट कर लीजिए जल्दी से। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं ये वाला क्या है। ये क्वेश्चन ये दिया है टू प्लस एक्स ब्रैकेट के अंदर टू प्लस एक्स के साथ ब्रैकेट के बाहर लिखा है माइनस फोर। तो अभिषेक सर आपने बोला जो ब्रैकेट वाली चीज है उसको यहीं लिखे रहने दो, ब्रैकेट के सामने जो चीज बाहर जो चीज लिखी है उसको दूसरे साइड पे नीचे ले जाओ। क्यों ले जाओ? क्योंकि इंटू था ये डिवाइड में चला जाएगा। हाँ मैंने ये चीज बोली है, ठीक है। देखना कैसे, ये यहां जब जाएगा तो ये हो जाएगा एट अपॉन माइनस फोर, भाई पूरा माइनस फोर यहां जाएगा ना, ये हो गया। अब देखो फोर में एट आता है टू टाइम्स, तो यहां पे ध्यान देना ये सर डिनोमिनेटर में नेगेटिव साइन है, इसका क्या होगा? फिर से मैं बोलता हूं पहला चैप्टर देखना, फ्रैक्शन में कभी डिनोमिनेटर में नेगेटिव साइन नहीं आता। यहां पे आया है, अगर आया है तो इस नेगेटिव साइन को ऊपर लिख दो, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में आएगा two plus x is equals to minus two. Sir ये माइनस टू कैसे आया? फोर से एट कटा टू टाइम्स, ठीक है, ये नेगेटिव साइन ऊपर चला गया तो यहां आया माइनस टू। इतना इजी है। एक्स की वैल्यू क्या आएगी? एक्स की वैल्यू आएगी जो यहां पे टू लिखा है, ये टू ट्रांसपोजिशन से इधर जाएगा तो ये माइनस टू है, इस टू के आगे कोई साइन नहीं है तो इसका मतलब पॉजिटिव साइन है। ये जब ट्रांसपोजिशन मेथड से उधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस टू, तो x equals to minus two minus two, ठीक है। अब x equals to minus two minus two का क्या मतलब? Minus two minus two similar sign है, नंबर ऐड हो जाएगा, तो टू प्लस टू होता है फोर और साइन नेगेटिव ही आएगा, तो x की वैल्यू आ गई माइनस फोर। है आसान, ठीक है। आगे देखें, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है, solve the following equation four equals to five और फिर ब्रैकेट में दिया है p माइनस टू। अभी तक हमने जितने क्वेश्चंस देखे 4.2 में 4.3 में क्वेश्चन नंबर 2 तक, वहां पे सारे वेरिएबल लेफ्ट हैंड साइड में थे। अब तुम देख रहे हो कि वेरिएबल राइट हैंड साइड में है, तो कंफ्यूजन मत लाओ दिमाग में, कहीं पे भी तो हो सकते हैं, ठीक है ना भाई। वेरिएबल इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, क्या दिक्कत है। देखना अब यहां पे p माइनस टू के साथ 5 का क्या रिलेशन है, मल्टीप्लिकेशन, सेम चीज है। ये 5 मल्टीप्लाई का साथ छोड़ेगा, मतलब ब्रैकेट का साथ छोड़ेगा, तो ये 5 जब उधर जाएगा ट्रांसपोजिशन से, तो ये क्या फोर अपॉन फाइव हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। अब p के साथ माइनस टू का क्या रिलेशन है, ये है मतलब p के साथ इस 2 का रिलेशन है नेगेटिव, ये चीज उधर जाएगी तो पॉजिटिव हो जाएगी, तो ध्यान दो ये हो जाएगा four by five plus two is equals to P. अब चैप्टर फ्रैक्शंस एंड डेसिमल्स में फ्रैक्शन में मैंने बताया है क्या करना है, डिनोमिनेटर आ गया four by five plus two, तो इसका एलसीएम लो 5 और ये आएगा 4 प्लस 10। कैसे आया सर यहाँ पे 10? देखो इस 2 के नीचे 1 है, देखना वो पूरी सीरीज आप देखो, वो वाली फ्रैक्शन एंड डेसिमल वाली, उसमें एक एक क्वेश्चन में मैंने ये चीज समझाई थी, फिर से यहां बता देता हूं। टू बाय वन, फाइव और वन का एलसीएम फाइव, फाइव के टेबल में 5 आता है 1 टाइम्स, 1 इंटू फोर होता है 4, 1 के टेबल में 5 आता है 5 टाइम्स, 5 इंटू न्यूमरेटर 10 आएगा, तो 4 प्लस 10 इक्वल्स टू पी, मतलब ये आएगा 14 upon five is equals to P. ये आ गई आपकी पी की वैल्यू। इस क्वेश्चन में पी की वैल्यू आ गई और वो आई है 14 बाय 5। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करिए, चलिए इसमें क्या दिया है, देखो minus four is equals to five bracket में पी माइनस टू, तो हम क्या कर रहे हैं माइनस फोर यहीं पे लिखे रहने देते, ये 5 इधर आया अपॉन में आ गया, भाई यहां पे ब्रैकेट का साथ छोड़ा, ये है पी माइनस टू, ठीक है। अब यहां पे अब क्या करेंगे बोलो जल्दी से, माइनस टू को सर इधर ले जाएंगे तो ले जाओ, ये हो जाएगा minus four upon five plus two is equals to P, ठीक है। अब क्या करोगे, ये ये एक फ्रैक्शन है minus four by five plus two, ठीक है, तो यहां पे एलसीएम लोगे, ले लो एलसीएम, ये आया 5, 5 के टेबल में 5 आता है 1 टाइम्स, 1 इंटू माइनस फोर होता है माइनस फोर, ये प्लस का साइन, अब यहां पे टू अकेला एक होल नंबर लिखा हुआ है, इस टू को फ्रैक्शन एज्यूम करो टू बाय वन। अब वन के टेबल में फाइव आता है फाइव टाइम्स, ठीक है, वो फाइव इंटू टू करेंगे तो यहां पे आएगा टेन और ये आएगा इक्वल्स टू पी। पी यहीं पे ही है, वो जिस साइड पे था पी वहीं पर ही है, हम इस साइड पे सॉल्व कर रहे हैं, अब सारी वैल्यू इधर जा रही है, ठीक है। तो देखना माइनस फोर प्लस टेन का मतलब प्लस सिक्स, तो ये आ जाएगा six upon five which is equals to P. Six upon five. देखो minus four plus ten, ten में से फोर गया क्योंकि फोर का साइन अलग था, वो था नेगेटिव साइन, नेगेटिव इंटीजर था, ठीक है। तो टेन में से फोर गया, सिक्स आया, पॉजिटिव सिक्स आया, क्यों? क्योंकि नंबर टेन बड़ा था। तो ये था ए और बी पार्ट क्वेश्चन नंबर थ्री का, ठीक है। इसमें और क्वेश्चंस हैं वो भी देख लेते हैं, चलिए। इसका सी डी ई आप लोग मेरे साथ करिए। सबसे पहले हम सी चालू करते हैं, ध्यान देना। अब यहां पे देखो है आसान है, कुछ मुश्किल नहीं है। देखो यहां पे t प्लस टू एक ब्रैकेट के अंदर है, ठीक है, उसके बाहर थ्री लिखा है और थ्री के आगे प्लस फोर लिखा है, थ्री के आगे फोर भी है। तो सबसे पहले हम थ्री को सॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आप पीछे वाला क्वेश्चन देखेंगे तो यहां पे ब्रैकेट के आगे फाइव था, बट फाइव के आगे कुछ नहीं था, उसके आगे सिर्फ इक्वल टू साइन था। इस क्वेश्चन में आपको थ्री तो दिया है ब्रैकेट के आगे, उस थ्री के आगे फोर भी है जो कि एडिशन के रिलेशन में है। तो क्या मैं ऐसा कर सकता हूं ट्रांसपोजिशन मेथड से कि इसको सिक्सटीन माइनस फोर कर दूं और ये आ जाएगा three bracket t plus two. Clear है ना, ऐसे ही होगा ना। देखो ये फोर था, इस फोर को मैं सिक्सटीन के पास ले गया ट्रांसपोजिशन मेथड से, तो सिक्सटीन माइनस फोर हो गया ट्वेल्व और आपकी इक्वेशन आ गई twelve equals to three bracket t plus two. अब तो तुम लोग कर लोगे, पिछला क्वेश्चन ऐसा ही था। क्या करोगे, थ्री को ब्रैकेट से हटाओगे तो वो थ्री इंटू के रिलेशन में था, वो उधर गया डिवाइड में चला जाएगा, तो ये चला जाएगा twelve by three is equals to t plus two. और ट्वेल्व बाय थ्री का मतलब होता है four, four is equals to t plus two. अब t की वैल्यू पता करनी है और t के साथ प्लस टू है, वो प्लस टू उधर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा four minus two is equals to t. और t की वैल्यू क्या निकली बच्चों, t की वैल्यू निकली है आपकी कितनी, फोर माइनस टू मतलब टू। है आसान, जैसा चैप्टर है वैसे ही क्वेश्चंस हैं, सिंपल, ठीक है, कोई बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत इजी है, बस कंसेप्ट पकड़ने हैं। अगर कंसेप्ट समझ आ गए हैं, पूरी वीडियो आपने अच्छे से वॉच की है पूरे लगन के साथ, तो ही समझ आएगा, नहीं तो कंफ्यूजन्स तो रहेंगी, ठीक है। अब ध्यान देना, नेक्स्ट भी करके देखते हैं एक, चलो ये डी वाला उठाते हैं, क्या है इसमें, इसको मैं क्लियर करता हूं, क्या है, फोर प्लस फाइव ब्रैकेट के अंदर पी माइनस वन, तो देखो फाइव ब्रैकेट में पी माइनस वन, अभी छोड़ दो यहीं पर ही। इसके साथ सबसे पहली चीज मुझे दिख रही है फोर एक्स्ट्रा लिखा हुआ, उस फोर को उधर ले जाओ तो ये हो जाएगा thirty four minus four. Next step आएगी five bracket p minus one is equals to thirty four minus four होता है थर्टी, ठीक है। अब ब्रैकेट के साथ फाइव लिखा है इनटू के रिलेशन में, ये हो जाएगा p minus one is equals to thirty upon five, और थर्टी अपॉन फाइव का मतलब होता है सिक्स, यस, तो p minus one की वैल्यू आएगी सिक्स। माइनस वन ट्रांसपोजिशन से उधर जाएगा तो पॉजिटिव वन हो जाएगा, तो p is equals to six plus one, और p की वैल्यू आई कितनी, सेवन। क्लियर है, ये आंसर है। तो ये स्टेप्स आप ध्यान रखिए, ठीक है, डायरेक्ट स्टेप लिखने की कोशिश मत करिएगा, कहीं ना कहीं गलती हो जाती है साइन की, ठीक है। एक क्वेश्चन और करें, चलो ये क्वेश्चन भी करके देखते हैं क्या है। Zero is equal to sixteen plus four bracket में माइनस एम माइनस सिक्स, तो ब्रैकेट जो एम माइनस सिक्स है उसके साथ फोर जो लिखा हुआ है इस चीज को भी यहीं छोड़ देते हैं, ठीक है। ये 16 जब इक्वल टू साइन के इधर गया तो इक्वल टू साइन के ऑलरेडी वहां पे जीरो था, कुछ भी नहीं था, जीरो था, ठीक है। तो ये जब 16 उधर जाएगा तो ये माइनस सिक्सटीन हो जाएगा, is equals to four bracket में एम माइनस सिक्स। आपको समझ आ रहा है सर आपने जीरो क्यों नहीं लिखा? भाई तुम्हें लिखना है लिख दो, वैसे कोई उसका फायदा नहीं है। जीरो माइनस सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन ही है, तो मैंने वो जीरो दिखाया नहीं, ठीक है, बस मैं सिक्सटीन को डायरेक्ट उधर ले गया तो वो चीज दिख रही है कि वहां पे माइनस सिक्सटीन गया। क्लियर है? आगे ध्यान देना, माइनस सिक्सटीन अपॉन फोर कर दूं क्योंकि ये वाला फोर ट्रांसपोजिशन से उधर जाएगा तो इंटू हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, is equals to m minus six, और माइनस सिक्सटीन बाय फोर का मतलब क्या, माइनस फोर, तो यहां पे स्टेप आएगा minus four is equals to m minus six. अब बताओ माइनस सिक्स उधर गया तो क्या, प्लस सिक्स, तो m इधर है और माइनस सिक्स जब उधर गया तो ये माइनस फोर प्लस सिक्स हो गया। माइनस फोर प्लस सिक्स मतलब m की वैल्यू टू आई है, तो ये लो m की वैल्यू टू। इस क्वेश्चन का आंसर क्लियर है। M की value two, minus four plus six मतलब टू, क्लियर है। तो ये थे सारे क्वेश्चंस जो हमने अटेम्प्ट करके देखे। क्वेश्चन नंबर थ्री तक हमने किया, और देखते हैं इसमें आगे कुछ है क्या। यस, एक क्वेश्चन और है। क्या दिया है उसमें, बोला है कंस्ट्रक्ट थ्री इक्वेशंस, तीन इक्वेशंस ऐसी बनाइए जिसकी starting with x equals to two हो रही हो। तो x इक्वल्स टू टू का मतलब क्या, ठीक है, मतलब आपको तीन इक्वेशन ऐसी बनानी है जहां पे x की वैल्यू टू आनी चाहिए।
ये ये बोल रहा है। ऐसी आपको तीन इक्वेशन ऐसी बनानी है जहां पे x की वैल्यू माइनस टू आनी चाहिए। मतलब आप इक्वेशन बताइए जहां पे आपकी value x equals to two आ रही है, तीन इक्वेशन ऐसी बताइए। देखो क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि हम यहां पे कर देते हैं six plus x is equals to, अब टू आना चाहिए, x की वैल्यू टू आनी चाहिए, तो ये सिक्स जब इधर जाएगा तो ऐसी क्या चीज है जिसमें से सिक्स कम होगा, क्योंकि ये नेगेटिव साइन में उधर जाएगा, तो एट में से जब माइनस सिक्स होगा तो x equals to to आ जाएगी। ये एक इक्वेशन हो गई। और बताइए, ठीक है, क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि यहाँ पे माइनस एक्स वाली एक इक्वेशन मैं आपको दे रहा हूं, ध्यान देना। यहां पे क्या मैं ऐसा कर दूं कि आ, यहां मैं ले लेता हूं seven minus x, seven minus x is equals to, क्या मैं यहां पे नाइन लिख दूं? देखिएगा, अगर मैं यहां पे seven minus x equals to nine लिखता हूं तो ये जब सेवन इधर आएगा तो नाइन माइनस सेवन टू होगा, माइनस नहीं, इधर नाइन ना करके हम एक काम करते हैं, यहां पे हम कर देते हैं माइनस नाइन, ठीक है। अब अब आपको समझ आएगा, माइनस नाइन और ये सेवन इधर गया तो ये कर दो माइनस सेवन, ये माइनस सेवन इधर गया तो ये हो जाएगा प्लस सेवन, तो माइनस नाइन प्लस सेवन मतलब माइनस टू, तो माइनस एक्स की वैल्यू माइनस टू, एक्स की वैल्यू टू आएगी। तो एक इक्वेशन ये है, ठीक है। आप कुछ भी बना सकते हो, कुछ भी फॉर्मेशन करो, आपका आंसर जो आना चाहिए वो x इक्वल टू टू आना चाहिए। ये ये चेक करना चाहता है इस क्वेश्चन के थ्रू, क्या आपको समझ आया कि x इक्वल्स टू टू करने के लिए आप क्या क्या कॉम्बिनेशन बिठा सकते हैं, ठीक है। ये बस चेक करना चाह रहा है। मैं इसमें एक चीज और कर सकता हूं कि मैं यहां पे कर दूं x plus thirteen is equals to fifteen. देखो ये प्लस थर्टीन इधर गया फिफ्टीन के पास तो माइनस थर्टीन हो जाएगा, और माइनस थर्टीन होगा तो फिफ्टीन माइनस थर्टीन टू होता है, तो x की वैल्यू आ गई टू। तो ये मैंने तीन इक्वेशन आपको बना के दिखाई है, आप भी तीन इक्वेशन ऐसे बनाइए जिसमें x की वैल्यू माइनस टू आ रही हो, ठीक है। तो आप सॉल्व करिए, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए समझ आया कि नहीं आया। इसमें और हम आगे क्वेश्चंस देखते हैं क्या हमें दिए इस एक्सरसाइज में और क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है, set up an equation and solve them to find the unknown numbers। ठीक है, आपको Statements दी हैं और आपको इन Statements के को पढ़ के आपको इक्वेशंस फॉर्म करनी है, इक्वेशंस को फिर सॉल्व भी करना है। तो चलो पहली चीज देखते हैं क्या है, add four to eight times a number. वो कह रहा है फोर को ऐड करो, देखो जो आपके काम के वर्ड्स है ना उनको उठाओ, तो ऐड करो फोर को किसके साथ, टू, टू किसके साथ, एट टाइम्स, और टाइम्स का मतलब मैंने बताया था मल्टीप्लिकेशन होता है, eight times a number, a number, तुम्हें नंबर नहीं पता, ठीक है, तो कुछ भी नंबर ले लो। देखो मैं यहां पे सॉल्व करता हूं, मैं क्या ऐसा बोल दूं, let the number be x, तो let the number be x, मैंने नंबर को x मान लिया। अब वो कह रहा है 8 टाइम्स ऑफ अ नंबर, तो यहां पे मैं स्टेटमेंट लिखूंगा पहले 8 टाइम्स अ नंबर। तो इस नंबर का 8 टाइम्स कितना होगा, क्या मैं बोल सकता हूं 8x? भाई 8 times of a number, 8 into x, 8 times a number हो गया। ऐड 4, इसमें 4 ऐड करो तो क्या मैं बोलूंगा मेरी इक्वेशन बनेगी 8x प्लस 4। भाई 4 ऐड कर दिया, यू गेट, यू गेट का मतलब इक्वल टू का साइन, यू गेट 60। ये बन गई आपकी इक्वेशन। अब इस इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करोगे? वैसे ही करोगे, क्या करोगे? ट्रांसपोजिशन मेथड कि 8x is equals to 60 minus 4 कर दूं, भाई ये प्लस 4 है, ट्रांसपोजिशन से उधर जाएगा माइनस 4 हो जाएगा, और 60 माइनस 4 मतलब 8x की वैल्यू कितनी आई, ये आई सर 56। अब क्या करोगे, 8 के साथ x का क्या रिलेशन है, मल्टीप्लिकेशन, ये 8 x का साथ छोड़ेगा उधर जाएगा डिवाइड में चला जाएगा, तो x की वैल्यू आएगी 56/8। क्लियर है? क्लियर है? अब 56/8 क्या कट रहा है, तो काट दो, बताओ कितना होता है, 8 इंटू 8 64, 8 इंटू 7 56। तो बात को समझना, ये 8 इंटू 7 से कटेगा, मतलब x की वैल्यू 7 आएगी। इसका मतलब यहां पे तुम्हारा जो नंबर तुमने सपोज किया था x, वो आ गया 7। अब तुम्हारा आंसर सही आया या गलत, हो सकता है टीचर ये भी तुमसे बोले कि वेरीफाई करो, तो वेरीफाई कैसे करोगे? वेरीफाई करने के लिए तुम्हें इस 7 को इस एलएचएस में सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा, ठीक है, और आरएचएस देखना पड़ेगा क्या 60 आ रहा है या नहीं आ रहा। 2 मिनट करके देखो, 7 इंटू एक्स मतलब x की जगह 7 को सब्सटीट्यूट कर दो, तो 8 इंटू 7 कितना होता है, 56, 56 प्लस 4 60 आ रहा है, इसका मतलब मेरा आंसर भी सही आया। क्लियर है? ये था इसका फर्स्ट पार्ट, क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन। कॉपी कर लीजिए, ठीक है। हम इसको सेकंड वाला देखते हैं, सेकंड वाले में क्या दिया है। सेकंड वाले में स्टेटमेंट दिया है हमें कि 1/5 ऑफ अ नंबर, 1/5 का मतलब मैंने बताया था थ्योरी जब इसका पढ़ाया, 1/5 का मतलब होता है 1/5, ठीक है, 1/5 ऑफ अ नंबर, कोई एक नंबर। तो हम सबसे पहले यहां लिखेंगे लेट द अननोन नंबर, क्योंकि अननोन नंबर हमें नहीं पता ना, क्वेश्चन में बोला है, तो वो हम बोलेंगे let the number be x. हम नंबर को x मान लेते हैं। सर आप हर बार x ले रहे हो, कोई और दूसरा वेरिएबल लो ना, ले लो भाई, कोई दूसरा वेरिएबल ले लो। चलो यहाँ पे हम लेते हैं इसको m, let the number be m, ठीक है, कोई भी वेरिएबल ले सकते हो, let the number be m। अब 1/5 ऑफ अ नंबर, तो 1/5 ऑफ अ नंबर ठीक है, minus four, one fifth of a number minus four, तो ये one fifth of a number है, माइनस फोर जब करूंगा तो ये मुझे देगा थ्री। ये हो गई आपकी इक्वेशन फॉर्म। अब माइनस फोर इधर जाएगा तो इसके नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा, one by five into m is equals to three plus four, और थ्री प्लस फोर का मतलब क्या होता है, ये होता है सेवन। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि m बाय फाइव, देखना one by five into m मतलब m बाय फाइव, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई कर दिया तो m by five is equals to seven, और m की वैल्यू आएगी सेवन इंटू फाइव, और सेवन इंटू फाइव होता है थर्टी फाइव। ये हो गया क्वेश्चन, ये था इसका सेकेंड पार्ट, ठीक है। One fifth of a number minus four gives three, तो ये हो गया। वो m क्या है, वो अननोन नंबर क्या है, वो है थर्टी फाइव। इसका सी पार्ट चलिए उठाते हैं। इसके सी पार्ट में क्या है, इसको बोर्ड को डिलीट कर देते हैं, ठीक है। इसका सी पार्ट क्या है, if I take three fourth of a number, अगर मैं लेता हूं three fourth of a number, किसी नंबर का थ्री फोर्थ एंड एड थ्री, तो बात को समझना, of a number, of a number, number मुझे नहीं पता, तो अगेन मैं बोलूंगा let the number be x, let the number be x, ये रहा नंबर x, ठीक है। I take three fourth of a number, तो three fourth of a number, three fourth of a number का मतलब होता है क्या, three by four into x, of का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, तो three by four of x, three fourth of a number मैंने ले लिया, and add three to it, और उसमें थ्री ऐड कर दो, तो इक्वेशन क्या बनेगी, three by four into x था, इस पूरी चीज में जब मैं ऐड करूंगा थ्री, ठीक है, आई गेट ट्वेंटी वन, मुझे मिलेगा ट्वेंटी वन। ये आपकी इक्वेशन फॉर्म हो गई। चलिए जल्दी से सॉल्व करिए। इस ब्रैकेट के साथ प्लस थ्री है, ये प्लस थ्री ट्रांसपोजिशन मेथड से उस साइड जाएगा, तो ये हो जाएगा three by four into x is equals to twenty one minus three, और ट्वेंटी वन माइनस थ्री होता है एटीन, तो यहां पे तुम्हारा आ गया three by four into x is equals to twenty one minus three is eighteen. Clear है? अब x के साथ थ्री बाय फोर इंटू के रिलेशन में है, इसको मुझे हटाना है, तो ये चीज उधर जाएगी डिवाइड में, तो x की वैल्यू क्या आएगी, x की वैल्यू आएगी एटीन डिवाइडेड थ्री बाय फोर, और 18 डिवाइडेड थ्री बाय फोर, चैप्टर फ्रैक्शन याद करो, उसका थ्योरी याद करो क्या था, डिवाइड का साइन हटाना है, इनटू लगा दो, तो ये आ जाएगा x is equals to 18 multiply, divide का साइन हटाया मल्टीप्लाई हो गया, थ्री बाय फोर जो बाद का फ्रैक्शन दिया है वो रेसिप्रोकल हो जाता है, तो ये हो जाएगा फोर बाय थ्री।
और जैसे ही फोर बाय थ्री हुआ तो आपको दिख रहा है थ्री से एटीन कटा, कितने टाइम्स, सिक्स टाइम्स, सिक्स इंटू फोर, तो ये x की वैल्यू आ गई, सिक्स इंटू फोर होता है ट्वेंटी फोर, तो ये आ गया x इक्वल्स टू ट्वेंटी फोर। ठीक है, क्लियर है? इस तरीके से सॉल्व करना है। हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, व्हेन आई सब्ट्रैक्ट 11, चलिए बोर्ड क्लियर कर देते हैं। नेक्स्ट लास्ट वाला क्या है, when I subtract 11 from twice a number, वो कह रहा है जब मैं 11 को सब्ट्रैक्ट करूंगा किससे, फ्रॉम किससे करना है, ट्वाइस अ नंबर, तो हम यहां लिखेंगे let the number be x, let the number be x. अब ट्वाइस अ नंबर कितना होगा, twice a number, twice a number ये हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ एक्स। ठीक है, वो कह रहा है when subtracted 11 from 2x, जब 2x में से मैं 11 को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो 2x माइनस 11 फ्रॉम बोला था 11 को कहां से सब्ट्रैक्ट करना है, 2x में से सब्ट्रैक्ट करना है, इसलिए माइनस इलेवन पहले बाद में आएगा, पहले नहीं आएगा, बाद में लगाया। द रिजल्ट वाज, रिजल्ट वाज का मतलब इक्वल टू का साइन 15। कर लोगे सॉल्व, जल्दी से सॉल्व करो, बताओ 2x की वैल्यू क्या आई, ये आई सर 15 प्लस 11, और 15 प्लस 11 मतलब 2x की वैल्यू आएगी 26। क्लियर है? और x की वैल्यू कितनी आएगी, ये आएगी 26 बाई टू, और 26 बाई टू का मतलब क्या होता है, x की वैल्यू आएगी 13। खत्म कहानी, इतना आसान है। क्लियर है? तो हमने देखा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में कुछ बहुत सिंपल से हमें वर्बल स्टेटमेंट दिए थे, उन वर्बल स्टेटमेंट को मैंने एल्जेब्रिक स्टेटमेंट में चेंज किया, एल्जेब्रिक स्टेटमेंट को सॉल्व किया और मैं आंसर सॉल्व करके आपको बताए। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी ऐसे ही कुछ सिखा रहा है आपको। अच्छा, इसके और भी पार्ट्स हैं, चलिए वो और पार्ट सॉल्व कर लेते हैं। मुन्ना, किसी के बारे में बात की है मुन्ना, ठीक है, सब्ट्रैक्ट्स थ्राइस द नंबर, वो सब्ट्रैक्ट करता है किसी नंबर का थ्राइस, थ्राइस द नंबर, इसको मैंने पकड़ लिया, ठीक है। थ्राइस, थ्राइस का मतलब होता है थ्री टाइम्स, ठीक है। तो thrice the number of notebooks he has from 50, वो किसमें से सब्ट्रैक्ट कर रहा है, 50 में से। ये स्टेटमेंट की हिंदी समझना, मुन्ना ने सब्ट्रैक्ट किया किसी नंबर का थ्री टाइम्स, ठीक है। अब वो जो था वो ऑफ नोटबुक्स था, तो ये हमारे अभी काम का नहीं है, हमें इक्वेशन फॉर्म करनी है। ही हैज फ्रॉम 50, जो उसके पास नोटबुक्स थी, तो नंबर ऑफ नोटबुक्स, यहां पे जो ध्यान देने वाली चीज है, अगर आप ध्यान से स्टेटमेंट पढ़ो तो द नंबर ऑफ नोटबुक्स हमने ली है एक्स, तो हम यहां बोलेंगे let the number of notebooks is equals to x. मैं अगर नोटबुक्स का टोटल नंबर मानूं x, ठीक है, अब वो बोल रहा है thrice, three times, thrice of notebooks. Thrice of notebooks का मतलब क्या? थ्राइस ऑफ नोटबुक्स का मतलब होता है three times of x. Clear है? ठीक है। वो इस चीज को जब सब्ट्रैक्ट करेगा 50 में से, ठीक है, अब बात को समझना, 50 में से जब वो सब्ट्रैक्ट करेगा 3x को, ठीक है, तो उसको रिजल्ट क्या मिला? रिजल्ट का मतलब इक्वल टू 8, तो उसको रिजल्ट मिला 8। ये आ गया। सॉल्व करिए, देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स यहीं पे रहेगा और 8 के पास 50 चला जाएगा तो ये जाएगा 8 माइनस फिफ्टी, ठीक है। अब माइनस थ्री एक्स की वैल्यू क्या आई? माइनस थ्री एक्स की वैल्यू आई है एट माइनस फिफ्टी, मतलब आंसर नेगेटिव में आएगा। 50 में से 8 गए मतलब 42, ठीक है। अब x की वैल्यू क्या है? x की वैल्यू आएगी minus forty two upon minus three, minus minus numerator denominator में प्लस बन गया, कट गया ऊपर नीचे प्लस बन गया, और 3 से 42 काट दीजिए तो ये हो जाएगा 3 वन टाइम्स 3 बचा 12, 3 4 टाइम्स 12, तो x की वैल्यू आएगी 14। ये आ गया। तुमने क्या लिया था? The number of notebooks x, तो हमारा आंसर आया the number of the notebooks is 14। Total number of notebooks कितनी निकली? 14। क्योंकि क्वेश्चन हमसे स्टेटमेंट में पूछा है तो हमारा जवाब भी स्टेटमेंट में आएगा। The total number of notebooks are 14। Clear है? इसका सेक और एफ पार्ट देखते हैं। एफ पार्ट में क्या दिया है? एफ पार्ट में दिया है Ibnhal, Ibnhal thinks of a number, किसी नंबर के बारे में सोचा। इब्नल कौन? किसी के बारे में बात हो रही है, किसी का नाम दिया है वो, ठीक है। Ibnal thinks of a number, वो किसी नंबर के बारे में सोचता है, तुम्हें नहीं पता उसने किस नंबर के बारे में सोचा। तो हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे let the number thinked by Ibnal is x. चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं, क्लियर कर देते हैं बोर्ड को। और इब्नल के बारे में अब हम बात कर रहे हैं, हम एफ वाला सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। हम बोलेंगे यहाँ पे let the number thinked by, जो सोचा गया है, thinked by Ibnal, I B E N H A L, Ibnal is equals to X. उसने किसी नंबर के बारे में सोचा है, फुल स्टॉप लगा है, ये क्लियर स्टेटमेंट दिया था। आगे इफ शी एड्स, इब्नल किसी लड़की, कोई लड़की के बारे में बात हो रही है, ठीक है। If she adds 19 to it, वो अगर इस x के साथ 19 को ऐड कर देती है तो मैं बोलूंगा x प्लस 19, ठीक है। And divides the sum by 5, अगर इस सम को, ये सम को वो 5 से डिवाइड करती है तो मैं देखो यहां पे कर देता हूं x plus nineteen by five. तो मेरे पास ये वाली जगह है, ध्यान देना, x plus nineteen divided by five, यही तो स्टेटमेंट में बोला है। If she adds 19 to it and divides the sum by 5, हमने कर दिया, she will get 8, she will get 8। Clear है? अब ध्यान देना, ये एक पूरा फ्रैक्शन है, न्यूमरेटर की वैल्यू है x plus 19 और डिनोमिनेटर की वैल्यू है सिर्फ 5। तो हमें डिनोमिनेटर रिमूव करना है, 5 उधर जाएगा इनटू में चला जाएगा क्योंकि यहाँ पे डिवाइड के रिलेशन में, तो इसको सॉल्व करते हैं, x plus nineteen is equals to eight into five, और 8 इंटू 5 कितना होता है? यस 40। तो x plus nineteen five into eight is, ठीक है। अब प्लस 19 को रिमूव करना है, ये ट्रांसपोजिशन से वहां पे जाएगा, तो x की वैल्यू आएगी 40 माइनस 19, और 40 माइनस 19 का मतलब क्या? 40 माइनस 19 का मतलब 10 में से 9 गए 1, 3 से कैरी लिया होगा, यहाँ पे 3 में से 1 गया 2, तो वो नंबर है 21। उसने जिस नंबर के बारे में सोचा था वो नंबर था 21। आप चेक भी कर सकते हैं इसमें करके क्या कि 21 में प्लस 19 कर दो, 21 में अगर तुम प्लस 19 करोगे तो ये आएगा 40, 40 को अगर 5 से डिवाइड करोगे तो आएगा 8, तो L H S R H S equal आ जाएगा। वेरीफाई भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमने सॉल्व किया एफ पार्ट, ठीक है। अब जी पार्ट सॉल्व करके देखते हैं एक बार, जी पार्ट में क्या दिया है। तो चलिए इसको भी क्लियर कर देते हैं बोर्ड को। जी पार्ट पढ़ते हैं। जी पार्ट में क्या है? Anwar thinks of a number, again एक नाम दिया है अनवर, उसने भी किसी नंबर के बारे में सोचा, तो हम बोलेंगे let the number be x, या let the number thinked by Anwar is x. तो मैं यहां पे एक छोटा सा स्टेटमेंट लिख रहा हूं, let the number be x. If he takes away seven, takes away seven मतलब सब्ट्रैक्शन की बात हो रही है, ठीक है, from five one by two of the number. तो बात को समझो, हमारा जो काम का स्टेटमेंट है वो अभी क्या है, हमारे काम का स्टेटमेंट है ये from five by two of the number. तो five by two of the number क्या होगा, मैं यहां पे लिख रहा हूं five by two of number, ये हो जाएगा क्या, five by two into x, यही है ना, five by two of number, of का मतलब मल्टीप्लीकेशन, तो five by two of a number हो गया। जब वो क्या करेगा, if it takes away seven, अगर वो इस चीज में से 7 को बाहर निकालेगा तो मतलब वो सब्ट्रैक्ट करेगा इसमें से, तो क्या इक्वेशन बनेगी, क्या मैं बोल सकता हूं इक्वेशन बनेगी five by two into x bracket के अंदर, इस पूरे में से अगर वो 7 को बाहर निकाले मतलब माइनस सेवन करे तो उसको क्या मिल रहा है, रिजल्ट, रिजल्ट उसको मिल रहा है 23। तो यहां पे ये वैल्यू आ गई 23। ये बन गई आपकी इक्वेशन। कैसे सॉल्व करोगे सर, इस पूरे ब्रैकेट के साथ माइनस सेवन लिखा है बात को समझना, इंटू नहीं है, माइनस सेवन है, ये माइनस सेवन इधर जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा five by two into x, ये पूरे ब्रैकेट ऐसे का ऐसे यहां रहेगा, माइनस सेवन उधर गया तो ये हो गया ट्वेंटी थ्री प्लस सेवन, ठीक है, और ये हो जाएगा five by two into x is equals to thirty. अब क्या करोगे, किसकी वैल्यू निकालनी है, एक्स की, एक्स के साथ एक्स्ट्रा क्या लिखा फाइव बाई टू, किस रिलेशन में, इन टू में, उधर जाएगा डिवाइड हो जाएगा, तो क्या मैं बोलूंगा एक्स की वैल्यू आएगी थर्टी डिवाइडेड का साइन और फाइव बाई टू। अब ये डिवाइडेड का साइन चेंज होगा इन टू में, तो एक्स की वैल्यू आएगी thirty multiplied with two by five, reciprocal हो जाएगा, और फाइव से थर्टी कटेगा सिक्स टाइम्स, तो ये कट गया सिक्स टाइम्स, और सिक्स इंटू टू होता है ट्वेल्व, दैट मीन्स एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व। तो ये आंसर है लास्ट वाला, वो है जी। क्लियर है बच्चों? तो जी का आंसर आया क्या, x इक्वल्स टू ट्वेल्व। जो नंबर अनवर ने सोचा था वो नंबर था ट्वेल्व। तो आप इस तरीके के रिडल्स बना के भी लोगों से अपना सवाल कर सकते हो, ठीक है। ये इक्वेशन बनाने का तरीका है, स्टेटमेंट को चेंज करने का तरीका बताया है। इतने अच्छे क्वेश्चन से मजा आ रहा होगा तुम लोगों को, ठीक है। आगे देखना, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है, अच्छे बड़े बड़े स्टेटमेंट लिखे हैं, ठीक है, डरना नहीं है इन स्टेटमेंट्स को देख के। सिंपल सा जो स्टेटमेंट लिखा है उसको पढ़ो और करो सॉल्व। चलो पहला मैं करके दिखाता हूं क्या। The teacher tells the class. अच्छा ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी थ्योरी पार्ट में अटेम्प्ट कर चुके हैं, आपको याद होगा देखना। एक टीचर है, उसने अपनी क्लास से बोला कि जिसके हाईएस्ट मार्क्स आए हैं, ठीक है, वो बराबर है उसके जिसके कम से कम मार्क्स हैं, लोएस्ट मार्क्स का जब मैं ट्वाइस कर देता हूं, टू टाइम्स कर देता हूं, लोएस्ट मार्क का जब दो गुना कर देता हूं तो, और उसमें प्लस सेवन भी करता हूं, तो मेरे काम की चीजों को मैं अंडरलाइन कर रहा हूं। मेरे काम की चीजें क्या क्या दी हैं यहाँ पे ध्यान देना, मेरे काम की चीजें क्या क्या दी हैं। तो मेरे काम की चीजें दी हैं हाईएस्ट मार्क्स, ठीक है, फिर वर्ड क्या दिया है, twice the lowest marks plus seven. तो मैं क्या ऐसा बोल सकता हूं, लेट द हाईएस्ट मार्क्स, या नहीं, देखो हाईएस्ट मार्क को मैं एक्स नहीं लूंगा यहां पे, ठीक है, मैं किसको लूंगा, मैं लोएस्ट मार्क, क्योंकि मुझे लोएस्ट मार्क्स नहीं पता ना कितने हैं, और लोएस्ट मार्क को उसने दो गुना किया है, तो लोएस्ट मार्क को हम एक काम करते हैं, let the lowest marks is equals to x. अब लोएस्ट मार्क का ट्वाइस कितना होगा? Twice, twice of lowest marks, L M लिख रहा हूं, ये होगा टू एक्स, ठीक है। अब वो कह रहा है जब टू एक्स में मैं प्लस सेवन करूंगा, मतलब जिसके सबसे कम मार्क्स हैं उसको दो गुना कर दिया, टू टाइम्स कर दिया, तो वो हो गया टू एक्स। इसमें से जब सेवन को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, नहीं सॉरी प्लस कर दूंगा, सब्ट्रैक्ट नहीं कर रहे प्लस कर रहे हैं, प्लस सेवन, तो मुझे हाईएस्ट स्कोर मिलेंगे। तो ये एक इक्वेशन फॉर्म हुई है और हाईएस्ट स्कोर कितने हैं ये क्वेश्चन में दिया, हाईएस्ट स्कोर है 87, तो हम बोलेंगे ये 87, ये इक्वेशन बन गई। तो आप बताइए what is the lowest score, lowest score क्या है? और लोएस्ट स्कोर को हमने x माना था, मतलब तुम्हें इक्वेशन में x कैलकुलेट करना है। चलो कर दो जल्दी से। Two x is equals to eighty seven minus seven हो जाएगा और टू एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, ये आएगी 80 और x की वैल्यू आएगी 80 डिवाइडेड बाय 2। 80 डिवाइडेड बाय 2 का मतलब होता है x की वैल्यू है 40। मतलब सबसे लोएस्ट मार्क जो क्लास में थे वो थे 40 और हाईएस्ट मार्क तो क्वेश्चन में दिए हुए हैं और वो दिए हैं 87। तो लोएस्ट भी है और हाईएस्ट भी है। हाईएस्ट आपने पता था, लोएस्ट आपने कैलकुलेट कर लिया, कॉपी कर लिया बच्चों। तो इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट वाला आप लोग मेरे साथ अटेम्प्ट करेंगे, इसको कॉपी कर लिया। चलिए ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट बी पार्ट में क्या बोला है। ये भी क्वेश्चन हम लोग जब थ्योरी पढ़ रहे थे हम कर चुके हैं, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल। तो मैंने आपको ट्रायंगल बना के दिखाया था, क्या बोल रहा है, an isosceles triangle. Isosceles triangle क्या होता है, एक इस प्रकार का ट्रायंगल होता है जिसके दोनों साइड्स इक्वल होते हैं, ठीक है, इसको कहते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल। जब दो साइड इक्वल होंगे तो इनके बेस एंगल भी इक्वल होते हैं, ये बेस एंगल है, ठीक है, जो बेस में है वो बेस एंगल, और वो दोनों बेस एंगल हमेशा इक्वल होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन को आगे देखते हैं क्या है। The base angles are equal, ये तो हमें पता है आइसोसेलेस की प्रॉपर्टी है, तो ये स्टेटमेंट हो गया, मैंने एक ड्राइंग बना दी। The vertex angle is 40 degree, इसमें वर्टेक्स एंगल ये वाला कहलाता है, ये वर्टेक्स एंगल है जो ऊपर है, ठीक है, बेस एंगल जो नीचे है। तो वर्टेक्स एंगल जो तुम्हें दिया है वो 40 डिग्री का दिया है, ठीक है। तो वर्टेक्स एंगल ड्राइंग बनानी जरूरी है इस क्वेश्चन में। ये दिया है 40 डिग्री, मैंने वर्टेक्स एंगल को बना दिया 40 डिग्री। आगे क्या है, what are the base angles of the triangle, आप बताइए बेस एंगल्स कितने होंगे ट्रायंगल में, ठीक है। जिसको इस क्वेश्चन को नहीं करना आता उनके लिए एक हिंट भी दी है ब्रैकेट के अंदर। ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा है कि जो ट्रायंगल होता है, ट्रायंगल के अंदर तीन एंगल्स का जो सम होता है वो हमेशा 180 डिग्री होता है। ये आप ट्रायंगल्स वाली जो मैंने वीडियो बनाई है उस ट्रायंगल्स वाली वीडियो के अंदर ये वाली प्रॉपर्टी मैंने सिखाई है, क्यों, कैसे, किस लिए, ठीक है। तो तीनों एंगल्स का सम जो होगा वो होता है 180 डिग्री। ये हिंट दिया है तुम लोगों को, आगे ध्यान देना, क्योंकि मुझे बेस एंगल नहीं पता तो मैं बेस एंगल किसी भी एक एंगल को x मान लेता हूं। अगर ये x होगा तो ये भी x होगा, क्लियर है। तो हम यहां पे सपोज करते हैं, हम यहां पे लिखते हैं let the base angle is equals to x degree, therefore the other base angle will also be of x degree, और गिवन है वर्टेक्स एंगल, वर्टेक्स एंगल मुझे गिवन है, वर्टेक्स एंगल इज गिवन, और वो दिया है कितना, वो दिया है मुझे 40 डिग्री। जैसा कि हमें क्वेश्चन में बोला और हमें पता है कि एज वी नो, जैसा कि हमें पता है, और हमें क्या पता है, हमें यह पता है कि sum sum of all the angles, देखिए यहां लिख रहा हूं मैं, sum of all angles is equals to 180 degree. ये ट्रायंगल की एंगल सम प्रॉपर्टी है, ठीक है, इसलिए देयरफॉर अब यहां पे ध्यान देना कितने एंगल हैं, तीन एंगल हैं, तो हम क्या करेंगे, x plus x plus 40 is equals to 180 degree. ये हो गया सॉल्व। अब क्या करोगे, x प्लस x का मतलब होता है 2x, 40 उधर जाएगा तो ये हो जाएगा 180 माइनस 40, और 180 माइनस 40 होता है 140, ये हो गया। X की वैल्यू कितनी आएगी, x की वैल्यू आएगी 140 बाई टू, और 1 बाय 140 बाई टू का मतलब क्या सर, 2 टाइम्स 7 जो 14 होता है, और 0 70। तो मैं कहूंगा कि जो बेस एंगल आया है, ये जो x आया है, ये 70 डिग्री का आया है, ये भी 70 डिग्री है और ये भी 70 डिग्री है। अब आप तीनों एंगल को ऐड करके देखो, 360 आ रहा है, सॉरी 180 आ रहा है क्या, 70 प्लस 70 140, 140 प्लस 40 180, यस हमारा आंसर सही आया। X मतलब बेस एंगल की वैल्यू 70 आई है। तो ये था क्वेश्चन नंबर टू को करने का तरीका, मतलब इस क्वेश्चन का जो सेकंड पार्ट है, क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट को मैंने सॉल्व किया है, आइसोसेलेस ट्रायंगल वाला। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, इसमें से कोई ना कोई एक एग्जाम में तुम्हें देखने को मिलेगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे देखते हैं सी पार्ट में क्या बोला है, किसी का नाम लिया है सचिन। चलिए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करके देखते हैं। ये मैंने किया बोर्ड क्लियर, और इस क्वेश्चन को भी हम करने की कोशिश करते हैं। Sachin scored twice as many runs, उसने कितने रन्स जितने राहुल ने, दो लोगों की यहां पे बात हो रही है, एक बात हो रही है राहुल की और दूसरी बात हो रही है सचिन की। आर और एस लिख दिया मैंने, आप बात को समझना। सचिन का स्कोर कितना, सचिन का स्कोर है ट्वाइस ऑफ राहुल, ठीक है, टू टाइम्स ऑफ राहुल, तो मैंने S equals to two R लिखा। द स्कोर ऑफ सचिन मैंने टू आर, और आर क्या, राहुल का स्कोर कितना, क्या क्वेश्चन में कहीं दिया है, चलो देखते हैं, पढ़ते हैं। टुगेदर, अगर वो दोनों मिलके उनके रन्स को मैं ऐड करूं, their runs fell into short of a double century. मतलब क्या हुआ इस लाइन का मतलब, डबल सेंचुरी, सेंचुरी का मतलब क्रिकेट मैच देखते होगे ना, क्रिकेट मैच में सेंचुरी का मतलब हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड, और डबल सेंचुरी का मतलब टू हंड्रेड। अगर मैं इन दोनों के स्कोर्स को ऐड कर दूं तो इनका स्कोर जो है वो डबल सेंचुरी बनाने से टू शॉर्ट है, fell too short of a double century. How many runs did each one score? आप बताइए हर एक ने कितना स्कोर किया होगा। तो सबसे पहले क्योंकि मुझे यहां पे नहीं पता राहुल का स्कोर, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, राहुल के स्कोर को मैं एक्स मान लेता हूं। तो देखो इस क्वेश्चन को कैसे करना है, मैंने क्वेश्चन समझा दिया है। Let the score of Rahul is equals to x, Rahul का स्कोर मैंने एक्स मान लिया। देयरफॉर स्कोर ऑफ सचिन, मैं बोल सकता हूं सचिन का स्कोर होगा कितना, सचिन स्कोर ट्वाइस, तो टू एक्स, क्योंकि उसका स्कोर राहुल के स्कोर के मुकाबले सचिन का स्कोर टू टाइम्स था, ठीक है। वो बोल रहा है जब इन दोनों के स्कोर को हम एडअप करेंगे, मतलब x प्लस टू एक्स करेंगे, ठीक है, तो डबल सेंचुरी बनाने में दो कम, क्या together their runs fell too short of a double century, too short, यहां पे टू शॉर्ट है मतलब दो कम बने हैं। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि इन दोनों का सम 200 से माइनस टू, मतलब यहां पे टू माइनस, देखिए मेरे पास जगह नहीं है, चलिए दो मिनट होल्ड करिएगा। यहां पे क्या मैं ऐसा लिख दूं, two minus x plus two x is equals to two hundred. भाई जो इन दोनों का स्कोर था उनको अगर मैं ऐड करता और उसमें अगर टू ऐड कर देता तो यहां टू प्लस आएगा, अगर मैं उसमें टू भी ऐड कर देता तो डबल सेंचुरी दिखती। ये है क्वेश्चन का स्टेटमेंट का अर्थात मीनिंग, डेफिनेशन, मतलब जो भी हिंदी वर्जन था वो हिंदी मैंने समझा दी, ठीक है। क्या था कि भाई Rahul plus twice of Sachin, ठीक है, इन दोनों का सम, उसमें अगर टू और ऐड कर दूं तो डबल सेंचुरी बन जाएगी। क्लियर है? चलिए सॉल्व करते हैं। ये है two plus three x, x plus two x three x is equals to two hundred. चलिए आगे आप लोग सॉल्व करके बताइए।
तो क्या देखा आप लोगों ने, कितना आया बताओ जल्दी से। देखो two plus three x equals to two hundred का मतलब क्या, इसका मतलब sir three x is equals to two hundred minus two कर दो, कर दिया। अब 200 में से दो गए तो इसका मतलब थ्री एक्स की वैल्यू 198 आएगी और x की वैल्यू क्या आएगी सर, ये आएगी 198 अपॉन थ्री। जल्दी बताओ 198 अपॉन थ्री का मतलब क्या, ये है थ्री से 198 कटेगा तो कितना, थ्री सिक्स टाइम्स होता है 18, ठीक है, बचा एक, आठ था आगे 18, तो थ्री सिक्स टाइम्स अगेन 18, इसका मतलब x की वैल्यू आई 66। आंसर नहीं आया है क्वेश्चन में, देखना क्वेश्चन में क्या पूछा है, हाउ मैनी रन्स, कितने रन्स डिड ईच वन, हर एक ने कितने स्कोर बनाए हैं, हर एक बंदे ने, मतलब राहुल के क्या स्कोर हैं और सचिन के क्या स्कोर हैं। तो राहुल का स्कोर तुमने क्योंकि एक्स लिया था और x की वैल्यू कितनी आई, x की वैल्यू आई है 66, तो ये मतलब राहुल का स्कोर निकल गया तुम्हारा, राहुल का स्कोर आया 66। अब इसका मतलब सचिन का स्कोर कितना आया, टू टाइम्स, मतलब 66 का टू टाइम्स, तो हम यहां पे कर देते हैं टू इंटू सिक्सटी सिक्स, तो सचिन का स्कोर कितना आएगा, ये आएगा two into six is twelve और two into six is twelve plus one मतलब वन थर्टी टू। अब 132 प्लस 66 करके देखो 198 आएगा और दो कम है, 200 नहीं बन पाए पूरे, तो यही तो उन्होंने बोला था two short of a double century. ये स्टेटमेंट पकड़ना है आपको। तो इंग्लिश के जब ऐसे आपको स्टेटमेंट मिलते हैं उसमें छोटे-छोटे वर्ड्स में आपकी इक्वेशन कैसे फॉर्म होती है, आपको अंडरलाइन करते हुए चलना है हर एक चीज जो आपके काम की है। जैसे देखो मैं करता हुआ चल रहा हूं, क्लियर है बच्चों, कॉपी कर लीजिए, हो गया। नेक्स्ट पार्ट देखिए इसका क्या है, नेक्स्ट क्या है, चलिए नेक्स्ट इसमें एक दिया है इरफान के बारे में और लक्ष्मी's फादर, ये दोनों क्वेश्चन मैं आपको थ्योरी लेक्चर में करा चुका हूं, ठीक है। फिर से अपन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। देखो क्या था ये क्वेश्चन, मैं फिर से समझा देता हूं। ये था इरफान कहता है कि उसके पास सात मार्बल्स हैं, ठीक है, more than five times the marbles Parmeet has, मतलब इरफान अपना स्टेटमेंट दे रहा है, इरफान बोल रहा है कि मेरे पास जो सात मार्बल ज्यादा है, सेवन मार्बल्स मोर, ये चीज सेवन मार्बल्स मोर, किससे सात मार्बल ज्यादा है, वो किससे कंपैरिजन कर रहा है, वो कंपैरिजन कर रहा है परमीत, परमीत भी एक नाम दिया है आपको, तो इरफान ने स्टेटमेंट दिया, ठीक है। अब इरफान के पास क्लियरली बोला है थर्टी सेवन मार्बल्स हैं, बट परमीत के मार्बल तुम्हें नहीं पता, तो हम यहाँ पे जिसके बारे में नहीं पता उसको एक्स मान के चलते हैं, तो हमें नहीं पता तो हम यहाँ पे बोलेंगे Parmeet let comma Parmeet's marble be x. हम ऐसा मान लेते हैं परमीत के पास एक्स नंबर ऑफ मार्बल है, ठीक है। अब अगर इरफान के पास गिवन है 37 मार्बल हैं, तो इरफान ही तो स्टेटमेंट बोल रहा है। इरफान क्या बोल रहा है? वो कह रहा है परमीत के कंपैरिजन में अगर मैं परमीत के मार्बल को भी 5 टाइम कर दूं, तो बात को समझना, 5 टाइम्स ऑफ परमीत्स मार्बल, क्या मैं इसको बोल सकता हूं 5x? भाई परमीत के पास x नंबर मार्बल थे, उसको 5 टाइम कर दिया 5x। वो बोल रहा है, इरफान ऐसा बोल रहा है कि अगर मैं परमीत के मार्बल्स का भी 5 टाइम्स कर दूं और उस वो जो भी कैलकुलेशन आएगा, ठीक है, उसके मुकाबले मेरे पास 7 और ज्यादा हैं। दैट मीन्स बात को समझना कि इरफान के पास 37 मार्बल थे, ये क्लियर स्टेटमेंट था, 37 मार्बल थे, और ये 37 कैसे बना होगा? ये बना होगा 5x प्लस 7 से। यही तो बोला है कि इरफान बोल रहा है, Irfan says that he has 7 marbles more than 5 times the marbles Parmeet has, ठीक है, उसके पास जितने परमीत के मार्बल थे उसका 5 गुना प्लस 7 इरफान के पास है, और इरफान के पास 37 मार्बल्स हैं। तो हम इरफान का स्टेटमेंट पकड़ के सॉल्व करते हैं। ध्यान देना ये क्या हो जाएगा, 5x is equals to 37 minus 7, और इसका मतलब है 5x is equals to 30। x का मतलब क्या, x का मतलब 30 डिवाइडेड बाय 5, और 30 डिवाइडेड बाय 5 का मतलब क्या, 6। तो x की वैल्यू आएगी 6। बात को समझिए, परमीत मार्बल इज एक्स, मतलब परमीत के पास फाइनली कितने मार्बल थे, परमीत के पास 6 मार्बल थे, ठीक है। और अगर तुमसे पूछा इरफान के पास, इरफान के पास वैसे दिए 37, तुम क्रॉस चेक कर सकते हो, परमीत के जो मार्बल आए हैं इस परमीत के मार्बल्स में तुम लोग 5 गुना कर दो, तो 5 इंटू सिक्स होता है 30, और उसमें प्लस 7 कर दो तो आएगा 37, और इतने तो इरफान के पास थे। क्लियर है? तो ये था इसको करने का तरीका, कॉपी कर लो। हम लोग लक्ष्मी's फादर वाला क्वेश्चन देखते हैं। ये बोल रहा है Lakshmi's father is 49 years old, clear statement दिया है, तो लक्ष्मी के पिताजी की एज 49 है, ठीक है। ही इज 4 इयर्स ओल्डर, वो 4 साल ज्यादा है, 3 टाइम्स लक्ष्मीज एज। अगर लक्ष्मीज एज का मैं 3 गुना कर दूं तो हमें क्या नहीं पता, हमें लक्ष्मी की एज नहीं पता, तो हम यहां लिखेंगे let the Lakshmi's age is equals to x years unit, x साल की है, ठीक है। अब 3 टाइम्स ऑफ लक्ष्मीज एज कितना होता है, तो 3 टाइम्स ऑफ लक्ष्मीज एज is equals to कितना, ये हो जाएगा थ्री टाइम्स मतलब थ्री इंटू एक्स, ठीक है। और क्या बोला है, बस आपको बताना है लक्ष्मी की एज कितनी हो। लक्ष्मी की एज जो पूछा है उसी को मैंने एक्स ले लिया। अब इक्वेशन क्या बनेगी, वो कह रहे हैं कि लक्ष्मी के जो पिताजी हैं 49 इयर्स के हैं। ये 49 इयर्स कैसे आया, ये आया जब मैं लक्ष्मी की एज को तीन गुना कर देता हूं और उस तीन गुना में मैं चार ऐड कर देता हूं, ठीक है। ये बोल रहा है he is four years older, मतलब प्लस फोर, चार साल और हैं, three times of Lakshmi's age, ठीक है। तो ये 49 है। अब सॉल्व कर दो तो ये आ जाएगा three x is equals to forty nine minus four, और 49 माइनस फोर कितना होता है, 49 माइनस फोर होता है 45, तो थ्री एक्स की वैल्यू आ गई 45 और x की वैल्यू आएगी 45 अपॉन थ्री, और 45 अपॉन थ्री को अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा three one times three five times fifteen. इसका मतलब लक्ष्मी की जो एज है, ये जो x निकल के आया है ये आया है 15 इयर्स, तो x is equals to 15 years. Clear है बच्चों? तो लक्ष्मी की एज कितनी है, 15 साल। तो ये थे दो क्वेश्चन जो मैंने सॉल्व किए, क्वेश्चन नंबर थ्री एक्सरसाइज 4.4 के। आगे देख लेते हैं और क्वेश्चंस हैं क्या हमारे पास। चलिए, हाँ एक थर्ड क्वेश्चन और दिया है, इसमें ध्यान देना। पीपल ऑफ सुंदरग्राम, एक कोई जगह है सुंदरग्राम, ठीक है, कोई गांव का उन्होंने नाम लिया, कुछ भी हो, गांव हो शहर हो कुछ भी, उन्होंने किसी जगह का नाम लिया। जो वहां के लोग हैं उन्होंने प्लांट्स को लगाया इन द विलेज गार्डन, अपने गार्डन में, ठीक है। Some of the trees were fruit trees, कुछ जो पेड़ थे वो फ्रूट्स देते थे, फ्रूट्स देते थे मतलब सेब देते होंगे, चीकू देते होंगे, आम देते होंगे। कुछ जो उन्होंने प्लांट्स लगाए हैं उसमें कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो फ्रूट्स देते हैं, ठीक है। आगे the number of non non fruit trees, अब वो बोल रहा है कि number of non fruit trees were two more. अब वो बता रहा है तुम्हें कि जो फल नहीं देते वो कितने हैं, वो हैं वेयर टू मोर देन, क्या काम का स्टेटमेंट है, two more than three times the number of fruit trees. हमें फ्रूट ट्रीज तो पता ही नहीं थे कितने हैं, और स्टेटमेंट फ्रूट ट्रीज के ऊपर बेस्ड है, ठीक है, नॉन फ्रूट ट्रीज का। तो मैं क्या ऐसा बोल सकता हूं, let the number of fruit trees, मैं इसको x मान लेता हूं, इज इक्वल्स टू x। मैंने मान लिया कि number of fruit trees x है। अब इस स्टेटमेंट से मैं अपनी शुरुआत कर रहा हूं, two more than three times, क्या बोला, two more than three times of fruit trees two more than two more than three times of fruit trees, मतलब थ्री टाइम्स ऑफ फ्रूट ट्रीज का मतलब थ्री इंटू एक्स, ठीक है, टू मोर का मतलब टू प्लस, ये हुआ स्टेटमेंट का मतलब। तो इक्वल टू का साइन लगा हुआ है, ये वाला इक्वल टू साइन के आगे ये आएगा टू प्लस थ्री एक्स, ठीक है। तो ये तुम्हें बनाया क्या, टू प्लस थ्री एक्स, ये हो गया टू प्लस थ्री एक्स, ये उन्होंने बोला है इस स्टेटमेंट में। अब आगे भी कुछ बोला उन्होंने, वो भी पढ़ लेते हैं। क्या बोल रहा है, what was the number of fruit trees planted if the number of non non fruit trees planted was 77। Clear statement दिया है। क्या क्लियर स्टेटमेंट है कि जो नॉन फ्रूट ट्रीज हैं वो 77 है, क्लियरली बोला है। तो हम बोल देते हैं हमें गिवन है क्या, गिवन नॉन फ्रूट ट्रीज 77, ठीक है। और स्टेटमेंट में उन्होंने ऊपर सेकंड स्टेटमेंट में बोला ही उन्होंने the number of non fruit trees were, तो 77 इक्वेशन क्या बनेगी, ये 77 दिए, इक्वेशन यहां लिख देता हूं, इक्वेशन बनेगी कितनी, टू मोर देन मतलब two plus three x, two plus three x where two more than three times, ये सेकंड स्टेटमेंट देखना, the number of non fruit trees were two more than three times the number of fruit trees, ठीक है, और वो है 77। ये बन गई तुम्हारी इक्वेशन। इतना सिंपल है, कुछ नहीं, तुम्हारे जो काम की चीजें ना उनको पकड़ लो, इक्वेशन फॉर्म हो जाएगी। अब क्या करना है, थ्री एक्स के साथ टू प्लस में लिखा है तो ये आ जाएगा three x is equal to seventy seven minus two, और सेवेंटी सेवन माइनस टू होता है सेवेंटी फाइव, तो थ्री एक्स की वैल्यू आ गई सेवेंटी फाइव, ठीक है। अब x निकालना है तो x की वैल्यू क्या आएगी, x की वैल्यू आएगी सेवेंटी फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। अब सेवेंटी फाइव अपॉन थ्री कट रहा है, काट दो। देखो थ्री से ये सेवेंटी फाइव कटा, थ्री टू टाइम्स होता है सिक्स, बचा फिफ्टीन, थ्री फाइव टाइम्स होता है फिफ्टीन। दैट मीन्स x की वैल्यू कितनी आई, x की वैल्यू आई है ट्वेंटी फाइव, और x क्या था, देखो हमने क्या लिया था, लेट में क्या लिया था, let the number of fruit trees is x। तो यही तो हमारा क्वेश्चन था कि भाई कितने हैं, what was the number of fruit trees, तो फ्रूट ट्रीज आ गए ट्वेंटी फाइव, ये आंसर है।
कॉपी कर लीजिए, अच्छा क्वेश्चन था, तीन मार्क्स में एग्जाम में पूछ सकती है टीचर, ठीक है, क्योंकि इसमें पकड़ना था, बहुत सारी चीजों को पकड़ के इक्वेशन फॉर्म करनी थी, तो ये चीज तुम्हें देखने को मिल सकती है। चलिए बोर्ड क्लियर करके हम देखते हैं आगे कुछ और है हमारे पास। हाँ, अब यहाँ पे ये भी अच्छी चीज है, एग्जाम में नहीं मिलेगा इस टाइप का, लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कैसे सॉल्व करना है। क्या दिया है, ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, बहुत मजेदार रिडल है। एक एक रिडल, रिडल का मतलब ऐसे तुम्हारे मन में कोई विचार आए, तुमने बोला चल मैं कुछ बोल रहा हूं, सपोज कर, ठीक है, तो किसी बंदे ने किसी से बोला कि क्या बोला, एक रिडल है, क्या मैं एक नंबर हूं, एज्यूम करो मैं एक नंबर हूं, तो I am a number, let it be X. हम मान लेते हैं तू जो नंबर है वो बोल रहा है मैं कोई नंबर हूं, तो मैं कोई नंबर हूं, मुझे नहीं पता तू कौन सा नंबर है, मैं उसको एक्स मान लेता हूं, ठीक है। टेल माय आइडेंटिटी, तो मैंने आइडेंटिटी बता दी कि भैया तू एक्स है, ठीक है। अब मैं एक्स और आगे तेरे को क्लियर करूंगा कि तू एक्चुअल में कौन सा नंबर था, ठीक है, क्या था। टेक मी, टेक मी, वो नंबर बोल रहा है, वो नंबर बोल रहा है जिसको मैंने एक्स मान लिया, वो नंबर बोल रहा है कि मुझे सेवन टाइम्स लो, ठीक है, तो ये लो हम सेवन एक्स कर देते हैं, ठीक है। अब एंड एड अ फिफ्टी, वो कह रहा है जब तुम मुझे सेवन टाइम्स ले लो इसमें फिफ्टी ऐड कर दो, तो चलो सेवन एक्स प्लस फिफ्टी कर दिया, ठीक है। To reach a triple century, अब अगर तुम्हें ट्रिपल सेंचुरी बनानी है, मतलब अगर तुम्हें थ्री हंड्रेड बनाना है, ठीक है, तो वो बोल रहा है you still need forty, that means तुम्हें फोर्टी और चाहिए। समझ आया कितना प्यारा था ये चीज, बन गया तुम्हारे सामने। अब तुम सॉल्व करते रहो। क्या बोला उसने, मैं फिर से समझाता हूं। I am a number, मैं कोई नंबर हूं, मैंने एक्स ले लिया, वो कह रहा है मेरी आइडेंटिटी बताओ, तो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो इसकी आइडेंटिटी पता चल जाएगी। आगे उसने क्या बोला, टेक मी सेवन टाइम्स, मुझे सेवन टाइम्स लो, तो मैंने सेवन एक्स ले लिया। उसने बोला ऐड फिफ्टी, मैंने सेवन एक्स में फिफ्टी ऐड कर दिया। उसने बोला कि सेवन एक्स प्लस फिफ्टी करने में अगर तुम्हें ट्रिपल सेंचुरी, ट्रिपल सेंचुरी मतलब थ्री हंड्रेड की बात हो रही है, अगर तुम्हें थ्री हंड्रेड तक आना है तो अभी भी फोर्टी कम हो, तो मैं फोर्टी को ऐड कर देता हूं, मुझे थ्री हंड्रेड चाहिए, ट्रिपल सेंचुरी चाहिए, मैं फोर्टी को ऐड कर दूंगा। देखो इक्वेशन क्या बनी, ये बनी seven x plus fifty plus forty, तो ये बना plus ninety is equals to three hundred. इतना इजी। अब बताओ क्या है वो नंबर, उसकी आइडेंटिटी बता सकते हो? चलो बताते हैं। Seven x is equals to three hundred minus ninety कर दो, ठीक है, ये आ जाएगा seven x is equals to zero one दो सौ दस।
और x की वैल्यू क्या आएगी? X की वैल्यू आएगी 210 बाय सेवन और 210 बाय सेवन का मतलब क्या? सेवन थ्री टाइम्स होता है 21 और जीरो। इसका मतलब ये जो बोल रहा है ना टेल माय आइडेंटिटी, ये x है 30, बता दी आइडेंटिटी क्या है 30। ठीक है, तो ये था कुछ बहुत प्यारे से क्वेश्चंस जो हमने एनसीईआरटी से उठाए थे बच्चों। ठीक है, और यहाँ पे हम लोगों ने एक्सरसाइज 4.4 का फाइनली एंड किया एनसीईआरटी बुक से। 4.1, 4.2, 4.3, 4.4 एक्सरसाइजेस सारी अवेलेबल हैं, आप इनको देखिए। ठीक है, अच्छे से देखने के बाद मैं नेक्स्ट अब आ रहा हूं आरडी शर्मा बुक के साथ। तो आरडी शर्मा बुक से भी मैंने कुछ क्वेश्चंस उठाए हैं इस चैप्टर से बच्चों, तो मेरी वो वीडियो वॉच करिए और अच्छे क्वेश्चंस हैं। ठीक है बच्चों, हमें ज्वाइन करिए, किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक हम लोग फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। Magnet brains डॉट कॉम पे ये सारे लेक्चर सीरियल वाइज आपको जमे हुए मिल जाएंगे बच्चों। Bye and take care.